कि बिस्मिल्लाहिर्राह्मान रहीम अस्सालाम अलेकुम और वेल्कम दोस्तों मैं हूँ आपका हुस्ट वासेफ अलिवर आप देख रहे हैं क्रिक्टेल्स यूटीब चैनल जहां पर आज मैच खिला जाएगा पाकस्तान वर्सिज जिंबाब्बे दूसरा टीट्वंटी मुकाबला इन दोनों टीम्स के दर्मियान जहां पर मैच का आगाज अब से कुछी दिर के बाद हो जाएगा और एक इंटरस्टिंग मैच एक अपनी टीम को मैच जित्वा दिया था जबके आज बारी है इस दूसरे रुमांचिक मुकाबले की और अब देखना होगा कि इस सिरीज को अपने नाम कर लेगी दो सिफर से अगर बाब एक इस मैच को जितने के बाद वो इस सीरीज को एक-एक से बराबर कर देगी जो भी दोस्त हमार साथ जुड़ रहे हैं बहुत बहुत शुक्री आप तमाम दोस्तों का साथ रहने के लिए जब तक मैच का टॉस होता है मैं आपके साथ मैच के बारे में तमाम तर डिटेल्स प्लेइंग 11 क्या हो सकती है इसके इलावा आपको कौन-कौन से प्लेयर्स आज खेलते हुए दिखाए देंगे ये भी आप जान सकते हैं और हर किसम की इंफोर्मेशन जो आपको जानने को मिल जागी इस मैच के मुतलिक जहां पर अगर हम बात कर लेते हैं पहले मैच की गाईज तो पहले मैच के अंदर फखट जमान को ओपनिंग पर खिला आ गया और फखट जमान ने बाबर आजम के साथ ओपनिंग की लेकिन ज्यादा तेर वो क्रीस के उपर टिक नहीं सके और आउट होकर पबिलियन की तरफ वापिस गए और इसी तरह अगर हम बात कर लेते हैं गाईज बाबर आजम की तो बाबर आजम ने अच्छी क्रिकट खेली बाबर आजम ने जो है वो अपनी टीम के लिए ज्याद जो बाब आजम कर लिए और बाबर आजम ने मैच को जटवाने के साथ जो है वो कह लीजिए के यहां पर मैच को तो नहीं जितवाया ही तो मैच को जटवाने के साथ साथ उनके नमबर वन की पॉजिशन भी अपने नाम कर लिए है ICC T20 ranking के अंदर उन्होंने number one ranking को भी जो हो गाई इस अपने नाम कर लिया है और अब देखना होगा कि उनकी performance कैसी रहती है आज किस match के अंदर जहाँ पर एक interesting match एक बड़िया match होते वो दिखाई दिगा आपकी फेवरेट टीम इन दोनों टीम्स में से कौन सी इस मतलिक आप तमाम दोस अपनी उराएगा इज़ार कर सकते हैं बता सकते हैं like चार्ट के अंदर जहाँ पर match कट और सबसे कुछ ही देर के बाद हो लगा लेकिन अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर टीम्स के स्टार्स की तो सबसे पहले आपको बता देता हूँ मैं आज इन दोनों टीम्स के दर्मयान खेले जाने वाले पिछले तीन matches का एहवाल तो पिछले तीन के तीन matches को विन कर रखा है टीम पाकिस्तान ने और जिंबाबवे के टीम ने किसी भी match को win नहीं किया पिछले 3 matches में से और रही बात इन दोनों teams के दिर्माइन खेले जाने वाले आफ तक के मेकाबलों की तो तमाम के तमाम matches को जो है वो team पाकिसान नहीं win कर रखा जिंबाबवे के team ने एक भी match win नहीं किया 12 matches खेले गए इन दोनों टीम्स के दिर्मियान और 12 के 12 matches को पाकिसान की टीम ने विन कर रखा है जहांपर की stats को दोस्तों अगर हम देख लेते हैं तो key stats कुछ यूँ है कि 3 के 3 matches को पाकिसान ने विन किया और रही बात average score की इस ground की पिंडी क्रिकट स्टेडियम के average score की दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं तो वो 156 runs का है जहांपर highest score जो chase हूच का है वो 157 runs का है जो के पिछले match के अंदर हुआ था और एक ही match जो है वो T20 matches का like international match जो है वो इस ground के उपर खेला गया है और आपको बता दूँ के एक ही player ऐसे थे जिन्होंने वन डे सीरीज में पाकस्तान की जान से एक match खेल रखा था उस पीच के उपर यानि के 22 player खेल रहे थे और 20 player ऐसे थे जिन्होंने एक भी match नहीं केला थुआ इस ground के उपर और रही बात यहां पर विकेट्स की तो 90% विकेट्स जो है उपी इस ने हासल कर रखी हैं 10 विकेट्स जो हैं वो स्विन बॉलर्स ने हासल कर रखी हैं जहांपर अगर हम बात कर लेते हैं लास्ट के कुछ मुकाबलों के बेहतरीन परफॉर्मेश की तो मुहमाद आफीज ने पाकस्तान की सीन विलियम्स ने 112 runs बनाए हुए है जिम्बाबे के जान से खेलते हुए और अगर हम बात कर लेते हैं उनके आबरिज की तो 28 के आबरिज रही है सीन विलियम्स की एंड रही बात शादाब खान की तो उन्होंने पाकिस्तान की जान से मैचिस के अंदर 6 wickets को अपने नाम कर र अगर हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान और जिम्बाबे के दर्मियान होने वाले इस मैच की पहले मैच की प्लिंग 11 के हवाले से तो पाकिस्तान की टीम के अंदर सबसे पहले बात कर लेते हैं टीम जिम्बाबे की प्लिंग 11 की तो जिम्बाबे की टीम के अंदर जो जो प्ल बेहतरीन परफॉर्म किया था टीम जिंबाबे की जान से और नमबर दो पर अगर हम बात कर लेते हैं चीबूचा बाबा की तो उन्होंने ना ही T20 सीरिस के अंदर अच्छा खेला ना ही उन्होंने वन डे सीरिस के अंदर जो है वो इतना अच्छा परफॉर्म किया और वो जिंबाबे के लिए अपनी कप्तानी को इतने अच्छा अंदास सरण्यां नहीं दे सके हैं और रही बात सीन डेब्यो किया दोस्तों डेब्यो करते हुए इंहोंने कमाल क्रिकट खेली है सबसे बेहतरीन प्लेयर रहे हैं ये टीम जिंबाबे के और इंहोंने 70 नंदर बनाया थे पिछले मैच के अंदर अपनी टीम को जित्वाने में हम मतलब अपनी टीम को जित्वा सकते थे लेकिन अच्छा स्कूर बनाया थे इन्होंने आइमाहान लेजंड गेमर्स इन्होंने पिछले मैच के अंदर काफी ज्यादा 14-15 गेने खेली थी और 7 रंज बनाया थे इन्होंने रही बात एल्डन चुकम बुरा की तो वो ये आखरी सीरीज खेल रही इसके बाद वो इंटरनेशनल क्रिकेट शूर देंगे उन्होंने इलान कर दिया है दोस्तों के वो ये आखरी सीरीज खेल रहे हैं क्रिकेट के और उसके बाद इंटरनेशनल क्रिकेट को खेर बात कह देंगे और रही बात टिंडाई चितारा की तो वो भी एक अच्छे सीनियर प्लेयर है टीम जिंबाबे के और टिंडाई चिसारो जो हम वो एक स्पिन बॉलर हैं और उ तो सुपर अवर था उसके अंदर भी इन्होंने दो विकट का अपने नाम किया थे जबके अगर हम बात कर लेते हैं रिचर्ड नगारावा की तो वो भी आज के स्मैच का हिसार रहने वाले हैं तो दोस्तो ये रहने माली है टीम जिंबावे के प्लेइंग लवन जो हमें आ पिशले मैच के अंदर इतनी लंबी इनिंग्स नहीं खेल सके थे वो इनको क्रीज के ऊपर थोड़ा टाइम लेना चाहिए पिशले मैच के अंदर हमने देखा के आते ही इन्होंने बड़ा शॉट राई करने की कोशिश की और आते ही वो आउट होते होते बाल-बाल बचे थे और उनकी किसमत अच्छी थी वरना उन्होंने विकट के लोज कर देना था पहली ही इनकी उपर एंड रही बात दूसरे प्लेयर की गाईस तो वो रहेंगे बाबर आजम नंबर दो पर पिशले मैच के अंदर क्या ही तावरत और कमाल बैटिंग की इनकी जान से और इनकी अबरीज हो चकी है टी ट्वन्टी मैचेस के अंदर और दोबारा से यह नंबर वन के प्लेयर बन चुके है टी ट्वन्टी मैचेस के अंदर रही बात यहां पर रही बात यहां पर हैदर अली की तो वो नंबर तीन पर खेलेंगे हैदर अली को दोस्तों अगर हम डिस इस सीरिज के बाद जिंबावे के यह प्लेयर है और मुहमद अफीज नंबर चार पर खेलेंगे हैदर अली के बारे में बात कर लेते हैं तो या तो इन से उपनिंग कराई जाए अगर यह उपनिंग नहीं कर सकते तो फिर इनको आप कह लीजे के नंबर तीन पर ही खिलाईए लेकिन इनको थोड़ा बहुत टाइम देना पड़ेगा अपने आपको क्योंकि अगर यह तेज खेलेंगे तो फिर अपनी विकेट को ऐसे ही लूज करेंगे जैसे कि इन्होंने पिछले मैच के अंदर अपनी विकेट का लूज किया था जल्दी ही विकेट का लूज कर दिय आपने पाकिस्तान की आपनी ठीम को जितवाने में हम किरदार अधा किया था याद रहें दोस्तों कि पिछले मैच के अंदर जिंबावे की टीम ने अची खेली थी लाइक उन्होंने 156 बनाया थे आज भी देखना होगा के जो टीम को जीत्ति आए फैसले के बाद ये भी चीज़ देखने वाली होगी कि टीम जो कैसा खेलती है लाइक वो कितने रंज बनाती है पाकस्तान की टीम अगर जीते गी तो यकीनी तोर पर उनकी जान से टॉस को जीते हुए पहले बैटिंग करने का फैसला किया जाएगा एंड खुश दिल शाह को नंबर पांच पर रखा जाएगा खुश दिल शाह जो कि पिछले मैच के अनदर नोट आउट रहे थी और आज देखना होगा कि इनकी परफॉमेंस कैसी रहने वाली है इस मैच के अंदर एक अच्छे प्लेयर है खुश दिल शाह नए प्लेयर है इनको टीम के अंदर शामि वाली है याल रूंडर प्लेयर्स की बात कर लेतें गाइस फो वह होगे बला कौन बोहों होंगे और यहां पर सब तर दोस्ते हों है वीडियो को लाइक कर Чते हो दोस्तों है पही मश्रफ के दोस्तों जहां दब बात रही तो इन्होंने अतना अच्छा नहीं खेला था पही मश्रफ ने पिछले मैच के अंदर इतनी अच्छी बॉलिंग बे नहीं करवाई थी और बैटिंग तो बले ही इतनी इनकी आई ही नहीं थी एक और अच्छा जो है वो कह लीजे के अच्छी यह प्लेयर है और अब देखना होगा कि इनकी प्रफोमेंस कैसी रहने वाली है आज किस मैच के अंदर पाकिस्तान की जान से वहाब रियाज जिन्होंने पिछले मैच के अंदर इतना अच्छा नहीं खेला था थोड़े महंगे साबित हुए थे बरहाल अब देखना होगा किस किसम के खेलते हैं और उस्मान कादिर जिनका डेब्यू हुए था पिछले मैच के अंदर वो आज हमें फिर से खेलते हुए दिखाई दिंगे टीम पाकिस्तान के अंदर एंड उस्मान कादिर के साथ हारिस हारिस राउफ जो हैं वो गाइस टीम का हिस्सा रहने वाले हैं अगर हम बात कर लेते हैं हारिस राउफ की तो हारिस राउफ के पास पेस तो काफी ज़्यादा है लेकिन अपनी पेस को इतने अच्छांदाज से यूटिलाइज नहीं करते लाइक वो इतने अच्छांदाज से विकर्ट विकर्ट बॉलिंग नहीं करवा पाते हैं और जब भी वो रूम देती है बैट्समैनों को तब ही उनकी दुलाई होती है ऐसा हमने देख रखाया है और हारी स्रौफ अभी नए बंदे हैं नए प्लेयर है तो यकीनी तोर पर इनके पास मौका होगा कि अगले आने गा मैं आपके साथ शेर करता रहूंगा इस मैच के स्टैटस को और जैसे की टास होता है तो हम टॉस्क इबडेट को जानेगी और रहा आफ डुस्ट के बाद आपके साथ मैच कर दूंगा प्लेंग लिए तमाम दोस्त के जिंबाबी के टीम के अंदर ब्रेंडन टेलर चिमुचा बाबा सीन बिलियम्स वेजले मदवीरा सिकंदर रदा बर्त ब्रयां रियां बर्ल यह एटन चिकमबुरा टिंड़ाइची सारो टिंड़ाइची तारा एंड ब्लेसिंग मुजर्बानी एंड र रहने वो वाली हैं और फकर्ट जमान के साथ साथ है दर अली मोढमद अफीज खुशदिल शाह मुझमर रिज्वाण फाहीम अश्रफ वहाब रियाज लस्वान का इरा अर इस्रउफ एंड मुह मन हश्ताerecht हैं बाबा भाई चेपाना नहीं क्या हो गयाремां को पर मैच के मैच के स्टाट्स के बारे मी भी आपको शेर कर देता हूँ कि मैच के स्टाट्स कुछ यूँ है के गाईज 62% CHANfal की किव इसमैच को चांसे को एँ आर रही बात जिंबावे के 38% चांसी है और पिछले मैच के दोस्टों बात कर लेते पिछले मैच अंदर उन्होंने 82 रंज बनाएथे 55 गैनों के उपर 20 रंज जो है वो लाइक उन्होंने सारे रंज में से 20 रंज जो है वो बनाएथे आप कह सकते हैं कि यहाँ पर 20 रंज जो हैं उन्होंने जोड़े थी लॉंगाउन की जानिव से और अगर हम बात कर लेते हैं उनका फेवरेट रीजन ही और एक्स्ट्रा कवर की जानिव उन्होंने उन्लिस रंज जो हैं वो जोड़े थी और रही बात यहाँ पर बाबर आजम की दोस्तों तो उन्होंने नो चौके लगाए थी और बाबर आजम के बारे में आपको एक और चीज़ बता दूँ के बाबर आजम एक ऐसे प्लेयर हैं जिन्होंने अब उनके अबरेज हालिया खे अब जो है वो पाकिस्तान के जो टीम है अगर यह मैच जीती है तो वो सीरीज को विन कर लेगी और अगर पाकिस्तान की टीम मैच को लोज कर दी है तो वो इस सीरीज के अंदर एक एक से बराबरी को अपने नाम करेगी और इसी बेच एक सो पचास दोस्तों है वीडियो को लाइक करते हैं बस्यूंक्त आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के नीचे आपको लाइक एंड फुरस्क्राइब मिल जाएगा तो दोस्तों यह रही थी बाबर आजम के इनिंग्स और अगर हम देख लेते हैं वेजली मेंद अवीरा को उन्हें पहले बंडे मैच के अंदर उसके बाद पहले ये कह लिजे lli के आच रहा पैश्ले मैच का रिजर्ट समरी जो आपृ जो भी दोस्त नहीं जानती होंगे वह जां जाएंगे जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को करते जाई है हमारी स्पोर्ट और होस्त लावजाई करने के लिए इस वीडियो के निचे आपको रैड कलर का सब्सक्राइब को बटन और साथ में मुझूद बेल का निशान भी मिल जाएगा जी तो दोस्तों अगर हम बात कर लेते म मैस समरी की तो मैस समरी कुछ यू रहेगी पिछले मैच के पाकिसान के टीम जो है पहले गेंदबादी करते वह दिखाई दी जिमबाववे के टीम ने जो रंज बनाये थी जाई जिसले मैच के अंदर वह 156 थे और उन्हें चे विकट को अपने नाम किया था और बीस आवर सिन विलिम्स ने 25 रंज बनाये थी जबके हारिस रौफ ने गेट को अपने नाम किया था यप यहां बात यहां पर नो मैंगे बचछी दिर के टीम्स का स्कुर्ड में शेयर करूँगा लेकिन उससे पहले आपको बता दूँए पाकिसितान की जान laughter ने 82 रंस के एक बहतरीन इनिंक्स के लिए थी और बाबर आजम के रहते हुए मुहमद अफीज ने 36 रंज बनाये थे ब्लैसिंग मुजरबानी ने 26 रंज देते हुए दो विगट को अपने नाम किया था जबके इंडाई चिसारो ने जो है वो इस मैच के अंदर 26 रंज देते हुए इस मोतलिक आप तमान दोस्ते हों हम अपने राय का इसार कर सकते हैं बता सकते हैं लाइफ चैट के अंदर जहां पर जिंबाबबे के टीम की कोशिश होगी कि वो इस मैच को विन करें और इस मैच को जीते हुए सीरिस को बराबर करें जबके दूस्त जाने पाकस्तान की टीम भी जो है वो मैच को जीतने की कोशिश करेगे और याद रहे दोस्तों मैच को अगर जीतने के बाद वो कह लीजे कि इहां पर सीरीज के इंदर कह लीजे कि हमें आगे बढ़ते हुए यानि कि सीरीज को विन करते हुए दिखाए देंगे वरहल अब देखना होगा कि किस प्लेयर की परफरमिस कैसी रहती है सीरीज के स्टैट्स के बारे में आपको बता देता हूँ अपके सीरीज जो है वो किसम दा से आगे बढ़ ही है तो दोस्तों ये रहा है अब तक सीरीज का एहवाल जो आपके सामने मौजूद है लाइक ये मैच अब से कुछी lymhat के बाद शूरू होगा टॉस है वो इस मैच का होने वाला है और टॉस के बाद इस मैच का बाकाइदा ठौर पर आगास होगा अगर हम देख लेते हैं गाईज यहाँ पर अगर तो हम देख लेते हैं यहाँ पर दोनों टीम्स के स्कोर्स को तो उस बारे में भी आपको बताओंगा लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ के यहाँ पर पाकिस्तान की टीम के अंदर जो जो प्लेयर मौजूद हैं वो हैं अब्दुल्ला शाफीक जिनको मेरे हिसाब से मौका देना चाहिए अब क्योंके पाक्सान की टीम इस सीरीज को जो है वगाईज विन कर सकती है बरहल अलब देखना होगा कि उनको मौका मिल जाएगा या नहीं इस मैस के अंदर इस मैस की बात कर लेते हैं गाईज तो अब्द अब जो है वह कुछी समय मजीद बाकी है एंड रही बात बाबर अजम की तो उन्होंने 42 मैचेस खेल रखे हैं अब्दुल्ला शाफीक और खेलते हैं तो उनका डाब्यू मैच होगा अब अब बाबर अजम जो हैं वहालीस मैचेस खेल चुके हैं अफ़ही मश्रफ ने 28 ट तो तेक्ट करकें है है उill मांच सब्सक्राइब सुख़्क रखभी सिरीज के बात ज olur कि तो या कलू ध्रु का लगने के शाल भी यानिकित सब्सक्राइब उसीठेब कर लगने के साथ है बुंक एक ख्रुण भुजण यहाँ पर हरिस डौफ की तो उन्होंने 4 मैचेश खेल रखें पिछले मैच के अंदर 2 विकट को उन्होंने अपने नाम किया हरिस सुहिल ने 14 मैचेश को 14 मैचेश खेल रखें हैं मेरे हिसाब से वो नहीं खेलेंगे इफ्ताहार एहमन नहीं खेलेंगे मुहमद अफीज ने 13-20 मैचेश के रखें और अभी तक अगर हम बात कर लेते हैं मुहमद अफीज की तो दोस्तों यकीनी तोरफर वो चाहेंगे कि सीरिस को बड़ी अंदासे के लिए और यानि कि सीरिस के अंदर वो सौ मैचेश को तो अगली आने वाली सीरिस के अंदर मुकमल कर ही लेंगे और शुअब मलिक को जो है वो सीरिस का हिसा नहीं बनाया गया है और अब देखना होगा अगर हम बात कर लेते most runs की तो बाबर आजम ने 82 runs बना रखे जो कि नमबर वन पर मौज हो थी है और सब सब ज़्यादा विकेट्स जो है वो हारिस राउफ ने हासल कर रखी है इस series के अंदर जिन्होंने दो विकेट्स को अपने नाम का रखा है तो दोस्तो प्लेइंग 11 का अगाज अपसे यानि के इलान जो है वो अपसे कुछी देर के बाद हो जाएगा और अब देखना होगा कि दोनों टीम्स के अंदर कौन कौन से प्लेयर खेलती है इस ground की दोस्तों बात कर लेते हैं हम तो ground के उपर average score जो है वो 179 runs का है और पहली innings का average score इतना है second innings का average score जो है वो 165 runs का है और रही बात highest score की तो सिंद के टीम में northern के खिलाफ 221 runs बनाये थी जो इस ground का highest score है और रही बात यहाँ पर lowest total की तो 121 runs का है जो के सदरन पंजाब में सिंद के खिलाफ बनाये थी और यह जो सबसे highest score इस ground के उपर chase होचका है वो कह लिजे के 166 runs का है और जो सबसे lowest score इस ground के उपर chase हुआ है वो 144 runs का है जहाँ पर अब आपको बता दूँ के इन दोनों टीम्स के दर्मियान जो matches के लेगे हैं टॉस होने में लगबग अब साथ मिनट का वक्त जो होगा इस मजीद बाकी है देखना होगा कि कौन से टीमिस मैच को विन करती है और यानि के टॉस को जो है वो विन करते हुए आगे बढ़ती है जहाँ पर रहा पाक्स्तान के रीम ने तीन जो है वो matches को जीत रख लूस कि होने वाला है फुछी वक्त जो है वो टॉस होने में मजीद बाकी है और अगर हम देख लेते हैं गाईस यहाँ पर दूनों टीम से स्टाइट्स को लाइक अगर हम देख लेते हैं यहाँ पर पाक्स्तान के प्लेयर्स के स्टाइट्स को तो महमध अफीस ने 95 मैचस के लिए और 95 मैचेस खेलते हुए उन्होंने 2020 मैचेस के अंदर जो है वो 2113 सी रंज बना रखे हैं 27 स्किन के आवरिज है 54 विकर्स को इन्होंने अपने नाम का रखा है और सबसे बेहतरीन प्लेयर है यह टीम पाकिस्तान के एंड रही बात इमाद वसीम की तो उनको अब देखना होग मौका दिया जाता है नहीं और इसी बीच इसी बीच तीन सो दोस्तों है वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करते हुए बहुत बहुत शुक्रिया आप तमान दोस्तों का वीडियो को लाइक एंड चानल को जहाब हो सब्सक्राइब करने के लिए और अगर हम देख लेते हैं गाईज यहाँ पर इस मैच की सिचुएशन को इस ग्राउंड की सिचुएशन को तो रही बात है गाईज यहाँ पर पाकस्तान की टीम की तो उन्होंने 5 मैच इस को विंद कर रखा है पछले 2 साल के अन्दर रैंड जिमभावे के टीम ने भी 5 मैच इस को विंद कर रखा है एंड इस ground की बात कर लेते हैं गाईज तो ground की उपर situation कुछ यह रही है कि रावल पिंडी का ये ground है और रावल पिंडी ही कि ground की उपर जो है वो अब situation कुछ यह है कि 156 score जो है वो average ये first training score है और बाहले बैटिंग करते हुए team ने कोई भी match नहीं जीत रखा इस ground की उपर रेंड second batting करते हुए इस ground की उपर जो है वो एक ही match हुआ और एक ही match को जहाँ win कर रखा टीम पाकिस्तान ने यहां पर winning percentage की बात कर लेते हैं गाई तो 60% chances है टीम पाकिस्तान की कि वो इस match को विन करें जबके जबबावे के chances 40% है कि वो इस match को विन करें जहां पर अब match का टॉस हो होने वाला है match का टॉस होने में लगबग चार मिनट का वक्त जो है वो दोस्तों मजीद बाकी है आपके हैल से कौन से टीम आज किस match के टॉस को विन करेंगी और उनकी जानिव से क्या फैसला लिया जाएगा इस मोटली का आप तमाम दोस्तों है वो कह लिजए के बता सकते हैं कर सकते हैं लाइफ चाट के अंदर बहुत बख शुक्रिया जो भी दोस्तों लाइफ कूंट्री को लाइफ चाट को पसंद कर रहे हैं है बहुत बख शुक्रिया आपका साथ प्रहिने के लिए जहां पर match का आगास तो कुछी दीर के बाद हो वैसे चिकम बुरा जो है वगले आने वाले दिनों के अंदर हमें इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते वह नहीं दिखाए देंगे लाइक वो इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायर्मेंट लेने वाली है गाईज और अब देखना होगा कि चिकम बुरा की प्रफोमिंस कैसी रहती है इन मैचिस के अंदर जहां आप रिटायर्मेंट ले लेंगे गाईज और आपको बता दूँ के पाकिस्तान की टीम ने टॉस को जीते हुए पहले गिन बादी करने का फैसला कर लिया है करेगी ऐसा कहना है दोस्त का लेकिन अब देखते हैं भाई मेरे क्या होता है यह तो व जो है वो फैसला करें क्योंके बैटिंग करते हुए वो बड़े रंस को बनाने की कोशिश करेंगे बरहल अब देखना होगा क्या ऐसा हो पाएगा या नहीं अक्स्तान की स्कॉर्ट को देख लेते हैं अब्दुल्ला शफीक को मेरे हिसाब से मौका दे देना चाहिए आब अबिदली को मौका दे देना चाहिए और बाबर आजम को जो है वो मौका देना चाहिए और बाबर आजम के साथ अगर हम बात कर लेती हैं फ़हीम अश्रफ की तो वो आलर रूंडर पेर हैं फ़हीम अश्रफ की जगा पर आप किसी और प्लेयर को ट्राइ कर सकते हैं और फ बहुत शुक्रिया आपका वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब परने के लिए मैच शुरू होने से पहले जो हमारा टार्गेट है वो 500 का है अब देखना होगा कि आप तमाम दोस्तों ये टार्गेट को अचीव करने में हमारी मदद करते हैं यह नहीं यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं गाईज बाबर आजम की तो बाबर आजम ने कमाल क्रिकेट खेली है और अलेट सी के बाबर आजम की जानिव से आज कैसी क्रिकेट खेली जाती है उनके बास बड़ा मौका होगा कि वो अपनी आबरिज को बढ़ाएं पहले match के अंदर भी उन्होंने अच्छा खेला था और अपनी average को जो है वो guys उन्होंने बढ़ाया था बाबराजम को अगर हम देख लेते हैं guys तो बाबराजम के stats कुछ यूँ बोल रहे हैं लाइक पाकिस्तान के टीम के ये प्लेयर हैं और बाबराजम को दोस्तों अगर हम देख लेते हैं तो राइट हैंडड ये प्लेयर हैं पाकिस्तान के टीम के और अगर हम इनके record को देख लेते हैं guys तो इन्होंने अब तक 320 matches जो हैं वो अरे भाई ये average पुरानी 42-3-20 matches खेल रखे हैं तो ये average थोड़ी से पुरानी है बरहल कोई बात नहीं चलता है सब लेकिन अब बिन के average बढ़कर बावन की हो चुकिया guys लाइक बहुत ये अच्छी average सेंथ होने खेल रखा है पाकिस्तान और जिंबाभी जिस match का टॉस अब होने वाला है और पिछ रिपोर्ट की दोस्तों बात कर लेता है तो फिछ बैटिंग के लिए इस साजगार है बैटिंग के लिए एक बहुत ही अच्छी विकेट है ये और अब देखना होगा कि डाटिंग किस किसम की जाती है टीम पाकिसान की जान से आज किस match के अंदर जहां पर एक इंटरस्टिंग मैच एक बड़िया मैच होते हुए हमें दिखाई देगा इन दोनों टीम्स के बीच और अब टॉस का बग जो है वो दोस्तों होने वाला है टॉस होने वाला है और टॉस के अब्रेट्स क्या आती है ये मैं आपको बताऊंगा लेकिन उस से पहले आपको ब बाजेद खान टॉस को लेकर तयार है दोनों टीम्स के घपतान मौजूद है अब और टॉस जो है वो गाई सोने वाला है अब लाओ जी पाकिस्तान की टीम ने टॉस को विन कर लिया और उन्हें बॉलिंग करने का फैसला कर लिया है जी हाँ दोस्तों टॉस होच का है इस मै पाकिस्तान ने पहले बॉलिंग करने का फैसला कर लिया है मेरे हिसाब से पहले पहले वैसे पहले बैटिंग करनी चाहिए तें पाकिस्तान को लेकिन उन्होंने टॉस को विन किया और टॉस को जीते हुए पहले बॉलिंग करने का फैसला किया है अब इसकी कहानी क्या है मैं भी इस बारे में नहीं जानता लेकिन फैसला जो है वो दोस्तो आग चुका है और फैसला यही है कि पाक्स्तान की टीम ने टॉस को विन कर लिया है और टॉस को जीते हुए उन्होंने पहले बाउन गेंदबादी करने का फैसला किया है और इसी बेच 420 दोस्तों वीडियो को लाइक करते हुए बहुत बहुत शुक्रिया और अब मैं आपके साथ शेयर कर दूँगा इस मैच का टॉस का रिजल्ट तो दोस्तों टॉस को विन कर लिया है टीम पाक्स्तानी और टॉस को जीते हुए उन्होंने इस मैच के अंदर पहले बालिंग करने का जो है वो फैसला कर लिया है आपकी जानिब से आपकी ख्याल से यह कैसा फैसला है इस मतलिक आब बता सकी है लाइफ चाट के अंदर टॉस पिछले मैस के अंदर 82 रंज बने थी और उन्होंने लाज जवाब क्रिकेट खेली थी और अब देखना होगा कि कैसा फैसला है यह टॉस को जीत कर पहले गेंद बाली करने का आप इस मुतलिक बता सकते हैं मेरे हिसाब से पहले वैसे बैटिंग कर लेते तो आपका कुछ नहीं जाता लेकिन क्या कर सकते हैं भाई लोग यहाँ पर पहले बैटिंग करने का फैसला बॉलिंग करने का फैसला क शेर कर दूँ के मैच के अंदर टीम्स जो हैं वो कैसा खेलेंगी और कौन-कौन से फ्लेयर्स जो हैं वो मैच के अंदर खेलते हो दखाई देंगे तो यह जाने के लिए आप तमाम दोस्तों को हमारे साथ रहना होगा जहां पर मैच का टॉस जाओगा इस सोच का है और टॉस क विन करते हो टीम पाकस्तान ने पहले गेनबादी करने का फैसला कर लिया है आज किस मैच के अंदर जहां पर अब देखना होगा कि कैसा फैसला इनका यह साबित होता है और जैसे ही प्लेंग लेवन का इलान होगा तो मैं आपको प्लेंग लेवन के बारे में बता दूँग सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर पिंडी की तो पिंडी जो ग्राउंड है दोस्तो इसकी ग्राउंड के उपर आप तक जो मैच्स खेले गई होई है उनकी दादात बात करने तो पहला मैच खिला गया वंडे मैच और इसी भी 4500 धो दोस्तों है वीडियो को लाइक करत रही हैं सीरीज के अंदर तो फिर आपको जो है वो रस को जीतते हुए पहले बैटिंग करने का फैसला करना चाहिए था बरहलब बालिंग करने का डिसीयन लिया गया है टीम पाकिस्तान की जान से बरहलब देखना होगा कैसा फैसला जो है बूइनका ये साबित होता है जहां पर जैसे ही प्लेइंग लवन का इलान हो जाएगा तो मैं आपको प्लेइंग लवन के बारे में बता दूँगा दोनों टीम्स की प्लेइंग लवन के बारे में इस वक्त तक आप तमान दोस्तों को हमारे साथ ही रहना होगा और उससे पहले अगर हम बात कर लेते हैं यहां प्लेयर वर्सिस प्लेयर बैटल जो है वो कैसी चली है फखड़ जमान की बात कर लेती तो फखड़ जमान ने टिंडाई चीसारों के खिलाफ अब तक एक दफा़ आउट हुए है ये प्लेयर और बतीस रंज बनाए हैं 14 गिनों का सामना करते हुए फखड़ जमान ने टिंड सिंग मजरवानी के खिलाफ जो है वो 17 रंज जो है वो बनाए हुए है 13 गिनों का सामना करते हुए तो ये भी एक अच्छे प्लेयर है यार बाबर आजम के बात कर लेती है तो बाबर आजम ने पिछले मैच के अंदर अच्छा खेला था और अब देखना होगा के उनकी प् जो है वो गाई सोचका है और अब बारी होगी के प्लेंग लेवन के बारे में आपको बता दूं के दोनों टीम्स के अंदर कौन कौन से प्लेयर्स खेलेंगे लेकिन उसके लिए आपको हमारे साथ ही रहना होगा सिक्का उचला और सिक्का जो दोस्तों गया टीम पाकिस्तान के फेबर में और पाकिस्तान की टीम ने टास को विंद करते हुए पहले गिंदबादी करने का फैसला कर लिया है एट्स राइम फर प्लेइंग लेवन के दोनों टीम्स के अंदर कौन कौन से प्लेयर्स आज खेल रही है यह जानने के लिए आप तमान दोस्तों है वह हमारे साथ ही मौजूद रहेगा आज शाम को एक और मैच खिला जाएगा और अब देखना होगा के वो इस मैच को कौन सेटीव विंद करती है लेकिन तब तक आप तमान दोस्तों हमारे साथ है और इसे बीच पांच सो दोस्तों है वो वीडियो को लाइक करते हुए बहुत बहुत शुक्री आपका स्कॉर्ड प्लीज तो भाई मेरे जैसे ही मेरे सामने स्कॉर्ड आएगा यानि के प्लेइंग 11 आएगी टीम पाकस्तान की तो मैं आपको बताऊंगा ये इतना हाई रैंक मैच नहीं है तो इस बज़ा से कह सकते हैं आपके इस मैच के स्कॉर्ड को अभी तक शेर नहीं किया जा रहा मेदर वांगा टॉस एरे टेम पाकस्तान को स्विन फर्स्ट यह नहीं आज कल अइसा नहीं हो रहा आज कल जो है वो बिलकुल ऐसा नहीं हो बाकि ये है कि जैसे ही लाइक सर्दी आएंगी बारिश के दिन आएंगे तो फिर ऐसा होगा हमने देखा कि इस IPL के अंदर एक भी दफा बारिश नहीं हुई लेकिन अब देखते हैं कि क्या situation रहती है पिछले पांग में से पाकिसान की टीम ने बलके तीन मैचेस खेले हुए तीन में से दो को विन किया एक को लूज किया जिंबावे ने तीन खिले एक को जीता दो को लूज किया उन्होंने भी कि सो लेट सी वट विल हैपिन जहांपर यह जो है वह इन दोनों टीम के head-to-head record हैं जो के आपके सामने इस वकत मवजूद हैं जैसे ही प्लिएंग लेवन का इलान होता है गाईस तो मैं आपको बता दूँगा बस प्लिएंग लेवन का इलान होने दीजिया आप और जैसे ह प्लिएंग लेवन का इलान होगा तो मैं आपको बताऊंगा अभी तक scores हो गयरा जो है वह आपके सामने इस वगत शो हो रहे हैं दोनों टीम्स के scores लेगन score का आपने क्या लेना तब तक आप जान लीजिए कि इस ground के उपर जो है दोस्तों एक ही match खिला गया है और अब फाइनली पाकस्तान की प्लिएंग लेवन का इलान भी कर दिया गया है और इस प्लिएंग लेवन के बारे में भी आपको बता दूँगा मैं हां जी हां जी शुकर है IPL इंग्लेंड में नहीं हुआ वरना हर रोज sports funded हो रहे होते IPL के matches बरहल दोस्तों IPL इंग्लेंड में हो आते हुए बहुत बश्यक्रिया आपका और अगर हम बात कर लेते हैं गाईज दोनों टीम्स की प्लिएंग लबन की तो दोनों टीम्स के बारे में आपको बता दूंगा के बाबर आजम जो है वो दोस्तों यहां पर एक और रिकॉर्ड के दूरी पर हैं बाबर आजम की बा बन जाएंगे लाइक जिन्होंने सबसे ज्यादा रंस बनाए हुए एंड लेट सीके यहां पर क्या सिच्विशन जहाँ दोस्तों रहती है इस मैच की जहां पर आपको बता दूंके बाबराजम 61 रंस की दूरी पर है पाकिस्तान की जानी से टॉप 3 रंस स्कोरर बनने में बरहल अब देखना होगा के ऐसा हो पाएगा या नहीं लेजंड गेमर्स पॉप स्केल्टन हमार साथ मोजूद है और आख इंडियन इस विदास वेल्कम टिस लाइश्रीम और स्केल्टन भाई क्या बोल रहे हैं आइम बॉन नारोलेस स्केल्टन ठीक हो गया ठीक हो गया कोई जैसी भी हूँ आप हैं तो बस अच्छी चीज है य अब यही एक वजा है कि पाकिस्तान की प्लेइंग लेवन और जिंबावे की प्लेइंग लेवन का इलान भी जो है वो नहीं किया जा रहा बरहल एक दफा फिर आपको बता दूँ प्लेइंग लेवन के बारे में तो दोस्तों आप जो भी हो जाए मैं प्लेइंग लेवन का के ओपनिंग करते हुए दिखाए दिए हमें इस मैच के अंदर अचा खेला हुआ है इन्होंने अगर हम बात कर लेते हैं अगले आने वाले प्लेयर की गाइस तो वो होंगे ब्रेंडन टेलर के बाद चेमोच भाबा जो के कप्तान है इस टीम के और चेमोच भाबा ने यहां पर अपने देखनी हुई तो आप देख लीजिएगा आपको दिक्कत भी देखनी को मिल जाएगी जब इस match का आगास होगा ना तो फिर आपके सामने सारी दिखते हैं जो है वो आज जाएंगी because कल ज़र वो यहां पर कुछ ऐसा हुआ कल लाइव चैट के अंदर के you can't imagine here लेकिन जो है वो किसी ने कुछ भी नहीं बोला जी तो दोस्तों अगर हम बात कर लेती है मुहमाद अरीब भाई you are a moderator of this channel so you have to be in limits do you understand और मजाग जो है वो इक हद तक अच्छा लगता है अगर आपके साथ कोई मजाग करेगा तो आप उसको जो है वो जवाब देने के कहलीजे के हैं वो मिजास है लेकिन इसके इलावा जो है वो आप नहीं किसी गोचेड़े तो अच्छी बात रहेगी जी तो दोस्तों यहाँ पर ब्रैंडन टेलर जो है वो विकट के पर बैस्मन रहेंगे ही मुच अबाबा जो है वो इसके इलावा हमें के थे और दिखाए देंगे यहाँ दोस्तो यहाँ पर वेजले मदवीर ने सब्तर रंज बनाया थे पिछले मैच के अंदर जो के आज किस मैच का हिस्सा रहने वाली हैं इसके बाद अगर हम बात कर लिते हैं अगले प्लेयर की गाईस तो वो होंगे बला कॉन वो होंगे सिकंदर रदा एंद सिकंदर मेला तीम का सारेने वाले हैं, रहन बल के साथ लwnież फिघ्न ऐसेबू ऑल रहे है और अब यहीन पाकिसान की तो पाकिसान की भी लेड़न का अगर हम देख लेते हैं गाइस थो पाकिसान की इंदर फकर जमान के यह ऑगूड़ से उपनर इचान जो है बो दोस्तों होते हुए हैंजी पाइब हमदरी शहर जा जमाने शेका है आज्टा सब्सक्रान के बाबर आजमीशного टीन पाकिसान का कि नहीं है वाली है, as the second opener खेलते वों दिकाइदे गे and Heather Ali number 3 पर पाकिस्तान की टीम का हिसा रहने वाली है and Heather Ali के बाद मुहमद अफिस को टीम पाकिस्तान का हिसा रखा जाएगा and इसके बाद मुहमर रिज्वान जो है वो टीम का हिसा रहने वाली है खुशदिल शाह को टीम का हिसा बनाए जाएगा एंड खुशदिल शाह के बाद फ़हीम अश्रफ टीम का हिसा रहने वाली है एंड फ़हीम अश्रफ के बाद वहाब र्याज वहाब र्याज के बाद उस्मान कादिर एंड उस्मान कादिर के बाद हारिस रौफ और हारिस पाकस्तान का हिस्सा है और इसे बेच साड़े 500 दोस्त जो है वो यहां पर अपनी इस वीडियो को लाइक करते हूं वद्वश्चों कि आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्स्क्राइब करने के लिए मुहमद अरीब यह गुस्से वाली बात नहीं है ठीक हो गया ना सो डॉंट माइड जो है वो यू माइंड और बात यह है भाई मेरे के आप मजाग तो कर सकते हैं लेकिन किसी का दिल दुखाने वाला मजाग ना कर यह तो यह अची चीज रहेगी जहां पर रहा है वहाब र्याज उस्मान का देर हारिस राउफ मौहमद होस्ने जो है वो टीम पाकस्तान का हिसा है हाँ अगर कोई गलत बोल रहा है तो आप उसक सामने आ चुकी है अरसल भाई जो है वो आते हैं पाकस्तान के मैचेस के अंदर वो आते हैं लाजमी पौरपाय आते हैं और उनकी तो भी जो हो थोड़ी से नालसाज है बरहल अब देखना होगा कि वो आज आज आएंगे या फिर नहीं जी तो दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं यहां पर सिचुशन की तो सिचुशन कुछ यूँ है पाकस्तान की प्लेंग लेवन कुछ यूँ रहेगी फखर जमान ऐसे ओपनर खेलेंगे 38 मैचेस इन्होंने खेल रखे हैं और बाकस्तान की जान से पिछले मैच के अंदर भी खेली जाती है इनकी जान से गालियां बगते हुए दिखा किसको भाई एंडर रही बाद बाबर आजम की दोस्तों तो उन्होंने ब्यासी रंज वनाया थे पिछले मैच के अंदर 55 का सामना किया नौ चौके और एक चक्का जो है वो उनकी जानिव से लगाया गया सो गाईस अगर हम बात कर लेती हैं हैदर अली की दो नंबर तीन पर मौजूद रहेंगे जिन्होंने कहलीजे के यहां पर दो मैचस खेले हुए हैदर अली ने और अच्छी क्रिकेट खेली हुई है लेकिन आज देखना होगा कि उनकी परफोर्मेंस कैसी रहती है यकिनी त मौहमद आफीज के गाईस तो मौहमद आफीज जो है वो नंबर चार पर बैटिंग करेंगे तेरान में मैचस खेल रखेंगे टीम पाकिस्तान की आंसे मौहमद आफीज ने जो के अच्छी परफोर्मेंस देखाने की कोशिश करेंगे और इसी बीच 600 दोस जो है वीडियो क आपका वीडियो का गुडियो का इस्ताम नहीं चलेगा भाया है जहा पर अगर हम बात कर लेते हीनका की तो 19-20 matches खेल रखे इन्होंने and let's see के यहाँ पर classic cricket खेली जाती ही इनकी जान से smatch के अंदर भी और आपको बता दूँ यहाँ पर आपको बता दूँ गाईज यहाँ पर अगले player की performance के बारे में तो अगले player जो होंगे वो होंगे खुश दिलशाद दूस्ट्रा मैच होगा जिनका और रब दिखना होगा के खुश दिलशाद जो है वो कैसा खेलती है and and इसी तरह बात कर लेते हैं जाई जफाही मश्रफ की तो उनको सीम अंदास से टींग का हिस्सा रखा गया 28 मैच खेले गए हैं फाही मश्रफ की जानिव से and let's see इनकी पर्फों में साथ कैसी रखने वाली है and फाही मश्रफ के बाद वहाब याज जो है वो टीम का हिस्सा रखने वाली है और सवाल आया है यहाँ पर सवाल जो है वो गाईज आया है आखी इंडियन ये सनाफ भाई बस कर दें आप वो याब नॉट हेर के सब के सवालों का जवाब दें ठीक हो गया so let it go bro यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं वहाब याज की तो वो 33 मैच खेल चुकी है अच पर लेट के लिए तो एक मैच खेल चुकी है रही बात मुहमद अस्नान तो वो तो 5 मैच खेल चुकी है आज उनका पांचवा मास पहान होगा और देखना होगा कि इनकी परफॉमेस कैसी रहने वाली है यहाँ पर जिंबाभे की पिलीасс remote की तो जिंबाबे की प्लेइंग 11 कुछ यह रहेगी के जिंबाबे के टीम जो है वो कुछ यह परफॉंस के अंदर ब्रेंडन टेलर रहने वाली है 40 मैचे दिन होने खेल रखे हैं and let's see कैसी परफॉंस रहती है तो जिस मैच का होच कहा गई और टास को विंद कर लीआ है टीम पाकिस्तान ने और टास को विंद करते हैं आफ लेज़े टास को शाने जीता और क्या फैसला अंखी जान से किया गया यह बो इस उसरस ईक्वर टू पाक एंड देयाव इलेक्टर तो बैट फर्स्ट टॉस जिता है पाकिस्तान की टीम नियों टॉस को विन करते हुए पहले बलेबादी करने का फैसला कर लिया है पाकिस्तान ने टॉस को विन करते हुए रब देखने का फैसला कर लिया है टीम पाकिस्तान ने टॉस को विन करते हुए अब देखना होगा किसा डिसीन जो इनका ये साबित होता है आज और रही बात बालिंग करवाने की तो अब देखते हैं कि पाकिस्तान की टीम कितने रंस को देती है पहले बालिंग करवाते हुए पिछले मैच के अंदर भी इनकी जान से पहले बालिंग ही जो है वो पहले क कासी ओपनिंग की जाती है इस प्लेयर की जानिब से जहां पर अगर मैं बात कर लेता हूं अगले आने वाले प्लेयर की गाइस तो वह बला कौन होंगे वह होंगे नन अदर देन ओपनर वैट्समन चे बूचा बाबा 34 मैचे स्टी ट्वंटी के इन्थोने खेल रखे है और अब तक इतनी बड़या परफोर्मेंस इनकी जान से नहीं दिखाई गी गई और आज देखना होगा कि इनकी परफोर्मेंस कैसी रहने वाली है इस मैच के रणड रही बात सीन विलेमस की तो उन्होंने आज जो है वह एक और मैच केलना है एक मैच केल रुखाय है बस कर दे शीन वीडियो को लाइक करते हूं बहुत शुक्री आपका वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहाँ पर जहाँ पर कह लिजे के चैनल को सब्सक्राइब भी बड़ी तालाद में दोस्त कर रहे हैं और वीडियो को लाइक भी बहुत बश्यूक्रिया आपका अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर ब्लैसिंग मुज़रबानी के तो उन्होंने एक मैच खेल रखा है एंडर रही बात रिचर्ड नागारावा की तो उन्होंने दो मैच तो खेल रखा है जी सारो ने चर्ड स्पीकर जो है वो टीम का हिस्सा बने में है जी तो दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर जी तो दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं फगट जमान की तो उन्होंने 38 मैच को खेल रखा है जो के आज किस मैच का हिस्सा रहने वाले हैं फगट जमान को अच्छा खेलना होगा लेकिन जो मुझे बात थोड़ी से खराब लगी टीम पाक्सदान की वो यह लगी कि उन्होंने टॉस को विन कर लिया टॉस को जीते हुए क्या फैसला कर लिया उन्होंने जो है वो कह लीजे के टॉस को जीते हुए पहले गिन बादी करने का फैसला कर लिया है खराब फैसल समय जीता टॉस को विन करके पहले बॉलिंग करने का फैसला किया लेकिन भाई मेरे आज नया दिन है आज आपको बड़े रंज बनाने चाहिए आज आपको क्राउट को इंटर्टेन करना चाहिए लेकिन उनकी जान से बिल्कुल भी आसा नहीं किया गया जहां पर अब मैच का पर राज इनके बास एक बड़ा मुका होगा और इसी बीच इसी बीच यहां पर कह लिजे के टॉस जो है पाकिस्तान की टीम ने टॉस को मिन कर लिया पहले बॉलिंग करने का फैसला कर लिया है नाम पढ़कर हंसी आ रही है पॉफ स्केल्टन को लाइव चाट के अंदर तो हुए और नमबर बन के प्लेयर बन चुके हैं बाबर आजमें रही बात है यहां पर सेयद शाह बोलते हुए कि कैसे आप इतना बोल लेते हैं इट्स फनी तो वाई मेरे अप्रैक्टस होच की है अभी तो शुरुवात हुई है दो बच के 30 मिनर से हमारी शुरुवात हुई है और रात को साड़े 11 बजे तक कैसे ही चलेगा काम क्योंकि आज IPL का मैच भी है तो इससे भी करना है तो इसी तरह दोस्तों हम बात कर लेते हैं नमबर 3 के प्लेयर की तो वह होंगे हैदर अली और हैदर अली ने दो मैच को खेल रखा है देखना होगा कि आज किस मैच बाद जो प्लेयर टीम का हिस्सा रहने वाले हैं गाईज वो होंगे मुहमद हाफीज और मुहमद हाफीज ने तेरान में मैच के रखे हैं और पाकस्तान की जान से बढ़िया परफॉर्म क्या हुआ है उन्होंने रही बात इस बिल्कुल गाईज यहां पर मुहमद हाफीज प्लेयर हैं टीम पाकस्तान के हैंड अंड हम बात कर लेते हैं जो हैं तो डुस्तों मुहमर मैच को आप टीम के लाते ही क्यूव है एक 1डे मैच के प्लेयर है टेस्स मैच के प्लेयर है और उनको T20 मैच अब खिलाया गया है अध है वैसे इनकी जगा पर रोहेल general को try कर सकते हैं बिस्मिल्ला खान को try कर सकते हैं जो के पाकिसान की domestic के एक अच्छे प्लेयर है लेकिन ना भी ना मुहमर रिजवान को खिलाय जा रहा है इनके विकेट कीपिंग ही सबसे अच्छी है इसके इलावा इनके बैटिंग जो है वो टी 20 के अच्वार से अच्छी नहीं है हाँ ये है कि इनको अगर आप ओपनर खिलाते हैं तो फिर में भी अच्छा खेल लेकिन क्या कह सकते हैं बा अच्छे आलरंडर प्लेयर हो सकते ही हैं नाहीं इमाद बसीम इन मैचस का हिसा हैं नहीं शादाब खान इन मैक्स का हिसा हैं और उस्मान कादिर को जो है वो खिलाया गया है आज जी हाँ गाइज यहाँ पर उस्मान कादिर को जो है वो टीम के अंदर खिलाया गया है और इसे बीच साथ सो दोस्ट वीडियो को लाइक करते हैं वह बदबस शुक्रिया आपका वीडियो को लाइक एंड चैन को सब्सक्राइब करने के लिए हजार का हमारा टार्गेट है और हजार जो है वो लाइक्स आपको वीडियो के उपर करने हैं पता नहीं कब करने हैं लेकिन अगर आप करते जाएंगे तो ये एक अच्छी चीज रहेगी होस्ला आफदाई हो जाएगी हमारी वहाब रियास 33 मैचेस खेल चुके हैं और वहाब रियास को टीम के अंदर रखा की है इमार द्रसिंग को खिला हो तो भाई मेरे खिलाए जाए लेकिन बात ये है कि यहां पर ये मैचेस इतने हैं कह लीजे कि हाई लेवल मैचेस आप इनको कंसीडर नहीं कर सकते तो नए प्लेयर को मौका दिया गया है लाइक आज के स्मैच कंदर उस्मान कादिर को खिला होगा कि इनकी पर्फोमेंस जो वो कैसी रहती है आज किस मैच के अंदर और मौहमद असने ने पांच मैचेस को टीम पाकिस्टान की जान से खेल रखा पिछले मैच के अंदर एक विकट का अपने नाम किया था मौहमद असने और इसी बेच वीडियो की उपर 800 लाइक्स होन समी अस्लम तो समी असलम के बारे में आपको बता दूं कि समी असलम जो है इस वकत क्रिकेट खेल रही है रही है और लहां लेट सीके किस किसम की जो है वो परफॉर्मिस रहती है संगीता देवी बोलते हुए कि individual records बनाओ team के लिए मत खेलना जी भाई क्यों नहीं team के लिए खेलेंगे individual अच्छा खेलेंगे तो team भी जीतेगी ना तो यही बात है individual अगर आप अच्छा खेलेंगे तो आपके team भी जीतेगी logic होती है हर काम के बीचे को एक बात करने का मकसद होता है तुको होता है लेकिन यहाँ पर कदन किस अंदाज से बात ही की जाती है सब की जान से और इसे भी 400 दोस्त जो है वीडियो का लाइक करते हुए बद बद शूकरिए आपका वीडियो का लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर अब मैच का आगाज होने वाला है मैच का आगाज होने में कुछ ही वक्त जो है वो गाईज मजीद बाकी है जहां पर राज बाब राजम और उनकी टीम जो हो हो में बाद में बैटिंग करते हुए गया प्रपाइब के टीम जो हाँ वो हमें है पहले बैटिंग करती हुई जो हो दिखाई देगी और जिम्बाववे के ऊपनर्स की बात कर ले दे गाई तो जिम्बावे के टीम के अंदर ब्रेंडन टेलर चाल इससमैंचे खेल रखेंए रहे उए उन्हों वह खेलते हुए द दोस्तों यहाँ पर हारिस राव की तो दो विगेट्स को उन्होंने अपने नाम का रखा है इस टूर्णामिंट के अंदर यानि कि इस सीरीज के अंदर ज्यादा विगेट्स को उन्होंने अपने नाम का रखा है रही बात बाबर आजम की तो उन्होंने 82 रंज बना रखे हैं तो पाकिस्तान की जाने से सबसे ज्यादा रंज बनाने वाले यह प्लेयर बन जाएंगे एंड आपको एक और चीज़ बता दूँगा इसके यह तूसरा T20 मैच इन दोनों टीम्स के दर्मियान है और तीसरा T20 मैच इन दोनों टीम्स के दर्मियान अब 10 तारीक को खेदा आपका टार्गेट हमारा एक हजार का है और अभी वीडियो के उपर हजार लाइक्स होने में 123 लाइक्स की मंजीज जरूर थे इस वीडियो के नीचे आपको लाइक और सब्सक्राइब पर बन ली जाएगा जलदी से तमाम दोस्त जाकर वीडियो को लाइक भी कर दीजे और प्लेयर्स की जान से किस फरकार बलेबादी की जाती है किस किसना की बातिंग की जाती है इस वीडियो के दीचे आपको लाइक का बटन भी मलेगा और चयोन्ग को सब्सक्राइब करने का रैड कलर का बल् Lapini मी में लिगा most T20 जो हैworkers की कफ्टानीं यानेowieके उनके अंदर iPayro कर रखी है एसन रजा ने जिन्होंने पचास मैंचेस के अंदर का जो है वो एक आजास की बात है आपने इनका नाम इतना ज्यादा नहीं सुना होगा लेकिन अब जो है वो दोस्तों इनकी जान से बहुत ही बढ़िया किसम की जो है वो अमपारिंग की जाती है ब्रेंडन टेलर ओपनिंग करने के लिए आएगे जहां पर ब्रेंडन टेलर ने 42 मैचेस खेल रखे हैं 42 जो है वो इनिंग्स के अंदर इन्होंने 898 में रंज बना रखे हैं और इसलिए बीच आट 1283 दोस्तों है वोडियो का लाक करते हुए बहुत शोक्रिया आपका हजार होने में 17 की मज़ी जरूरत है बहुत शोक्रिया आप तमान दोस्तों आएंडन को सब्सक्राइब करने के अंदर हैदर अली बाबर आजम् अरे भाई ये क्या कर रहे हैं आप अच्छा अच्छा ये टीम होनी चाहिए थी टीम पाकिस्तान की ठीक हो गया पाकिस्तान की टीम के अंदर फखड़ जमान बाबर आजम इसके साथ साथ हैदर अली मुहमद हफीज मुहमद रिज्वान, खुशदिल शा, फ़हीम अश्रफ, वहाब्याज, उस्मान कादिर रेंड, उस्मान कादिर के बाद हारे श्रफ, मुहमद हफ्नेयन जो हम टीम पाकिस्तान का हिसा है अंदर रही बात टीम जमबाबे की गाईस, तो जमबाबे की टीम के अंदर ब्रेंडन टेलर, ची मुचा बाबा, सीन विलियम्ज, वैजले, मदावीर, सिकंदर रदाबट, रियान बर्ल, एल्टन चेखंबुरा, टिंडाइची सारो, डॉलन टिरफानो, ब्लेसिंग मिजर बानी, रिचर्ड नगारावा, जो है वो टीम जमबाबे का हिस्सा है, जहां पर अब मुहम्मद असनेयन गेनबादी के साथ तयार है, और मुहम्मद असनेयन की बात कर लिते हैं, तो मुहम्मद असनेयन ने जहाब आठ मैच स्टी 20 के खेले हुए, 6 विकट को अपने नाम क पाकस्ताने और टास को जीते हुए, पहले बालिंग करने का फैस्सला कर लिया, और अब मुहम्मद असनेयन अपनी बालिंग के सिसले को जारी रखेंगे, जहां पर राज पाकस्तान की टीम पहले फिल्डिंग करते हुए, दिखाए धी कि प्लेयर्स मिडल के अंदर दोस्तों का इस बड़े माल्स्टोन को जो है वो अचीव करने के लिए, थैंक्यू सो मच गाइज, आप तमाम दोस्तों का, ग्राउंड के अंदर थोड़े से इशू आए हैं, और अब ग्राउंड को ठीक किया जाएगा, दोस्तों, मैच जो हैं, वो कह लिजे के के उपर आ रहे हैं, पिच के उपर थोड़े से इशू लग रहे हैं, दोस्तों, जहां पर प्लेयर ने दोड़ के आना है, वहां पर थोड़े से इशू लग रहे हैं, और इनको जो है वो यहां पर साल्ट किया जाएगा, दिसंबर के अंदर पाकिस्तान और जिंबाबे, प महीने की 27 तारीख को कुछ यूँ होगा कि न्यूजिलैंड और वेस्टन डीज का मैच किला जाएगा और इस महीने की 27 तारीख को कुछ यूँ होगा कि जो सिरिलंका की प्रीमेर लीग है उसका अगाज होगा और इस महीने की 27 तारीख को इंग्लैंड वर्सिस साथ अफिका का मैच किला जाएगा तो दोस्तो येख बहुत अच्छी चीज और बहुत इबना चीज रहने वाली है नूजलैंड के साथ, पाकिसान के मैचेज आ रहे हैं, इन्डिया और अस्ट्रेलिया के मैचेज आने वाली है, साथ फरिका और इंग ये जाने वाली है New Zealand और Kelly JK यहाँ पर New Zealand और Western Indies के सीरीज आने वाली है जहाँ पर पहली गेन लेकर Mohamed Asnayan तयार दोना शुक्या थेज़ हुए अम पार को ग्रॉस का गेन का स्टों के बार जाता हो गेन इस गेन को ड्राइब कर दिया है डिफरेंट कर दिया है कवर और पॉन की जाने फिल्डर ही हमाजूद करेंगे स्किन को फिल्ड और डॉट डिलिवरी के साथ Mohamed Asnayan जो है वो मैच का आगाज करते हुए पाकस्तान जहाँ पर रब सिफर रहेगा स्कोर बिना किसी विगर के नुकसाम पी तो दोस्तो पाकस्तान के टीम ने टॉस को बिन किया और टॉस को जीते हुए पहले गेंबादी करने का फैसला कर लिया जहां पर अब मैच का बाकाईदा तोर पर आगाज सोचका है और मैच के अंदर जिमबादवे के प्लेयर्स जो हैं वो अब हमें बैटिंग करते हुए दिखाई दे रही है जहां पर बाकाईदा तोर पर मैच का आगाज होते हुए मुहमद असने एक दबापेड से तयार दारना शुरू किया थेज हुए अंपार को ग्रॉस का गेंट किया शाट्पिक जेगें दासन के बार जाता हुए शाट् कंतो आया ही लेकिन दूस्टे रून के लिए दोनों प्लेवरापीस आए और दो रून्स के चलते हुए दो हो जाएगा टीम जिंबाभी का स्कोर बिना किसे विगर के नुकसान पर अच्छी क्रिकट खेलते हुए टीम जिंबाभी के जहां पर महमद असनें की गेंथी स्कि स्कूर बिना किसे विगर के नुकसान पर अपने वर के लिगें लेकर महमद असनें तयार असनें की इंदास्टों के बाद जाला वगें ट्राइब कर दिया इस गेंगो कवर और पॉइंट की जाने अब फिल्टर मौजूद करेंगे इस गेंगो फिल्डे का अउड़ डिलि को हमें पहले बैटिंग करते हुँ दिखाए दिगेंड लेट सी के जान से किस पर कारवले बादी की जाती है आज किस मैट के अनर मौहमद असनें अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखने हम वाले हैं दोरना शुरू किया तेज हुए अम पार को ग्रॉस क्या गेंड क्या मौहमद असनें की एगेंड इस किन को डिफेंट कर दिया है थर्ड मैंड की जाने बग्याप में है गेंड चौके के लिए जा सकती थी एगेंड लेकिन फिल्टर रहेंगे मौजूद करेंगे सिंगल आएगी और सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा इस मैच के अंदर परशिश के वो इस मैच के अंदर बड़े रंस को जोड़ें और कम से कम 150-160 रंस का टूटल बनाने यहां पर ब्रेंडन टेलर ने अब तक कह लिए कि ब्रेंडन टेलर की बात कर लेते हैं इस तो अच्छी फॉर्म में दिखाई दिए हैं और उनकी जानिब से आज देखना ह होगा कि कैसी क्रिकेट जो है वो खेली जाती है बॉलर तयाब दोन शुक्या तेज हुए अम पार्को क्रॉस का गिन का स्ट्रेट कर दिया इस गिन को कवर ओट पॉइंट की जाने बंदा शॉर्ट लगेगा और इस से बीच जो है वो सिंगल आएगी और सिंगल के चलते हु जहां पर ब्रेंडन टेलर तीन पर मौझूद है चिमोचा बाबा एक पर मौझूद है मौहमाद स्नेन ने चार गेने करवाई और अब तक कोई बिरन नहीं दिया टॉस को जीता पाकिस्तान की टीम ने और टॉस को जीते हुए पहले बालिंग करने का फैसला क्या है जहां आ इसी बीच एक हजार पचास के उपर दोस्यों वोडियो को लाइक और चाल को सब्सक्राइब पर बदब शोकर आप आपका पाक्स्तान की प्लेंग लेवन के बारे में दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं तो पाक्स्तान की प्लेंग लेवन आज कुछ यू रहेगी पाक्स्तान की प्लेंग लेवन के बारे में आपको बता देता होगा इसके पाक्स्तान की टीम के अंदर कौन-कौन से प्लेयर वहाब रियाज उसमान का दिर हारिस राउफ एंड मुहम्मध असनियान जहां बटीम पाक्स्तान का हिस्सा है जहां पर अगले अबर की पहली गिन लेकर हारिस राउफ रहेंगे तयार जो के अबर दाविकट अपनी बॉलिंग के ससले को जारी रखेंगे विल्कुल गाई जब दाणा शुक्या थेस हुए अंपार को रॉस का गिन क्या विकट विकट आथा वगें इस गिन को डिफेंट कर दिया है और अपील हुई है लगी बड़ी अपील लेकिन अंपार का इशारा के बैसमन रहेंगे नोट आउट सिमोन भाई गलत लेंग्विज का इस्तमाल जो है वो ना करिएगा गलत लेंग्विज का इस्तमाल अगर आप दुबारा से करेंगे तो आपको टाइम आउट कर दिया जागा किसी के खिलाफ आपने बात नहीं करनी जहां पर रब यह गेंद जो थी वो पढ़ने के बाद अ अरे भाई बस कर दें लेजन्ड गेमर्स रोकें जो भी गलत लेंग्विज का इस्तमाल कर रहे हैं टाइम आउप करेंड रख आउस्टों के बाद जाएगी स्किन के उपर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा यहाँ पर अब पांच बिना किसी विगर के सब्सक्राइब करेंगे स्मुदाली का आप बता सकती हैं एक बड़िया मैंच एक अच्छा मैं चलते हुए इन दोनों टीम्स के भी जहां पर रब हारी स्रॉफ जो है वो बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे अब अब दभी केट हारी स्रॉफ रहेंगे तयार दाना शू होगे यहां पर बैट्समैन बड़ा दच का लगेगा टीम जिम्बाब्बे को जहां पर विगट को लूज कर दिया है टीम जिम्बाब्बे ने जी हां गाइस इसकेन को खेलना चाहती थे कवर और पॉइंट की जानिब लेकिन रहेंगे नाकाम और गेंद जाएगी सिधा ब बाडा विंथव को अबर शुच्छ का है I. है बस आप तमाम दोस्तों हैं हमारे साथ ही रहीगा मैं थोड़ी सी चेंजिस जो है वो साथ-साथ कर रहा हूँ जी तो दोस्तों यहाँ पर अच्छी क्रिकट खेलते हुए टीम पाकस्तान यहाँ पर अब अगर हम मैस के बात कर लेते तो मैस के अंदर सिचुएशन कुछ ही ह हुए कि जिंबाभबे के टीम ने विकट कर दिया है ब्रेंडन टेलर आउठ हो कर पविलियन के तरफ वापस जाते हुए जहां पर एक बड़ा दस कलकते हुए क्योंके ब्रेंदन टेलर जो हैं व के इंफॉर्म प्लेयर हैं गाईज और इंफॉम प्लेयर पहले ही अबर के तो यार हार इसकी एगेंड आप्स्ट्रम के बाद जाता है वोगेंड इसकीन को ड्राइट करती है खेल दिया थर्ब्रेंड की जाने इसकीन की बार और सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा आप चेर टीम जिंबावी का एक विगर के नुक्त साम पे और सीन विलियम्ज जो है वो गाईज सीन विलियम्ज ने ब्याली समैचे स्केर रखें आट सो सब्तर नंज बना रखें चौब इसकिन की आबरीच है एक अच्छे प्लेट है सीन विलियम्ज और दिखना होगा कि कैसी पर इसके जिंबावे की टीम का स्कोर रहेगा चे एक विगर के नुक्त साम पे गेंद बल्ले का बाहर एक नारा लेगी एक अदर जाएगी एक्स्ट्रा कवर की जानिप सिंगल आएगी स्किन के ओपर दूस्ट्रेट रॉन के लिए दोन फ्लेवरा पिस आएंगे लेकिन चौक मिलते हूए इसके ओपर जी हो गाईज चाओ का जोगो मिलते हूए स्किन को आहiają गाईगा नहीं एगा किसी प्लीयर के बास के व स्किन को रोकर एंगे icon जाएगी बान बिरी हो फ्रम पाक्स्तान पंजाब एंफ लब यहां पर रब दस होते हो टीम जिंबावे का स्कोर एक विकर के नुकसां पी बड़ी शॉट जो हो दोस्तों लगाएगी मच नीडिट बांडरी फोर टीम जिंबावे जहां पर रब अपने वर के लिगें लेकर बॉलर रहेंगा तया आएगें का शॉट पिच्छे गेंगें दॉस्टों के बाद जाताब अगें इसकिन को डिफेंड कर दिया है एक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर टीम जिंबावे का एक विकर के नुकसां पे इस अवर के अंदर कि कहलीजे के यहाँ पर बड़ा अदस कलेक्टे हुए ब्रेंडन टेलर जो के इनके इन फॉर्म प्लेयर हैं वो अब आउट होकर पविलियन के तरफ वापिस जाएंगे और उनके आउट होने से यकीनी तोर पर टीम जिंबावे स्ट्रगल करेगी आज के इस मैच के अंदर थैंक्स अलोड गाइस फॉर्स रिंग हेर बहुत बश्यों कि आप तमाम दोस्तों का साथ रहने के लिए यहाँ पर एक इंट्रस्टिंग मैच एक बड़िया मैच होते हुए इन दोनों टीम्स के दरम्यान सौरी के यहाँ पर थोड़ी सी जो चेंजिस जो हैं वो मैंने करन पर देखेंगे लिए और सिंगल के साथ बड़तावा स्कूर हो जाएगा अब ग्यारा टीम जिम्बाबे का एक विकर्ट के निए किसांपे पहली विकर्ट जो गिरी वो हारी स्राउफ की गेंद बादी के उपर गिरी और हारी स्राउफ ने जो है वो कह लीजे के यहां पर विकर्ट को अपने नाम किया जहां बॉल रहींगे तैयार ची मुचा बाबा इंटरनेशनल क्रिकट किन कि अगर हम बात कर लेते हैं इस तो सत्रा मैचस के अंदर 114 रंज बना रखे हैं जहां शॉट पीचे गेंद और बल्ले का उट्साड एज लेते हुए गेंद जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए चौका मिलते हुए उस गेंद के उपर इस गेंद को निकाल दिया थर्ड मैन की जानिव और गें अब फिल्डर के सर के उपर से होते हुए गेंद जाएगी बांडरी लाइन के बार चौकी के लिए और अब सिचुएशन कुछ नहीं हो रहेगी के पंदरा होते हुए टीम जिंबावे का स्कोर एक विगट के नुक्सांपी बादर तयार दौन अशुकिया थेस हुए अम प चैनल को जब सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर अब पंदरा रहते हुए टीम जिंबावे का स्कोर एक विगट नुक्सांपी दो आशर या दोवर के बाद और क्रंट रून रेट अचे आशर या चार दू का चलते हुए जहां पाकिस्तान की टीम ने टोस को इंकिया टोस को जीते हो पहले फिल्डिंग करने का फैसला कर लिया जहां पर अपने अबर केली गेन लेकर बॉलर तयार दोरना शुरू किया तेज हुए अम पार को क्रोस का गेन क्या शॉट विजे गेन फुल कर दिया इस गेन को लकसा की जानिब और गेन जाएगी मिट बिगट की जानिब बांबरी लाइन के बाहर एक और खुबसूरत चौका क्या ही कमाल शॉट लगा गया यहां पर इस गेन को फुल कर दिया था लेक साट की जानिब और कोई मौका नहीं बनेगा किसी प्लेर के बास के वो इस गेन को फुल करें और गेन बढ़ते हो जाएगी बांबरी लाइन के बाहर एक और खुबसूरत चौका लवली पीस ओ बाटिंग बाई सीन विलियम्स और सीन विलियम्स जो है वो चौका लगाते हुए जहां पर अब सिच्वेशन को छीन रहेगी कि सोला होते हुए टीम जिमबावे का स्कोर एक बिकर के नुक्साम ते दो आशरीयत इन वर का खेल मुकमल होच का है हर अवर के अंदर बांब्रीज की जो है वो दोस्तों जरूर थे जहां अपने अवर के लिगेन लेकर बॉलर तयार दोरना शूर क्या तेज हुए अम पार को ग्रॉस के अगेन क्या पार्स पर आथा वगेन दफलिक अब या इस गेन को लगस माजरत दोस्तों अगर कोई भी जो है वो क्या लीजे के यहां पर गलत काम हो रहा है लाइक बोलने में गलती लग रही है तो माजरत इस चीज के लिए गलत काम बला क्या होगा यह तो दोस्तों एक किस होते हो टीम जिम बावेगा स्कोर एक बिकेट किनिक सान थी जहां इस प्लेयर और गेंद जाएगी बिल्कुल बिल्कुल बॉलर के सर के उपर चे होते हुए बाउंडरी लाइन के बाहर एक और खुबसूरत चौका क्या हिला जब आप क्रिकेट खेली जा रही है तीम जिम बावे के कप्तान की जान से जो के पिछले मैचेस के अंदर इतना अच्छा परफरम नहीं कर सके लेकिन आज के इस मैच के अंदर अच्छे टच में लग रही है डबल फिवर्स में दाखिल होते वह यह प्लेयर जहा अब जिम्बावे के कप्तान का स्कोर हो जाएगा 15 साथ गेनों का हाँ उन्होंने सामना कर रखा है 25 जिम्बावे का स्कोर ही प्विगर के नुकिसाम पर तीन अवर्स के बाद यहां पर अब करंट रिंडेट आठ अशर या तीन तीन का चलते हुए जहां लवली पीस ऑफ पार्टिंग की इनकी जान से स्ट्रेट हिट किया स्किन को और कोई मौका नहीं बना किसी प्लेयर के पास के वो इस गिन को करें फिल्ड और तमाम दोस्ट्रों भी वीडियो को लाइक और चांग को सब्सक्राइब करें बद बद शुक्रिया और अब हारे स्राफ जिन्होंन को निकाल दिया थर्ड मैं की जानी बहुर कोई मौका नहीं बनेगा किसी प्लेयर के पास के वो इसके इनको रोके और गेन बरते हो जाएगी बांवरी लाइन के बाहर चौकी के लिए और चौकी के लिए लगते हुए आब टीम जिंबावे जो है वो गाइस बड़ी अंदा कर दिया लगसार के जाने अब मिट विकट के पॉजिशन पर फिल्टर रहेंगे माजूद करेंगे सिंगल और सिंगल के चलते हुए इसको रहेगा टीम जिंबावे का अब इस मैक्स के अंदर रहा तीस एक विकट के नुक्साम पे थीन आशर या दोवर के बाद पाकस्तान के तीम जीतेगी या फिर्ट जिम्बावी के जीतेगी इस मुत अब तरहां दोस्ता अपनी राइका इजार कर सकते हैं बता सकते हैं लाइफ चाट के अंदर जहां जिंबावे के टीम ने पिछले अबर के अंदर 15 रह रंस लगाए थे पहले अबर के अंदर उन्हें पांच लगाए तीसरे अबर के अंदर उन्हें पनर और रंज लगाए और इस अबर के अंदर कुल मिला कर अब तक पांच रंज आते हुए दो गिनों के उपर बॉलर था यार अलिगें चाट पी जिगेंट पुल कर दिया सिगन को लक्सार की जानी बार रेकॉर्ड विकट को लूज करते हुए टीम जिंबाववे बाड़ा शोट खेलना चाहते थे इस गेंट के ओपर बैट्समें लेकिन रहेंगे नाकाओ और गेंद हावा में रहने के बाद जाएगी सीधा फिल्डर के आत में जो मौझूद है मिडविकट की पॉजिशन पर शॉट मिडविकट की पॉज स्लाइश्ट्रीम जहां पर अब चौथी हवर का खेल चलते हुए और हारी स्राउफ ने दो विकट्स को अपने नाम का रखा है शाट पिज्जे गेंट थी पुल करना चाहते थे बैट्समें को लेक्सार के जानेब फुल किया लेकिन इतने अच्छे अंदास है वो इसकिन क टाइम नहीं कर सके गेंद हवा में रही और गेंद गई सिधा फिल्डर के पास जो मौझूद थे मिड़ विकट्की पॉजिशन पर करेंगी इसकिन को कैच और इस तरह टीम जिमबाबवे जो है वो एक और विकट्ट टलूस करते हुए जिसके बाद अब तीस रहेगा टीम जिमबावे का स्कोर दो विकट्की नुकसान पे तीन आशरियती नवर के बाद लाहूर कल अंदर से इनका तालुक है और अच्छी एक रिकट्ट खेलते हैं हारी स्रौफ बरहलब देखना होगा कि इस मैच के अंदर इनकी परफॉर्मिस कैसे रहने वाली है दूस्ट राट हारी स्रौफ के आउट होने से यकीनी तोर पर उनकी टीम जो है वो थोड़ी से मुश्किलात में दिखाई देगी हमें लाजमी तोर पर जहां पर अब जिमबावे का स्कोर 30 से 2 विकट के नुकसान पे इन आशरियती नवर के बाद करंट रंडेट 8 आशरियत पांच 7 का चल लेगी यह गेंद और स्लिप के फिल्टर के बिल्कुल पास होते वह जाएगी थर्ड मैं की जानी बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए चौका मिलते हुए इस गेंद के उपर जहां इस गेंद को जो है वो कहलिजे के ड्राइब कर दिया है और गेंद जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए और चौकी के साथ चलता वह स्कोर हो जाएगा 32 विकट के नुकसान पे नहीं जी नहीं ऐसा कुछ भी नही किजे के आते ही जो है वो तेज़ खेलने की कोशिश शुरू कर दी है मदवीर ने जिन्होंने पिछने मैच के अंदर सतर रंस के एक लाजवा विनिंग्स खेली थी और अब अपने अवर के लिगें लेकर हाथ इस राओ फेक दवा फिट से तयार दौना शुरू क्या तेज इस वेंपार को क्रॉस के अगें का पैट्स फारा तब अगेंदा फिलिक कर दिया इसके इनको लेक्सार की जाने मिड्विकट की पॉजिशन पर फिल्ड रहेंगे माजूद करेंगे सिंगल और सिंगल के साथ बरता हुआ स्कोर हो जाएगा चौन्ति स्टीम जिंबावी का दो वेकट के नुकसान पे तीन आशर यह चार अबर का खेल जाब अब तक मुकमल होच का है हारी स्राउफ जो है वो दो वेकर्स को अपने नाम करते हुए अच्छी क्रिकट खेलते हुए जहारी स्राउफ विलियम्स की दोस्तों बात कर लेते हैं ग्यार अपर मौयूद है एक अच्छे प्लेयर ही और अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर हारी स्राउफ की तो अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे हारी स्राउफ वर्दा विकर्ट तयाव दोड़ना शुक्या तेज हुए अमपार को ग्रॉस का गेन के आउस्रंग के बार जाता हुआ शॉर्ट पीचे गेन डिफेंट कर दिया इस गेन को कावर और पॉइंट की जाने बार सिंगल लेते हुए यह दोनों के रहा सिंगल मिलेगी स्किन के उपर और सिंगल के चलते हुए अब स्कोर रहेगा पैंटिय स्टीम जिंबावे का दो विकर्ट के नुकसान पे तीन दिशमलव तीन अशर या पांच अवर का खेल अब तक मुकमल होच का है चाहीन आफ्रीदी को रस्ट दिया गया है उनको जान बूझ कर रह टीम से नहीं निकाला गया बलके उनको रस्ट दिया गया है और रस्ट देने का मकसद यही है कि अगले आने वाले दिनों के अंदर पी एसल के मैचस भी खेलेगी जाएंगे तो फिर उनको थोड़ा बहु एलर ने आज तीन रंज बनाए एचे बाबा ने आज पंदर रंज बनाए विलिम्स और मदवेरा स्ट्राइट पर मौझूद ही और इन दोनों प्रेयर्स को अच्छा खेलना होगा जहां पर अब फाहीम अश्रफ को बॉलिंग के लिए गया है फाहीम के पहली गेंद सिंगल के लिए जाएगी एगेंद और सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा इस मैच के अंदर अब 36 टीम जिंबाबी का थी दो वेकर के दुक्सान पर चार आज चार अबर्स का खेल जहाब इस मैच के अंदर अब तक मुकमल हो चुका है आजका हमारा जो सब्सक्राइबर्स का टार्गेट है दोस्तों वो हो एक 90,000 का इस वगत 90,906 सब्सक्राइबर्स बलके 926 सब्सक्राइबर्स होचके हैं बहुत बश्यू करें आप तमाम दोस्तों का वीडियो को लाइक और चाल्ट को सब्सक्राइब करने के लिए जहाँ पर अब 27 रहते वो टीम जिम्बाविका स्कोर दो विगट का नुक साम पे बॉलर रहेंगे तयार दोरना शुरू किया तेज हुए हम पार को क्रॉस क्या गेंद क्या वर्द विगट आते हुए उम्दा गेंद और बल्ले के आउटसाइड एच को मिस करते हुए गेंद 27 रहेगा टीम जिम्बाविका स्कोर दो विगट के नुक साम पे चार आशर या एक अवर का खेल मुकमल होचका है जहां पढ़ने के बाद इस गेंद को खेलना चाहते थी ये प्लेयर लेकिन रहेंगे नाकाम यूजिलैंड की सीरीज पाकिसान के साथ अगले महीने के 18 तार के याद रहे दोस्तों 27 तारीको जो है वह क्रिकेट सीरीज का अगाज हो रहा हुद एंग्लेंड बसे साफ फिका न्यूजिलैंड वर्सेच वेस्ट अंडिस आस्ट्रेलिया वर्सेज इंडिया और शासाथ लंकन प्रिएंए लिग का आगाज 27 तारीको रहा है यहां पर आ यार फाहीम अश्रफ अबर दविगेट अपनी बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे दौन अश्रू क्या तेज हुए अम पार को ग्रॉस का गेन क्या मिदल अफ ता बैट इस गेन को स्मैश कर दिया मिद आफ की जाने अब फिल्ट अफ रहींगे माजू उत करेंगे स्कीन क मदभी रखी तो उन्होंने छेर रंज बनाए हुए हैं आठ बलके चार गेनों का सामना कर रखा है अच्छी क्रिकट खेलते हुए दोनों प्लेयर जहां पर अपने मरके अगली गेन लेकर बॉलर जो हैं वो ठहरेंगे तयार सामना करेंगे स्कीन का सीन विलियम्स अगली ग करते हुए स्कूर रहेगा और तीस टीम जिम्बावे का दो विकट के तीम विकट के नुक्साम पर वा क्या बात है अंदर आती हुए गेन थी और इंसाइड आइज होने के बाद गेन जाकर ठक्राईगी विक्टोस यार इस तरह जिम्बावे के टीम एक और विकट कलोस करते हुए बड़ा दस का लगेगा टीम जिम्बावे को और विकट गिरने के साथ अब इसमाज कंदर सिचुएशन को चुछ है कि 38 रहते हो टीम जिम आवे के ब्यर रहर है तो उनको हम कैसे रोक सकते हैं या पर अब कह लिजैकि के लिसकर पर, ऐस का खेल जय है। साथ मुझोने वाली का मस्तलाम वेल्कम टो इस लाइफ्रीम और जितने दोस्ट जहां कई से माजूथ हैं वेल्कम एवरीवन टो इस लाइव स्ट्रीम जहां पर राज आई पेल का सेकेंड क्वालिफाइर मैच राम को खेला जाएगा और देखना होगा कि कौन से टीम वस मैच को विन करती है है यदराबाद या फिर दिली का फिरल ये तो वक्ती बेता बताएगा जहां पर अपने वर के लिगें लेकर बॉलर पहरेंगे तयार अलिगेंद अंदर आती हुई गेंद इसकीन को डिफेंट कर दिया है कवर और पॉंट की जानेब फिल्डर रहेंगे माजूद करेंगे इसकीन को फिल्ड एक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा आर्थीस पीम जिंबावे का तीन आपने विकेट के नुकसाम पे जहां अपने वर्केट लेकर बॉलर तया तो दोस्तों यहां पर तीन और पांच अवर्स का खेल मुकमल होचका है पांच अवर्स के बादर थीस रंस बना दिये हैं टीम जिमबावी ने और उन्होंने अपनी तीन विकेट का लोज कर दिया है अलेकम असलाम ताज मुहमद शेख भाई बदबश्यों के आपका वी साथ हने के लिए और जितने दोस्ते आगई से मौजूद हैं वल्कम वल्कम एवर्यों तो इस लाइश्वीम आई पेल का ये शाम वाला मैच कौन से टीम जीते गी और इस मैच को स्पेसिफिक अंदास स मैच के लिए आज देखना होगा कि उनकी जानिश से किस किसम की क्रिकट के लिए जाती है जहांपर अब अर्टीस रहेगा score 3-2-3-5-1 ऐक एवर के बाद और यहां पर वोल्ड होते होते बालबाल बचेंगी बोल्ड होते होते बालबाल बचेंगी ये प्लेयर और गेंडर हुनके बल्ले का इंसाइड आईज लेने के बाद जाएगी बंबरी लाइन के बाहर चौकिके लिए चौका मिलेगा इस गेंड के उपर जहां इस गेंड को करना चाहते थे बैट्समेंड कट लेकिन रहेंगे नाकाम और गेंड उनके बल्ले का इंसाइड है छूते हुए जाएगी विट्टो को बीट करते हुए बर्म ड्रील लाइन के बाहर चौकी के लिए और चौकी के साथ बरतावा स्कोर हो जाएगा और तीस टीम जिम्भावी का तीन मिकट के नुकसान पर पांच अशर यह एक अबर के बाद एक अच्छा मैक्च एक बड़िया मैक्च चलते हुए इन दोनों टीम्स के बीच और आपके ख्याल से कौन सी टीम जीतने वाली है इस मतले का आपने बता दिना है लाइफ चाट के अंदर जहां वहाव याज अपनी बॉलिंग के सब्सक्राइब को जारी रखेंगे वहाब की एगाण अपने के बाद हलुकी सी बाद की जानने लिगर अगे इस स्कीन को डिफर्ट कर दिया है कवर और प्वांट की जाने फ्यल्ट बॉलूद करेंगे इस जिल्टे को लिए और डॉट डिलिब्री के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैच के नरह 43 टीम जिंबावे का तीन बिगर के नुक्सान पे थेंक्स अलोट दोस्तों बहुत बश्यों कि आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को जावर सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर अच्छा मैच एक बड़िया मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के बीच और अब बयालिस रहेगा टीम जिंबावे का स्कोर तीन बिगर के पांच आशर ये दोवर का खेल बिल्के पांच आशर ये तीन अवर का खेल मुकमल होते हुए जहां अपने अवर के लिए गेन लेकर बॉलर जो है वो ठेहरेंगे तयार दोना शुरू किया तेज हुए अमपार को ग्रॉस का गेन किया गाइड कर दिया इस गेन को थर्ड मैन की जानिब गैप में है गेंद और सिंगल के लिए जाती हुए गेन सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा अब पिंडी क्रिगट स्टेडियम से यह मैच खिला जा रहा है इन दोनों टीम्स के बीच और बाब राजम ने पिछले मैच के अंदर एक अल्ला जवाब एक बेहतरी निनिक्स खेली थी और आज देखना होगा कि उनकी जानिब से किस किसम के क्रिगट खेली जाती है जहां पर एक इंट्रस्टिंग मैच होने की संभाब नाए है इन दोनों टीम्स के दर्म्यान और अब अपने वर के लिगें लेकर बॉलर तयार सीन विलियम्स आउट होच के मदब एर स्ट्राइक पर महजूद 11 रंस बना रखें और इस भीच ड्राइब किया एक्ट्रा कबर की जानि क्या ही लाजवाब शॉट खिला गया है लेकिन फिल्डर रहेंगे माजूद करेंगे इसके इनको फिल्ड एक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर हो जाएगा इस मैच के अंदर चावाल इस तीन विगेट के नुकसान यंगस प्लेयर बनी है ये जिम्बाविय की जानी से 50 स्कोर करने वाले विजले मेद अवीरे ने जिन हुने 20 साल और 64 दिनों की उमर में 50 को मुकमल किया ब्रेंडन टेलर ने 20 साल की उमर में 2007 में अस्ट्रेलिया के खिलाफ जो है वो 50 को मुकमल किया था जहां पर अपने कर दिया स्कें को कवर और पॉइंट की जाने अब सिंगल आते वे स्कें के उपर सिंगल के चलते वे स्कोर हो जाएगा इस मैच कंदर अरब 45 टीम जिंबावे का तीन वेगर के नुक्साम पे 6 अपर इसका खिलाफ तक मुकमल होचका है जहां पर एक बढ़िया मैच एक अच्छा मैच चलते हो इन दोनों टीम्स के दर्मियान और रब एहली जिए के ये मैच नुबर खेला जा रहा है इन दोनों टीम्स के दर्मियान बढ़ा कितना दूसराटी 20 मैच जो है वो इन दोनों टीम्स के दर्मियान जारी है जहां पर सीरीज का अगला मैच पर्सों को खेला जाएगा और उसी दिन IPL का मैच भी खेला जाएगा और आज शाम को जो मैच होगा गाईज वो वला किरिन टीम्स का होगा वो होगा दिल्ली कैपिटल लॉजर्व और सन्राइज अधरबाद के दिमाइन वो मैच खेला जाएगा जहां पर अब छे आवर्स के अंदर पें तालिस जन्स पना रखे टीम जिम्बाबे ने तीन विकट को लोज किया बॉलर रहींगे तयार पावर प्ले का सिल्सला ब्मुकबन होच का है जहां जिम्बाबे के टीम जो है वो गाईज इस मैच के इंदर अच्छा खेलते हुए लेकिन दून्थो ने तीन विकेट को लोज कर दिया है जहां इस सबर के लिगें लेकर बॉलर तयार आस्टों के बार जाता हो गेंद स्लाश कर दिया इस गेंद को कवर और पॉइंट की जानिब गाप में है गेंद और बाउंडरी लाइन के बाहर जाती हुए ये गेंद चौके के लिए इस प्लेयर जहां रोम बनाते हुए इस को स्मैश कर दिया कोई मोगा नहीं रहेगा किसी प्लेयर के बास के वोइस गेंद को रोके और गेंद जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर चौके के लिए और चौके के चलते हुए स्कोर हो जाएगा इस मैश के अंदर 45 टीम जिंबाभवे का तीन विकर के नुकसान पर ज स्कोर हो जाएगा 50 टीम जिंबाभवे का तीन विकर के नुकसान पर जाएगा अगर हम बात कर लेते हैं इस मैश के तो इस मैश के अंदर अब तक मुकमल होच का है वो टीम जिंबाभवे का स्कोर तीन विकर के नुकसान पर अपने अवर के लिगें लेकर बॉलर तयाब दौन अश्रू क्या तेल स्वे अंपार को क्रॉस का गेंड क्या फ्लिक कर दिया है इस गेंड को लेक सार के जाने सिंगल हाईगी सिंगल के साथ बरता हुए स्कोर हो हो जाएगा विकावन टीम जिंबाभवे का तीन विकर कि नुकसान पर छे आशार या ती नुमर के बाद कि सब्रिंकल ने नेचर हमार साथ मों जो जो बोल रहे हैं वरी इंट्रेस्टिंग कोमेंटरी यू गाइस आ वैरी मच स्कोप प्रेंड्शिप फ्रम इंडिया मुंबई बहुत शोक्रिया आपका भाई होसला अवदाई करने के लिए थैंक यू सो मच और इस किसम के कुमेंट्स पड़कर दिल खुश हो जाता है जहां पर आठ जो है वो कह लीजे के लाइक्स की जरू रहे थे वीडियो के उपर साड़े ग्यारा सुलाइक सोने में पैट्स पर आते वीगेंड यानिके शॉट्पिच गेंड को फ्रिक कर दिया लेक्सार के जानेब लेक्स रम पर आ रही थी एगेंड सिंगल आएगी सिंगल के साथ बरतावा स्कोर हो जाएगा अब बावन टीम जिंब अब अवाज और टीम में बलेजर के दरम्यान जो है मैस किला जाएगा कलको हम उस मैंच को कवर करेंगे कल भी हमने मैंस को कवर किया था विभी मेंच को नियुव गया रहते हुए वो टीम जिंबावे का स्कूर रहा है जक्सां पे जी एक्साहण में आपको टीम के बारे में बता दिता हूं बस दो गिने जो है वह वह वेट करिएगा और दो गिनों के बात जो है वह आपको दो टीम्स के प्लेंग 11 के बारे में बता दूँगा बस थोड़ा सब वेट कर लिजिए आप जहां पहले 20 match के अंदर सिकंदर राद रहेगा इसमेस के अरब तृपन टीम्यवड के रिकर करेंगा आपको बता लूँस थोड़ा सा वेड कर लेजिए आप तमाम दोस्त जहां पर आप दोनों टीम्यवड के रिंग जाएगी विगट के पर कहा आपने एक और डिलेवरी कि पुल करना चाहते थे इस गिन को लेकिन रहेंगे नाकाम और अगर हम बात कर लेते टीम जिंबाबे की पाकिस्तान की प्लेंग लेवन की तो पाकिस्तान की टीम के अंदर फखट जमान शामिल हैं जो के उपनिंग करें मॉहमर रिजवान जो है वो नमबर पांच पर टीम का हिस्तान रहने वाली हैं नमबर छे पर खुश्दिल शाह को टीम का हिस्ता बनाया गया है एंड रही बात यहां पर फष़िम अश्र리 की तो वो नमबर शात पर खिलेंगे नमबर आठ पर वहा ब्यास टीम का हिस्तान र रहेगी यहां पर प्लेइंग लेवन टीम पाक्सान की जहां पर अब इसमान कादिर को बॉलिंग करवाने के लिए लाया गया है अब्दल कादिर की बेटी इसमान कादिर जो है वो कह लीजे के बैटिंग करने बॉलिंग करवाने के लिए आएंगे पहली गेंद और हाफ रॉ एक और खुबसूरत चक्का लगाते हुए प्लेयर और चक्के के साथ बरता हुआ स्कूर हो जाएगा तरी पंटीन बलके उन्सट हो जाएगा स्कूर तीन मिकट के नुकसान पर साथ आशर यह एक अबर के बाद और कोई किसी बंदे ने किसी बंदे ने जो है वो यहां पर इस नहीं चीज़ को अप्रिशेट ही नहीं किया यह जो मैंने यह जो मैंने अनिमेशन वगारा लगाई हुई है इसको किसी बंदे ने अप्रिशेट ही नहीं किया कर लीजे बात ठीक हो गया ठीक हो गया जी तो दोस्तों यहां पर 59 रहते ह सब्सक्राइब इसमान कादिर ने दो मैच जाज उनका दूसरा मैच है एक विगट कुन होने अपने नाम के अंदर आते हुए गें बहुत बढ़ी अपील बहुत बढ़ी अपील और नौटाओट का इशारा दिया जाएगा अंपार की जानेब से वाव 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 नौटाओट का इशारा जो है वो दिया जाएगा अंपार की जानेब से गुद वर गाईज यू गाईज शुड इन इन्वाइट सम्वन फ्रॉम इंडिया को कोमेंटरी एंड डिसकेशन विज you to make a show more interesting जी जी बिल्कुल मुहम्मद मुख्तार मुख्तियार भाई अभी तक जो है मों इतने ज्यादा resources नहीं है हमारे पास जब मैं अपना studio इंशाला रिबिट कर लूँगा तो उसके बाद इंशाला हम इन तमाम चीजों को जरूर से ट्राय करेंगे जहां अगली गेन को डिफेंट कर दिया है कवर और पॉइंट की जाने फिल्ट रहेंगे माज़ोद और इस गेन को किया है फिल्ड एक और डाट डिलेवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैच के अंदर बला कितना तरीपन बल्के 59 रहते हैं वह स्कोर तीन विकट के निकसान पर रिवियो का सोच रही थी टीम पाकिस्तान लेकिन रिवियो जो है वो ना लेने का फैसला किया गया जहां अले गेन को फिर से स्लॉक स्वीप करना चाहते थे और बोल्ड होते वोते बाल-बाल बाल बचेंगी अन्दर आती हुए गेन थी और बल्ले के बिल्कुल इंसाइड एच को लेकर टकराई अगेन पैट से नौट आउट का इशारा दिया जाएगा अंपार की जान से गुगली गेन थी उस्मान कादिर की गेन और रिवियो अगर टीम पाकिस्तान ले लेती गाई इस तो फिर पाकिस्तान की टीम विकट कर लेती लेकिन रिवियो जो है वो टीम पाकिस्तान की जान से नहीं लिया ग ड्रीम चेजर बोलते हुए है कि यू आर लायर आपने बोला कि मैच लाइब दिखाऊंगा तो भाई मेरे ये यूट्यूब है मेरे बालिद साप का घर नहीं है कि यहाँ पर मैं लाइब मैच दिखा दूँ अरे भाई ये यूट्यूब है और यूट्यूब के उपर आपका बता दो कि हम लिए दिखाचे यूट्यूब के ऊपर अगर आप हम लाइफ दिखाएंगे तो फिर याकिनी तोर पर हमारी वीडियो को हटा दिया जाए घा का प्यिराइट श्रायक लगा कर तो इसलिए हम जो है वो वीडियो को लाइक लाइब जो नहीं दिखा सकते यूट वाइड बॉल गए जाएगा पार की जान से वाइड बॉल का जो है वो इशारा दिया जाएगा आपके जान से और अब 60 रहेगा टीम जिंबावे गा स्कूर 30 मिक neutrality पैंड पैर्ट Sl collegiate a बढ़िया मैच्ट के विए टीम जिंबावे और पाइस्टान की टीम जो है वो विकर्स के तलाश में जिंबावे कि पाकिसान की जो है वो जिम्वावे की टीम में की पाकिसान की टीम को side और्हें को लायक और चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं बछ appliance को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए drive करते हैं विस्ट यकीनी चौक को रोका था एक अच्छा वर चलते हुए बेहतरी नवर चलते हुए जहां पर अब साट रहेगा टीम में जिम्बाब्बे का स्कोर तीन मिकट के लिए उकसान पर अपने अवर के लिए गिन लेकर बॉलर जोना वो रहेंगे तयार अजी उमेर बिलाल भाई IPL के मैंचेस के अंदर भी कमेंटरी करेंगे सीबेचे स्केन को स्मैश कर दिया है एक्स्ट्रा कवर की जानिब एक्स्ट्रा ब्यूटिफुल शोट और गेन जाएगी बांबरी लाइन के बाहर एक और खुबसूरत चौका वाह क्या बात है दिल खुश करते हो यहाँ पर जिम्बावे के यह प्लेयर जीन का नाम है सेकंदर रधाबट इसकेन को ड्राइव कर दिया और गेन जाएगी बांबरी लाइन के बाद चौकी के लिए और चौकी के चलते हूँ स्कोर हो जाएगा इस मैश के अंदर साथ टीम जिम्बावे का तीन विकर के नुकसाम पे बलके चौन सट होते हो इसकोर रधी मेगर के नुकसाम पे आठ अच शरीय दोबर के बाद स्मैश कर दिया थे इस गेन को और इस गेन के उपर चौका मिलेगा और चौके के चलते हूँ स्कोर हो अपने अवर के लिगेल लेकर वहाब रहा सता यार दोना शुक्या थेज हुए अम पार को ग्रॉस का अगेन क्या कवर और पॉइंट के जाने भी स्किन को गाइड कर दिया है फिल्टर रहेंगे माजूद करेंगे स्किन को फ्योडे का डॉट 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 और डॉट डॉट बल्के सिंगल और सिंगल के चलते वह स्कूर हो जाएगा चाओं सर तीन वेगर के लिग्सान पर वासे पूरा कर उगे मैच या फिर हाफ तो आपको बता दूँ के मैच के उपर डिपैंड करता है मेरा तो इरादा है कि पूरा कवर करें हम इस मैच को लेक स्कोर कार चलता रहेगा लेकिन मैस को फूरा कवर करेंगे या नहीं यह तो वक्ती बेटा बताएगा जहां पर अब पैंसर रहते वोटीम जंबावे का स्कोर तीन विकर के नुकितान पे आठ शरीयत चार अबर का खेलब तक मुकमल होज का है सिकंदर रदा बट जो है वह मैं अच मेरे हिसाब से जम शेदिक बाद भाई हमार साथ मोजी नहीं बहुत दो शुक्रिया आपका प्याट्स पर आदेवी गेंद फ्लिक कर दिया सके इनको लक्सार के जानिब फिल्डप रहेंगे माज़ो देक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए मुहमद अरीब भाई आप क्या पूछ रही है मुझे दुबारा से पूछ लीजेगा मैं आपका कुमेंट नहीं बढ़ सका किस से बात की है वासी बाई कौन सी बात भाई पैंसर रहते वो टीम जिंबावे का स्कोर तीन विकेट के नुक्सान पे साधे तीन से लेकर पांच बजे तक मेरे हिसाब से पहली इनिंग्स का खेल चलेगा और सवा पांच बजे जो है वो सेकेंड इनिंग्स का आगास हो जाएगा कि अधिन को ड्राइब करना चाहते थे बैस्मान एक्स्वा कबर की जाने लेकर रहेंगे ना काम एक और डाट डिलिवरी सवा पांच बजे दूसरे इनिंग्स का आगास होगा और वो इनिंग्स चलेगी लगबग साथ बजे तक इंडिया हर्याना से गंगन भाई महजूद हैं बहुत बश्यों के आपका के हाले त्वाडा गंगन भाई जहां पर अब 65 रहते हैं वो टीम जिंबाबेगा स्कूर तीन बिकेट के नुक्सान पे आठाश रिया पांच अबर्स के बाद एक बड़िया मैच एक अच्छा आप मेरा साथ नहीं दे सकते हैं फॉर्चुनेटली हाँ अगर आप पाकिस्दान से होते तो यकिनी तोर पर ऐसा हो सकता था बरहल 65 रहते वो टीम जिंबाबेगा स्कूर तीन बिकेट के नुक्सान पे जहांपर अब उस्मान कादिर की अगेंड अपनी विकेट से बाहर निकलते हो इसकेन को केल दिया है सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा इस मैच के अंदर अब पैंसर टीम जिंबाबेगा तीन बिकेट के नुक्सान पे और आपको बता दूगा इस के यहां पर अब हमारे इस चैनल के उपर एकान में हजार सब्सक्राइबर्स होने में 47 की मजीश जरूरत है आप तमाम दोस्तों भी वीडियो का लाइक और चानल को सब्सक्राइब कर सकती हैं इस वीडियो के निचे आपको लाइक और सब्सक्राइब कर लेगा और इसी बीच बोल्ड कर दिया है बोल्ड कर दिया है उस्मान कादर ने गुगली गें थी और गुगली गें सबसे बहत इसले में दावीर ने किस गेनों के उबर 24 रूंज बनाए हुए हैं आउट होकर ये पविलियन की तरफ वापर जाते हो प्लेयर नौ आशर ये कबर का खेल मुकमन होचका है 65 रहेगा टीम जिंबाबवे का स्कोर चार विकर्ट के नुकसान प्यार इसी अंदास अगर जिंबा अब बहुत ही मुश्किल रहेगा जहां पर अब पहली निंगिस का खेल चलते हों इन दो नो टिम पर करते हैं को दस दो जारा सारे दोस्त में नो 65 रहते वो टीम जिंबावे का स्कोर चार विकट के नुक साम पे 9 शर याद ओवर का खेल अब तक मुकमल हो चुका है बढ़िया गेन बादी करवाते हुए पाकसान की ये प्लेयर उस्मान कादिर गुगली उनकी गेन थी और गुगली गेन के उपर विकट का अपने नाम किया अगली गेन लेकर बॉल अफिर से आगे इनका स्कीन को स्माश कर दिया लॉंग ओफ की जाने बार सिंगल आते वे स्कीन के उपर सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा पैंसर टीम जिम्बाविका चार विकर्ट के नुकसाम पी पैंसर रहते वे स्कोर चार विकर्ट के नुकसाम पी नौँ आशर याद ओवर के बाद और अब रियान बर्ल जो है वो बैटिंग करने के लिए आए हुए है देखना होगा कि इन की जानिव से किस किसम की जो है वो की जाएगी जहां पर रब स्कोर रहेगा चार विकर्ट के नुकसाम पी नौँ आशर या तीन ओवर के बाद लेक ब्रेक गेंड जो है वो इतनी ज्यादा इनकी स्विंग नहीं होती लेकिन जो गुगली गेंड होती है वो परफेक्ट रहती है उस्मान कादिर के और गुग यहांगा यहांग स्विप्ग रिव्यू का सोच रही है ऑर आखरी लम्हे की ओपर रिव्यू लिया गया है टीम जंबावे की जान से और अब देखना होगा के वेके जो है वो मिलती है टीम पाकिस्तान को या फ्ट नहीं अंदर आते हुए गेंड जहांगा है वह जाकर टक लेकिन रहे नाकाम और गेंड जो है वो अंदर आती वीकेंड थी पिचिंग और समके बाहर कर रही थी ये गेंड लेकिन आपको बता दूँ कि यहाँ पर अपील हुई है देखना होगा प्लेयर आउट है यह नहीं मुझे ऐसा अलग रहा है कि आउट हो जाएंगी यह लेकिन अंपाइर कॉल रह सकती है या फिर सबसे बहतरीन अंपाइर जो है वो सबसे ज्यादा मैचेश के अंदर जिन्तोंने अंपाइरिंग कर रही है वो इस वक्त अंपाइरिंग के फ्राइज सरंजाम दे रही है थर्ड अंपाइर अलीम डार हैं दोस्त और इस वकत आसन रजा इन्होंने 50 मैचेस के अंदर जो है वो कह लीजे के बैटिंग कर रखी है वो अब अपनी अंपारिंग के फ्राइज सर अन्जाम देते हुए इस मैच के अंदर बरहल विकेट कलोज किया है इंसाइड आज को चक किया जा रहा है और अब देखना होगा कि ये गेंदा इसको बार-बार चक्किया जा रहा है और अब देखना होगा कि ये प्लेयर इंसाइड एज हुए है या फिर नहीं जहां पर अब च्यासर रहते हैं वो टीम जिंबावे का स्कोर पांट विकर के नुकसाम पर और आपको मैं जॉइन कर लूँगा दस तारिख को दो बज़े दो पहर के बक्त आकस्टन और जिंबावे के 30-20 मैस के लिए जहां पर अब इंसाइड एज को चक्किया जा रहा है कि गेंद बल्ले के अंदरूनी किनार से टक्राई है या नहीं तो दोस्तो आपको बता दूँ के इंसाइड एज ये गेंद बिल्कुल नहीं हुई है और ग बाभवे के टीम एक बडा नुक्सांट जील सकती है जिए बिल्क लगाए है ही है जाल बिल्कुल गाइज बिल्कुल लेहे से शहें Gewnau PGI ऐ गदरूने क्माल करुषान क्वे सीएंद या है और यक और विकट करुष से पांच अवर्स के दिए गया हैं मीबाय की तरह कि इन विकट को लोज कर दिया है टीम जिंबावे ने 66 होते हुए टीम जिंबावे का स्कोर 5 विकट के नुकसाम पे हावाई सफर 6 के लिए नहीं हारी लल सर गेन जाकर टक्राई पैर से और इस तरह हम विकट को लोज करते हुए टीम जिंबावे स्कोर रहेगा च्यासा टीम जिंबावे का पांच विकर्ट के नुकसाम ते नौ आशरीय चारवर के बाद यहां पर करेंटर रंडियर की बात कर लिए तो वो च्याशरीय आट दो का है गाईज और वह इसले मदवीर ने 24 रंज वना रखे 22 गिनों के उपर तीन चौके और एक चक्का लगाया गया आउट होकर पाविनियन के तरफ वापस गए ही एगें प्लेयर और रियान वर्द जो है वो बाटिंग करने के लिए आएंगे और आब जिंबावे के टीम अपनी पांच में विकर्ट करते हुए जिंबावे के टीम आपके ख्याल से इस मैच के अंदर कितने रंज क्या स्ट्रीम खत्म कर रहे हो वासे गया हुआ कि आरी लल सर क्या हुआ आरे भाई लेजिंग गेमर्ज क्या हुआ चाहाट सब्स जिंबावे का स्ट्रीम को आइधिंक रिफ्रेश कर सकते है क्योंकि जो दोस्त रिफ्रेश्ट नहीं कियो है न वो कह लिजे कि उनको थोड़ी पीछे चल रही है उनके पास जी लाइश्रीम बरहल अब 6-6-6-7 वो इसकोर पांथ विगर की नुकसान पे या पर क्या हिए ऑटन चिकंबुला का अगला मैच होगा वो लास मैच होगा ओर देखना होगा कि इस किसमदी जो है वो गाटन रहती है ट्राइटू स्ट्रें न्यूटरल एक्सेंट अरे भाई क्यों सा एक्सेंट यार मेरा ना बोलने का अंदाध ही लगबग ऐसा बना हुआ है तो माजरत इस चीज के लिए मैंने नोट के आज एक और दोस्त को जो है वो खराब लग रहा था ये मेरा एक्सेंट लेकिन माजरत इस चीज के लिए जहां पर अब जिंबाबे के टीम जो हम अपनी पांच वीगर कलोज करते हुए अंदर आते हुए गेंद और गेंद टकराएगी पैट से और पैट से करा आपको इस मैंच के अंदर वारस जोइन करेंगे और दो बजे मैं इंशाला आपके साथ लाइब जुड़ जाँगा उस दिन कि दस सवर्स के बाद चार्श सर रहेगा स्कोर आंच वीगर के नुक्साम पिप कि दस सवर्स के बाद और आपको बता दूं के मलिक मुझमिल भाई बोलते हुए एक दो अवर के लिए दिखा दो तो सौरी भाई यह यूटीब है यूटीब के उपर हम लाइब नहीं दिखाएंगे म्यूजिक नाम क्या है कौन सा म्यूजिक भाई म्यूजिक भी चल रहा है क्या कोई वीडियो के पीछे बौदर रहेंगे तया आप दौन अशुक्या तेस हुए हम पार्क फ्रॉस का गेन क्या ड्राइब कर दिया इसके इनको कवर और प्वांट की जानेब अब 10 शॉट लगते हुए सिंगल आएगी इसके इनके उपरा और सिंगल के साथ बरता वास्कोर हो जाएगा अब सरसर टीम जिंबावे का पांच विकर्ट के नुक्सान पि गगन गुलाटी आपको बतानूं कि मैं जरूर पंजाबी में ट्राइ करूं कमेंटरी लेकिन इससे बीच अब स्कोर रहेगा अर्षा टीम जिंबावे का पांच विकर्ट के नुक्सान पि 10-12 का खेल अब तक मुकबल हो चुका है एक बढ़िया मैच अच्छा मैच चलते हो इन दोनों टीम्स के बेच आपके हैल से कौन से टी में इस मैच को विन करेगी इसमतलिक आप बता सकते हैं जहां अब आखरी कुछ वर्स का खेल होना बाकी है लाइक है 10-12 का खेल होच का 68 से जिंबावी का स्कोर अई लिगेन महमद अस्नान की गिन को फ्लिक कर दिया लेक्स आट की जानिब गैप में है गिन सिंगल आईगे स्किन के बराडर सिंगल के जलते वे स्कोर रहेगा उना तर्टीम जिंबावी का पांच वेकर के नुक्सान पे दस आशर या ती नमर का खेलब तक मुकमल होच का है जहां बुर्ड ने तीन रंज बना रखे चेकं बुरा ने एक रन मनाया हुआ है महममद अ स्थान के चलते हुए कोई भी वेकट का उपने नाहीं क्या तो भाई मेरे यहां पर मुझे वकमल त्यारी करनी चाहिए यह संल में यार यह यहार मुश्किल रहेगा मेरे हिसलाब से फिस्सेट करना करना तो वैसे चाहिए लेकिन मुझे नहीं लगता कि हम facecam कर पाएंगे बरहल अब 79 रहते हैं वे स्कोर बिना 5 विगट के नुकसाम प्याग लिकिन को फिल करना चाहते थे बैटसनल एक साथ की जान लेकिन रहेंगे नाकाम और गेंद उनके बल्ले का आउटसाइड आइज मिस करते हो जाएगी विगट के पर के आथ में और इस तरह एक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा उना तर टीम जिंबावे का पांच वेगट के नुकस्तान पे दस अशरीय तीन अवर के बाद जहां अपने अवर के चौती गेंद लेकर मुहमद हस्नान एक दबाप फिर से आगे इनका शौट पीचे गेंद कट करना चाते थे इस गेंद को बैटसमें लेकर रहेंगे नाकाम एक और डॉट डिलिवरी एर फेस कैम करने का मकसद यानि के वियर नुकसान यह होता है कि व्यूज़ फिर उस हिसाफ़ से नहीं आते जब दो बंदी होंगे न हम तो इंशालाँ ज़रूर मैं आपके साथ फेस कैम को ट्राइ करूँगा यहरी एक बंदा जो है उना वो फेस कैम को इतने चंदा से नहीं कर पाता 79 चलते हुए टीम जिंबावे का स्कोर 5 विगट के नुकसान पी दस अशर यह पांच अवर के बाद यहां अपने अवर के लिगए लेकर बॉलर तयार महमद असने अंदार्ना शुक्या तेस हुए आम पाक को ग्रॉस का गिन क्या विगट विगट आता वो गिन दिसकिन को फ्लिक कर दिया है लकसार की जाने बार रहा सिंगल जो है वो लेनेगे यह दोनों प्लेयर और सिंगल की चलते हुए स्कोर हो जाएगा सत्तर पांच विगट के नुकसान पे थैंक यू सो मच हारी लाल सर बहुत बशुक्या आपका अफ्ला अभजाई करने के लिए और बताने के लिए के स्कोर कार्ड जो है वो बिल्कुल ठीक काम कर रहा है सत्तर होते हुए टीम जिमबावे का स्कोर पांच विगट के नुकसान पे दो किस ने किया और तो आपको बतानों के उस्मान कादिर ने जो है वो दो विगट को अपने नाम किया और उस्मान कादिर की गेन जो है वो स्विंग हो रही है और स्विंग होती हुए गेन को खेलने में काफी ज़्यदा दिश्वारी आ रही है टीम जिमबावे को जहां प आपको मुझे आना चाहिए नामेट गरम कर सकता हूँ नामेट ठंडी कर सकता हूँ तो कि इस वगद मेरे पास चाहिए अवैलिबल ही नहीं है तो दोस्तों सतर रहते वह टीम जिमबावे का स्कोर पांच वेकर के नुकसान पर कर दिया है कवर और पॉइंट के जाने अब एक और डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते वह इसको हो जाएगा यहां पर अब बहुत टीम जिमबावे का पांच वेकर के नुकसान पर जा जा मिस डबले एक बंदे को बिला के ला अगर तुम अगर आप उनको बला के ले आए तो मैं मान जाओंगा के आप में बिलकुल कुछ न कुछ बात है आपके अंदर आपकी कोई न कोई बात बंदा जो हो मानता है इसे बेचे स्किन को हवा में खेल दिया है मिट विकट के जाने बेकरन ना आएगा स्किन के अपर अरूर सिंगल के साथ जो है वो बरता होँ स्कूर हो जाएगा अब बहुत्त टीम जिंबावी का प्रांच विकट तीम सांपे ग्यारा शार यातीन अवर के बाद ऐसार रेडी ने हमें ज्वाइन करका है और अब भी भी स्कूर जो है वो दोस्तों बहुत रहते वो टीम जिंबावी का इस नॉट बैल टूडे आइम आलसो नॉट वेल लेकिन चलिए कोई बात नहीं हम क्या कहेंगे किसी को लेकिन आपको बता दूँ के आइम नॉट आल्सों सो वेल यह तो दोस्तों यहां परते हत्तर रहते हैं बसको पांट विकट के नुक्सान पे लेकिन काम जो होता है वो आप अगर अच्छी नहीं है तो फिर भी आप यहां पर मौझूद है तो यह अच्छी चीज़ है बॉलर तयार विकर्ट विकर्ट आथा आथा वागें देश्किन को डिफेंट कर दिया है कवर और पॉन्ट की जाने वेकार डॉट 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 डिलिवरी के चलते करने के लिए जहां पर एक बहतरीन मैच अच्छा मैच चलते हूं दोनों टीम्स के बीच अपने अवर के लिगें लेकर बॉलर तयार अंदर आते विकेंड बड़ी अपील हुई है यहां पर LBW के लेकिन अमपार का इशारा के बैस्मन रहेंगे नॉट आउट एक्सिलन्ट वोईस अरसल जी जी बदबर शुक्रिया आपका हरी लल सर यतनी भी एक्सिलन्ट नहीं है लेकिन यह है कि आज गुजारा मुजारा ही हो रहा है क्योंकि गले से आवाज इतनी ज्यादा नहीं निकल रही मेरे हिसाब से जब चाय पी जाएगी तो आवाज निक OPN Cricket is with us मेरे भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपका साथ आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका साथ आने के लिए जहां पर रव इंसाइड आज को चक्किया जा रहा है और अब देखना होगा कि बैट्समें इंसाइड आज रहती है या नहीं बले कि इंसाइड को I think मिस किया है इसके ने बरहल अब देखना होगा कि आउट रहते हैं ये प्लेयर या फिर नहीं ओपिन क्रिकेट हमारे एक और खुबसूरत और प्यारे से भाई हैं जो के यूट्यूब के उपर लाइस्ट्रीम करते हैं क्रिकेट के गेम प्लेज की तो आप इनके चैनल क वो भी अगर चाहें तो जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं अधरक वाली चाहें यहां पर अब रिवी लिया गया है और रूबी वो जो है दोस्तों देखना होगा कि कॉन से टीम इस रिवीव के अंदर काम्याब रहती अंदर आती हुए गें थी और अगर ये गेंड इंसाड जो है वो कह लिए के नहीं होते तो फिर ये गेंड जाकर टकराएगी उनके पैड से और पैड से टकराने के बाद करीबी मामला हो सकता है ये आसन रजा बरहल अंपार है और अब देखना होगा कि उनके जान से क्या फासला दिया जाता है देर से आता है वसी एहमद भाई क् सकते हैं मैं इतना हाई रैंक नहीं है तो इस वज़े से अँसा होता है बरहल कोई बात मेत ना तो चलता है या靡ना तो चलता ही म कहली है वह है वो थर्ड अंपार है और अब अलीम डार जो है वो यकिनी तोर भर इस चीज़ को चक करेंगे के आउट है यह प्लेड या नहीं और इनल डेसी इन इस नोट आउट पिचिंग इंसाइड पिचिंग आउट साइड आफ इंपाक्ट इन लाइन यहां पर नोट आउट का इसा इसां पे 12 आवर्स का के अब तक कबन होच का है अंदर आती हुई गेन थी जाकर ये गेंट क्राइपाड से और विगड गिर सकती थी लेकिन इस गेंन विट्टो को मिस्किया और विट्टो को मिस्करते हुए गेंड जो है वो जाकर ट्राइपार से और वश पाक्सतान एक कर दिया है टीम जिंबावे ने टेलर तीम पर मुझूद है आट के इनुका बलके 6 गिनों का सामना किया ची बाबा ने पंदरा रंस बना रखे 9 गिनों के उपर ओपियन क्रिकेट अगर आप मेरे साथ मुझूद है तो बताएगा कि माइक इस बैटर रूनौट माइक की क्वाल्टी कैसी है मैंने फाइनली जो है वो उस माइक को फिर कुनेक्ट टर लिया था आस्टरं के बाट जाता वगें इसकिन को बाकवर परते हुए स्मैश कर दिया है कवर और पॉइंट की जानेब फिल्डर हो ही माजूद करेंगी स्किन को फ प्रिकेट खेली जाती है जहां पर अब चोहत्तर रहेगा स्कूर रपांच वेकट के नुकसान पर बाराज शर्य एक अवर के बाद अपने वर की दूसरी लेकर बादर तयार दोन शुरू क्या थेज़ हुए अंपार को ग्रॉस का अगें क्या पार्स पर आताव अगेंद प्रिक कर लिया है इसकेट को लेक्सार के जाने बैकवर्ट स्कूर लेकर के रीजन में जाएगी अगेंद सिंगल आएगी सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा आप 75 वेकट के नुकसान पर अमान सिंग भाई आज आपकी नहीं चलने वाली आज हमारे साथ मवजूद है एक कुमेंटेटर हूं और कुमेंटेटर होने के नाते जो है वो मैं किसी भी बंदे का एज इंडिविजवल जो है वो इतना ज़्याद जवाब नहीं दे पाता तो दाट्स वाई पीएसल होगी इसके बाद 14 तारीख को और अब पीजत तर रहते हैं विसको टीम जिमभावे का पांट विगर किनक्सांति अग्लिगेंद को डिफांट कर दिया है कवर और फॉयंट की जहांने फूर्टर रहींगे माजूद करेंगे स्केंट को फिल्डेका डाड डिलिवरिया और वीडियो के ऊपर बारास लाइक्स होने वाली है और रहास लाइक्स नोने में अब जो ह स्रीम हावर यू आइम अपसलूटली फाइन वाट अब आफ यू ब्रो यहां पर रब अच्छी क्रिकट खेलते हुए दोनों टीम्ज अपने वर के लिगें लेकर बालर जो है वो रहेंगे तैयार दोरना शूरू किया थेज हुए अम पार को ग्रास के अगें क्या सुन के सिंगल ही बनेगे और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा पी 75 विगर के नुक्सान भी चीकम बूरा का जो है वो दोस्तों कहां पर आखरी मैच चलेगा क्या इरादा दिखाऊं में अपना दिखाए भई आज आपको पता चल जाएगा कि क्या सिचुशन रहेगी आपकी अरे भई अभी तो हमारी साहरा खान नहीं है अगर साहरा खान रही तो फिर आपकी क्या बनेगा मुझे ये समय नहीं है और इसी बीच 12 से दोस्तों में वीडियो को जाकून जहाँ अगली गेन को ड्राइब कर दिया है कवर और पॉइंट की जानेब सिंगल लेंगी ये दोनों पे और सिंगल के चलते हुए स्कोर रहेगा सटतर टीम जिंबावे का पांच ओवेकर के नुकसान पे बार आशार या पांच अवर के बाद यहां बुरल छे पर और अगला मैं जहें वो हमें दस तारीक को होते हुए दिखाए देगा आशान के बाद जाते हुए इनको ड्राइब कर दिया है कवर और पॉइंट की जानेब एक और उंदा शॉर्ट सिंगल लेना चाहेंगे ये दोनों प्लेयर और सिंगल के चलते हुए स्कोर रह जाएग अच्छी क्रिकट जहाँ चलते हुए यहां पर पाकिस्तान की जानिब से जहां उन्हें जिंबावी की पांच वेकर्स को गिरा दिया है और अगर हम बात कर लेते हैं गाइस डरना बनता भी है तुमारा बिल्कुल ठीक बदा यी तो दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं टीम पाकिस्तान की फेल इंगलैंवेँकित पाकिस्तान की रिम के अंदर फक्त जमान फक्र जमान के बाद बाबर आजम हैर अली मोहमद हाफीज मोहमद घुख सव defence यह में अगर हम बात कर लेती हैं बॉलर के तो बॉलिंग में में भी तबदीली की जाए लेकिन अब देखना होगा कि क्या तबदीली की जाती है बॉलिंग की अंदर मौहमद अरीब इस विदास वेलकम तो इस लाइश्वीम करंट रंडीट के साथ खेलते हैं वह जिंबावे के टीम जो रंस बनाएगी उनके तादाद 120 हो जाएगी और अब उस्मान कादिर को थोड़ी से इंजरी आई है दोस्तों और उनकी इंजरी को जो है वो ठीक करने की क हो सकते हैं लेकिन वलत लैंग्विज और गाली देने वाला बंदा जो है वह यहां पर नहीं टिक पाता यह तो दोस्तों यहां पर अब सिच्वेशन कुछ नहीं रहेगी कि 78 रहते वो टीम जिंबावे का स्कॉर पांच विकट के नुकसान भी म्यूजिलैंड के सीरीज कब होगी तो 18 तारीक से नुजिलैंड और पाकस्तान की सीरीज होगी और प्लेयर का जो गुटना है वो थोड़ा सा इंजर होते हुए 78 रहते वो टीम जिंबावे का स्कॉर पांच विकट के नुकसाम पे चार सो के उपर दोस्त जो हैं हमार साथ मोजिदे हैं वलकम टुदिस लाइश्ट्रीम दो के अवान भाई क्या हाल चाल है आपका अच्छा लगा कि आपने भी गलत लेंग्विज का इस्तावाल किया और दुबारा से अगर आप करते हैं तो फिर आपका यहां पर कोई काम नहीं ठीकेगा तो दोस्तो यहां पर उस्मान कादिर ने अच्छी बॉलिंग करवाई हैं 49% गिने उन्होंने जो के लैक्स्पिन करवाई हैं गुगली गेने उन्होंने 33% करवाई हैं और रही बात फ्लिपर की तो फ्लिपर उन्होंने 28% करवाई हैं और गुगली गेनों के उपर उनको का अफिज्दा काम याभी विली हुई है उस्मान कादेर ने 11 देते हुए दो विकर्ट को अपने नाम का रखा जहां उस्मान कादेर अपने अब के लिगेंग लेकर तयार लेक्स पिन होते हुए अगेंड इस गेंड को जो है वो खेल दिया है लेक्सार के जाने उसिंगल कि आई थिंक वो मैंच हमें लाइब देखने को नहीं मिलेगे यूट्यूब के उपर 89 रहते हुए स्कोर 5 विकर्ट के नुक्साम ते 13 शरी एक अबर के बाद अपने वरके लिगेंड व पैट्स पर आती हुए इंको फ्लिक कर दिया है लेक्सार के जानेब उस्तमान का दिर दौरते हुए जाएंगी गेंड के पीछे करेंगी इस गेंड को फ्रिल्ट सिंगल आईगी इस गेंड के पर और सिंगल के साथ बरतावा स्कोर हो जाएगा अब अस्टी टीम जिंबावे का पांच वेकट के लिए उकसान पे 18 नमंबर से न्यूजेलैंड वाली सीरिस का आगाज होगा हांजी अफदाल इजास भाई 18 नमंबर को पहला T20 मैच जो है वो बलके December को खिला जाएगा नमंबर को नहीं भाई मेले इजास December को खिला जाएगा प्यसल के चार मैचिस होने और वो 14, 15 और 17 तारीक को होने हैं और फिर 10 दिन के बार एक है ब्रेक है लेकिन मेरा इरादा है कि ब्रेक में इतनी ज़्यादा नालूँ विमिन्स बिग बैस लीग हो रहे है तो इसको हम करें इसी बीच स्ट्रेट हिट क्या है इस गेन को उंदा शॉट लगा है अल्टन चिकंबूरा के बले से और गेन जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चक्ये के लिए अमपायर को अपने हाथों को फिजा में बलंड करना होगा और गेन को बेज दिया है अल्टन चिकंबूरा ने चक्के के लिए 22 नाइन के बाहर रहा है तब भाही किसम की शॉट खेलेगी है अल्टन चिकंबूरा की जाम से गूगली गेन थी और थोड़ी शॉट पिज ये गेन थी और इस गेन का बरपूर फायदा उठाया और चक्का लगाते हुए अल्टन चिकंबूरा 28 नममबर को मेरी बर्तरी है जी जी बहुत अच्छी बात है और 28 तारीख को हम लाइव होंगे अल्टन पैट्स पर आते हुए गेन को फ्लिक कर दिया आपको एक चीज और बता दूँ के लंकन प्रीमिर लीग का आगाज हो रहा है दोस्तों और उस लीग के अंदर भी हम कमेंटरी करते हुए आपको दिखाई देंगे लंकन प्रीमिर लीग के अंदर जहां पर 27 तारीख से लेकर आइ थिंक 17 तारीख तक वो मैचेस के ले जाएंगे और 18 तारीख को पाकिस्तान और न्यूजिलैंड के सीरिस का आगाज होगा तो 27 तारीख से लेकर लगातार हम जो है वो लाइव आएंगे 18 तारीख तक कर दिगेंद अंदर आते हुए गेंद इसके इनको फ्लिक करना चाहते थे लेक्साइट के जान लेकर रहेंगे ना काम एक और डिलिब्रे आडवांस में आपको जो है वो क्या लीजे के मुबारिक बाद वर्थ रे की जहां पर अब नभी रहेगा टीम जिंबावेगा स्कोर पांच वेकर के लिए नुक्साम पे 13 चींबावेगा पर करेंगे बैसमेन को स्ट्रंप आऊट जिंबाभवे की यहां विडियो को लाइक करते हो एचांल चैनल का सब्स्राइब करते हुए बद्बशों कि आपका अदित्ये ने हमें जवाइन का रखा बदबशों के आपका भी साथ आने के लिए आपको बता दू कि जिंबावे के टीम ने को और विकेट को जो है वो लूज कर दिया है सरफरास को नहीं खिला गया सरफरास को मेरे हिसाब से मौका देना बनता भी नहीं था क्योंकि यह जो है वो एक इतनी बड़ी सीरीज नहीं है तो सरफरास को रस्त ही दिया जाए तो यह एक चीज़ रही गया और अब आपको बता दू कि हमारे इस चैनल के उपर 91,000 सब्सक्राइबर्स होने में 91,000 सब्सक्राइबर्स होने में 20 की मजीज जरूर थे इस वीडियो के नीचे आपको लाइक एंड सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा बाद बाद शोक्री आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को जहांब सब्सक्राइब करने के लिए थैंक्यू सो मच गाईज यहां प लेनी के साथ हमारा को कुई तालूक नहीं है दो कावान हाँ जी हाँ जी I am from Pakistan Punjab और फैसलबाद और भाई मेरे कुछ पूछना चाहें आप तो 15 की मजीद ज़रूर थे वीडियो के उपर 51,000 होने में यहनि के चानल के उपर 51,000 सब्सक्राइबर्स होने में बहुत बश्यों के आपका वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए एक अच्छा मैंच एक बड़िया मैंच चलते हूँ इन दोनों टीम्स के दर्मियान जहां एकाम में रहेगा टीम जिंबावे का स्कोर 6 बिकट के नुक साम पे अंदर आते हुई गेंद इसके इन को डिफरेंट कर दिया है और एक और डॉट डिलिबरी रहेगी और डॉट डि को जीट सकते हैं इसमें कोई भी दो राएं नहीं है दोस्तों जो भी टीम अच्छी के रिकट खेलती है वो मैंच इसको जीटी है डाट सिट एकान में रहेगा स्कोर्चे बेकट के नुकसान पे अगली गेंद को डिफरेंट कर दिया है मिप बेकट की जाने फिल्टर हींगे माजूद करेंगे स्किन को फिल्डे का और डॉट डॉट डिलिबरी मुहमाद अरी बाई क्या हो गया क्यों टाइम आइमान को इमान सिंग मुहमाद अरी बाई देख लिया करें अगर कोई इस्तेमाल कर रहा है तो फिर ही उसको टाइम आउट करें एकाम में रहेगा टीम जिम्बावे का स्कोर छे बिगट करेंगे साम पे 14 शरियती नमर के बाद अलिगेंद को ड्राइब कर दिया है कवर और पॉइंट की जाने गाप में है गेंद सिंगल आईगे सके इनके उपर दूसरे रून के लिए दूनों प्लेर वापिस आना चाहेंगे और दो रून्स के साथ बरतावा स्कोर हो जाएगा तेरान में टीम जिम्बावे का चौदरी एहमद आमेर भाई जो हैं हमार साथ मोजूद हैं बहुत बहुत श्योक्री आपका आपको विलोग मिनाने चाहिए चौदरी आमेर भाई जी जी बिल्कुल जरूर मैं विलोग को ट्राइब करूँगा भाई मेरे मेरा इरादा है एक नया चैनल खुला जाए जहां हम विलोग को ट्राइब करें और हम जो भी मैच का रिजल्ट हो मैच का प्रिव्यू हो उसके अंदर मैं सामने कैमरे के सामने आऊँ और आकर आपको बूल दूँँ के आज के मैं इसके अंदर कुछ यूँ होगा और वाइड डिलिवरी का अशारा दिया गया है अम पार के जान से वाइड डिलिवरी का इशारत दिया जाएगा अंपार की जान से और वाइड डिलिवरी के जलते हुए स्कूर हो जाएगा चौर रन में छे विकट के नुकसान पे तैंक्स अलोड गाईज फॉर्स रिंग हेर मुहमद मुझमिल भाई ने हमें जुएन करका बद शुक्रिया आपका भी साथ रहनी के लिए जो रन में रहते हुए स्कूर चौर विकट के नुकसान पे वी गोइंग नाउट थैंक्स फॉर जॉइनिंग अक्साहमद इस सबर के पांच वी गेंड को स्मैश कर दिया मिड़ ओफ की जानेब फिल्डर ही मौजूद एक रहना आएगा इस कि इन के बर और सिंगल के चलते वे स्कूर हो जाएगा इस मैच के अंदर अब चौर रन में टीम जिमबावे का छे विकट के नुकसान पे बहुत बहुत शुक्री आप तमाम दोस्तों का साथ रहने के लिए जहां पर दूसरा मैच इन दोनों टीम्स के दर्मेंट खिला जा रहा है और तीसरे मैच के बात कर लेते हैं गाईस तो तीसरा मैच बी जो है वो खिला जाएगा बला कब इसरा मैच खिला जाएगा आपको बता दूँ के अब जाकर कहलीजिए के दस तारीक को इन दोनों टीम्स के दर्मेंट तीसरा मैच खिला जाएगा इसे वेचे सिंगन को फ्लिक कर दिया लेकसार के जानेब सिंगल आएगा इस सिंगल के साथ बरतावा स्कूर हो जाएगा अब इस मैच के अंदर चान में छे बिकट के नकसान पे युश्वा विश्वा बोलते हुए कि उन्तोंने कुछ गलप नहीं बोला था जिब उन जब भी पता है बाइ मिस्टेक जो है वहोगे कोई ऐसा मसला नहीं है वह जाते ही कभी का बार गलतिया एल ब्लेजर्स वर्सिज सुपर नौवास के दर्मेंड भी मैच खिला जाएगा और वो भी एक इंटरस्टिंग मैच होता हुआ हमें दिखाई देगा और रही बात इस मैच के गाईज तो ये मैच जो है वो अभी तक तो पाकिस्तान की फेवर में चल रहा है बरहल अब देखना होगा कि कौन से टीम इस मैच को विन करती है और इस टोनावेंट के अंदर आगे बरती है जहां पर रब जिंबाबवे के प्लेयर्ज जो है वो गाईज कहलीजे के अच्छी क्रिकेट बेहतरीन क्रिकेट जो है वो कहलीजे के खेलने की कोशिश में कम से कम 140-150 रंज जो है वो टीम जिंबाबवे को आज के स्मैच कंद बनानी चाहिए अगर वो इतने रंज बनाएंगे तो यकीनी साथ पर तब हो स्कूर हो जाएगा 97 जिंबावे का 6 विगट के नुकसान पे 15 अशरिया एक वर के बाद और अभी एकामने गेनों के उपर 97 रंज बना दिया है टीम जिंबावे ने बुर्द ने 10 रंज बना रखे हैं धी रिफानों ने 3 रंज बना रखे हैं और महम्मद हसनान ने 24 रंज देते हुए कोई भी विगट को जब अपने नाम नहीं किवा हुआ उन्हों को विगट के जरूर थे विगट अगर लेंगे तो फिर कह लिजे के अच्छ अंदास से पाकस्तान इंडिया की तरह कवके देगा तो कभी भी नहीं इंडिया की अपनी जगह पाकस्तान के अपनी जगह है अल्यगें को डिफेंड कर दिया है कबर और पॉंट की जाने भी यानि के वापश बॉलर की जाने बेका डार डॉट डिलिवरी 97 में रहेगा स्कोर टीम जिंबावे का 6 विकेट के नुकसान पे यू शुड नॉट कंपेर एनी तू इंटरनाशनल टीम्स इंज्वाइदा क्रिकेट हैस्ट्राइग इंज्वाइदा क्रिकेट आल यारा सबस्क्राइबर विकेट सिंगल के लिए खेला है इस गेन को खेल दिया है कहलीजिये के आफ़ थार्ट की जाने सिंगल लेंगे दोनों प्लेयर और सिंगल के साथ बरतावा स्कोर हो जाएगा अठान मीचे विकट के निकसान पे दो के अवान बाई पहले आप अपने कोहली के स्पैलिंग्स को तो रही कर लो पाकस्तान और जिंबावे की टेस्स सीरीज है क्या हरी लल सर इन दोनों टीम्स की टेस्स सीरीज जो हो नहीं होगी आपको एक दवा फिर से बता दूँ के पाकस्तान और जिंबावे की टेस्स सीरीज जो हो नहीं होगी जहांपर अब 98 रहते वो टीम जिंभावे का स्कोर चे विगट के नुकसान पे पैट पर आते हुए गेन को फिलिक कर दिया है लगसार के जाने सिंगल आएगी इस किन के ओपर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा 99 टीम जिंभावी का स्कोर निकसान पे पाबर आजम औरेड़ी नंबर वन की पॉजिशन पर जा चुके हैं क्योंकि उन्होंने पिछले मैच के अंदर अच्छी बैटिंग की थी और वो आठ पॉइंट्स के फासले पर थे डेवड मिलान से और वो अब नंबर वन की पॉजिशन पर चले गए हैं इसकीन को कर दिया है 57 गेनों के उपर 250 मुकमल किये यार ब्यासिरंज बनाया थी लाजम गेमर्स नौट बहुतर चार अबर्स का केल जहा हो होना मजीद बाकी मुहम्मद असनान अपनी बॉलिंग के इसले को जारी रखेंगे जहां आफस्ट्रंग के बाट जाते हैं इसकीन को गाड़ कर दिया थर्ड मैंन की जाने बैंड सिंगल आते हैं इसकीन के उपर सिंगल की चलते हो इसकोर हो आया था जहां जिंबाबी के टीव में अच्छा टोटल बनाया था या फिर अभी तक जो खेल रही है अंड रही बात बाबराजम की गाईज तो बाबराजम भी जहां वो दिन बाद दिन में इंप्रूफ हो रहे हैं और एक अच्छे प्लेयर बनते हुए दिखाए दे रहे हैं पाकिस्तान की जानिब से यह आप कह सकते हैं के हालिया दोर के स आप जो है वो बोलते हैं के बाबराजम जो है वो ऐसे करता है वैसे करता है अपनी टीम के लिए खेलता नहीं है यह करता है वो करता है तो आपको बता दूँ के वेरात कोहली के साथ आप कंपेर करते हैं बाबराजम को तो मैं आपको सीदी सीदी सी लॉजिक बता देता हू पाकस्तान से हूँ लेकिन आपको एक सिधी सी लोजिक बताता हूँ कि जहां एक टीम जिसके अंदर विरात कोहली मुझूद है और विरात कोहली के सार रोहित शर्मा, शेकर धवन, हार्दिक पांडिया और जस्पृरिद मुम्रा ये तमाम के तमाम प्लेयर जो हैं अच्छे प्लेयर मुझूद हैं उनको पता है कि विरात कोहली जो हैं वगर अच्छा नहीं खेलते तो ये अच्छा खेल लेंगे और अपनी टीम को मैच जितवा देंगे तो ये सिचुशन है जबके दूसरे जाने पाकस्तान की जो टीम है पाकस्तान के अंदर क्या है अकेले बाबर आजम ही हैं दूसरे प्लेयर इतने ज्यादा जुमादारी नहीं लेते टीम पाकस्तान की तो इस वज़ा से जो भी हो जाए बाई ये पाक्सितान की हीरो हैं माने या ना माने आप इस गेंग को निकाल दिया है थर्ड मैंन की जाने मुश्किल सरक्म स्टांसिस के अंदर खेलते हैं बाबराजम उनके उपर प्रैशर बहुत ज़्यादा होता है तो एक तरफ आप कंपेर कर रहे हैं मतलब ऐसे टीम को जो के सारी के सारी अची खेलती है जब के दूसरी टीम जिसके बात कर लेती हैं पाक्सितान उनके प्लेयर्स अभी नए हैं सट होने में टाइम लगेगा सट होकर उमीद करेंगे के एच्छी टीम बन जाएगे टीम पाकिसान की बीजहां पर अब जहां पर अब तीन धिशम्लव चार अवर का खेल यानीगे तीन अशरी चार अवर का खेल जहाब भी बाकी है बॉलर आएगेन के लेक्शन बरादा वोगें दफलेक कर दिया स्केन को लेक्सार के जानेब सिंगल आते हुए स्केन के उपर और सिंगल के जलते हुए स्कोर हो जाएगा 117 टीम जिंबावे का 7 विकट के नुक्सान पे 16.16 शर्यती नवर का खेल मुकबन होच का है बॉल 17 पर मौझूद हैं टीरपानो 6 पर मौझूद हैं और रही बात करन्ट रन रेट की तो 130 का करन्ट रन रेट चलते हुए टीम जिंबावे का कितने रंज बनाएगे टीम जिंबावे इस मतलिक आप बता सकती हैं अजी हसीव एहमद खान भाई मेरे चैनल के उपर बैनर लगा हुआ था लेकिन चैनल किसी ने हैक कर लिया था मेरा और उसके बाद मैं बैनर नहीं लगा सका बाकि यह है कि बैनर मैं लगा दूँगा लगा दूँगा बैनर बस ना थोड़ा सा रिस्पॉसिबिल्टी का जो है वो रिस्पॉसिबिल्टी का थोड़ा सा मुझारा किया जाता है पाकि मैं इन्शाला जब भी टाइम मिलेगा तो जरूर लगा हमगा अली गैन को डिफरेंट कर दिया है कावर और पॉइंट के जाने सिंगल आईगी सिंगल के चलते हुए स् साम पहर आउब जिम्बावे के टीम की फर्स्ट राई ये होगी कि वो सारे के सारे अवर्स को खेलते हुए हमें जो है वो कम से कम 130-140 का स्कूर बनाते हुए दिकाई देए जहां पर अपने अवर के लिगें लेकर बॉलर आएगें क्या वो इकट विगाड़ा था पागेंधार इसकी इस गें पिनो मोवय और रमीज राजा जो है वो कमेंटरी करते हुए इस वगत हारे स्राउफ ने 24 रंस के बस दो विगट का अपने नाम कर रखा है जहां पर अपने मर्के लिगें लेकर हारे स्राउफ तयार दोना शुक्या तेज हुए अम पारकूर रास का गेंगा इस गिंग को स को छे विगट के नुक्सान पे सम्यूला खान भाई हमार साथ आ चुके हैं वेल्कम तो दिस लाइश्ट्रीम सम्यूला खान भाई क्या हाल चाल है आपका एक अच्छा मैच एक बेहतरीन मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर मैं एंड नाव तिरफानों साथ पर मौझूद है वर्ल 20 पर मौझूद है और यकिनी तोर पर इनको एक अच्छा अदास से फिनिश करना चाहिए इस मैच को इनको जो है वो दोस्तों बेहतरीन अंदास से इनिक्स को फिनिश करना चाहिए जहाँ पर अब जहाँ पर अब तीन अवर्स का खेल होना बाकि 111 होते वो टीम Zimbabwee का स्कोर्च बेगर को नुक्सान पे और अब तीन अवर्ज के अंदर देखना होगा जिंबावे के टीम कितने रंस को जोड़ती है कम से कम 15 से 20 सब जो है वो मिनट लग जाएंगे इस इनिक्स को खतम होने में लाएक च्छे 5 बच के 15 मिनट पर ये इनिक्स मुकमल होगी और साड़े पांट वजे दूस ट्रेनिंग्स का आगास होगा या और आए थोड़ा लेट हो जाओंगा मैं बरहल देखते हैं क्या बनता है 111 रहेगा टीम जिंबावे का स्कोर्ट है विगट के लिंक्सान पे वहाब यास जो हम अपनी बॉलिंग के सिस्ले को जारी रखेंगे जहां पर रिस स्केन को इस गेन को जो है वो कहली जिये के निकाल दिया है थर्ड बैंड की जानेब सिंगल आईगी स्केन के उबरा और सिंगल के चलते हो इसकोर हो जाएगा अब 112 टीम जिंबावे का 6 विगट के निक्सान पे 17 शर्य एक अवर का खेल अब तक मुकमल होचका है और अब इस मैच के अंदर कुछ ही अवर्स का खेल जाए वो होना मजीद बाकी है इस मैच के अंदर यानि के सिंग्स के अंदर अब 17 गिनों का खेल होना बाकी है और T20 मैच के अंदर सबसे ज्यादा जो है वो कह लीजे के मैच के अंदर अंपारिंग कर रखी है अंपारिंग कर रखी है बला किसने दोस्तों अंपारिंग कर रखी है अरे भाई क्या हो गया दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा मैचेस के अंदर इंधोने पचास मैचेस के अंदर रम पारिंग की है और राज उन्होंने सुमीनियर जो है वो वसूल किया था अलीम डार के हाथ हो एक सो तेरा रहेगा टीम जिम्बावे का स्कोर्ट शेविगर के दुकसां पे बादल चाते हुए हलकी हलके से जहां वो शाम का वक्त जो है वो होते हुए रावल पिंडी इंटरनेशनल क्रिगेटर रावल पिंडी स् स्कूर्ट हो जाएगा इस मैंस कंदर अब एक सो फंदरा टीम जिम्बावे का छेविकर्ट के नुकसां पे बालके दो रूंस को कमल करेंगी यह दोन अफ्लेयर वासी बाई स्टेप्लेर्स ने हांजी हांजी जरूर अरे भाई इस वक्यात जो है वो नहीं ले सकता है बरहल माल हीटिंग करते हुए इस गेन के उपर इरफानो जिन्होंने मिडल अफ ता बैट इस गेन को स्मैश कर दिया था कोई मौका नहीं बनेगा किसी प्लेयर के बास के वो इस गेन बरते वो जाएगी बांडरी लाइन के बाहर एक और हुब सुरत ला जवाब चौका क्या बात तयार वहाब आज़ दोरना शुक्या तेज होए अंपार को ख्रॉस क्या गेन क्या शॉट पिजे गेंद वहाब की गेन को पुल कर दिया है लेक साथ की जानेब हवा में रही ये गेंद मिड वेकर के रीजन में जाएगी ये गेंद फिल्टर रहेंगे माजूद करेंगे सि हाई मेरे 135-140 बन सकते हैं क्या आपका मुझे तो यही लगता है 135-140 के आसपास बन जाती है बन सकती है और अगर जिम्बाबे के टीम 145-150 बना ली थी है दोस्तों तो फिर यह उन के लिए बहुत अच्छी चीज रहेगी जहां अले गेंद इस गिन को स्माश कर दिया जानिब जाएगी एंदर वहाब रियाज ने पिछले मैच के अंदर दो विगर्स को अपने नाम किया था इस मैच के अंदर देखना होगा कि किस किसम के क्रिकट के लिए यह आपर आप सिचुएशन कुछी होई है इसके स्कूर रहते हो एक सोन निस्टीम जिम्बावे का च अच्छा मैच एक बढ़िया मैच चलते हो इन दोनों टीम्स के दिरम्यान जहां पर अब इसके बाद चीछी सारों बैटिंग करने के लिए आएंगे ना अगरावा बैटिंग करने के लिए और आप अब देखना होगा कि किस परकार बैटिंग की जाती है इन तमाम प्लेयर चाहती है टीम बादर तयार रग देगें दिसके नको स्माइश करना चाहते ते लंग अफ की जाने लेकिन रहेंगे ना काम और रब और ठोली शुर्पने सिंगल आते हुए टीम सिंगल देना चाहते लेकिन रहेंगे ना काम ना गरावा थैंक्स अलोड गाईज बहुत बश्यों के आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जहां पर एक बेहतरीन मैं अचेक अच्छा मैं चलते हुए इन दोनों टीम्स के लिए स्कूर की बात कर लिए गाईज तो स्कूर रहेगा यहां पर 120 चैनल के नुकसान पर मुहमद रिजवान विगट के पर और मुहमद रिजवान जो है वो गाईज कह लिजे के यहां पर यहां पर थोड़े से हीज़ड हो इंसके अगें उनके पैर से तकलीफ में दिखाई देते हुए अपटे यह पавайड से नहीं बलकर बॉनिशे तकलीफ में दिखाई देते हुए तेम फीजियो अब दौरते हुए ऑगे रिजवान के पास और अब देखना होगा नहीं रंक्त आफ्र लूजिंग इलेक्शन बहुत ही ज्यादा घुस्से में दिखाए देते हुई तेंक्यू सो मच गाइज फॉस्ट रिंग हेर बद शुक्रिया आपका साथ रहने के लिए जहां पर अब रिज्वान होचके हैं थोड़े बहुती इंज़र एक सो बीस रहेगा टीम जिंबावी का स्कूर छे विगट के निकसां पी इनकी बॉडी से टराई थी एगें दर और अब वीडियो के उपर साड़े साड़े 12.00 लाइक्स होने में तीन लाइक्स की मजीज जरूरत है जल्दी से तमाम दोस्ते इस वीडियो के नीचे जाएगी वीडियो को लाइक करिए और चैनल की दोस्तों बात कर लिए तो चैनल के उपर सीच्विशन कुछ यूँ करेंगे जहां पर अब 120 रहते हो टीम जिंबावे का स्कूर्चे बिकट के नुकसां पर 18 शरी एक अब के बाद और अगले आने वाले हमारी होसलाफ दाई करने का हमारी स्पोर्ट करने का बहुत शुक्रिया तमाम दोस्तों का यहां पर इस सवर के लिगेंगे को डिफेंड कर दिया है वापेस बॉलर की जाने वेका डॉट डिलिवरी हारे सर्फ की यह गें थी डॉट डिलिवरी और अब 120 रहते हो टीम जिंबावे का स्कोर्चे बिकट को नुकस्तां पर पांच बच्चु के हैं डेर घंटे का वक्त होच का है पाकिस्तान की टीम को बॉलिंग करवाते हुए थोड़े स्लो अबर रेट के साथ पाकिस्तान की टीम जो हो गाईज यहां पर बॉलिंग करवाते हुए जहां 120 रहेगा टीम जिंबावे का स्कोर्चे बिकट को नुकस्तां पर अठारा आशारीय दोबर के बाद यहां लिगेंदर रों बनाते हुए इसकिन को स्मैश कर दिया है एक्स्ट्रा कवर की जहाने बट जिंबाव और पॉइंट की जाने फिल्डर थे मौजूद किया इसकिन को कैच और इस तरह जिंबावे के टीम जो है वो गाईज विकट कलोस करते हुए बड़ा दसका लगेगा डॉनल अर्ट रफानु जो है वो आउट होच के हैं जिन्होंने चौका लगाने की कोशिश की थी मिडल अफ़ता बैट इसकिन को स्मैश किया था फिल्डर मौजूद करेंगी सकिन को कैच और इस तरह जिंबावबे के टीम एक और बिकट कलोस करते हुए 120 रहेगा टीम जिंबावबे का स्कोर साथ बिकट के लिए साम पे अभी तो अच्छे खासे दिन बाकी हैं लाइक अभी तो 19 दिन का वक्त जो हो मजीद बाकी है लंकन प्रीमेर लीग के स्टार्ट होने में पाकस्तान के एक फ्रंचाइज मौजूद है उस लीक के अंदर यानिके इरफान पाथान इंडिया से जो प्लेयर हैं वो मी मौजू इस लीक के अंदर एक सबीस होते वे स्कूर साथ वीकट के निखसांपे देखना होगा कि इस टीम यहनके एक टीम के अंदर पाकिस्तान के चार पांच प्लेयर मौजूद है उस लीक अंदर लंकन प्रीमेर लीक अंदर हारी लल सर बहुत शूकर आपका हासला अवजाई करने के लिए इंजिस को एप्रीशेट कर रहे हैं जहां पर अब 120 रहते हुए टीम जिंबाबवे का स्कूर साथ वेगट के निकसांपे 18 शरियती नवर के बाद बॉलर तयार अपने अबर की जौती गेन लेकर हारिस की ये स्कूर हो जाएगा अब 121 साथ वेगट के निकसांपे आपके जो के समय लाखान भाई हारिस राउफ जो हमने दोस्तों वेगट का पते नाम करेंगे अर्शाद मुहमद बाद बद शूकिए आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए अभी आठ गेने होनी हैं और आठ गेनों के उफर हमने वीडियो के उफर 32 लाइक्स करने हैं ताखे intra सो लाइक और बोल्ट होते होते बाल बाल बचेंगे हारिस रॉप की ये गेन थी और करलेंज ये गेन थी और इस गेन को स्ट्रीप करना चाहते थे रियान बोर्ट लेकर रहेंगा नाकाम और गेन दा उनके बल्ले को मिस्ट करते हुए जाएगी विकेट कीपर के पास और अब मैस के अंदर सिचुएशन कुछ यूँ है गाई इसके जिंबाबवी के टीम मौझूद है 121 के स्कूर पर साथ विकेट की निकसान पर इस सबर के अंदर अभी तक एक ही रन आया है एक अच्छा पर चलते हुए टीम जिंबाबवी के पाकिस्तान के लिए एक ही रन बना है इस सबर के अंदर स्कूर के बात कर लेते हैं गाई तो स्कूर की सिचुएशन कुछ यूँ है के 121 रहते हुए टीम जिंबावी का स्कूर साथ वेकर इनिकसान पर अब अब अपने शोट और गेंद जाएगी बांबरी लाइन के बाहर एक और खुबसूरत चौका रियान बड़न ने स्कूर कर दिया स्मैश कर दिया कोई मौका नहीं बनेगा किसी प्लेयर के पास क्यों इस इनिकसान पर इक अवर का खेल होना बाकि एक अवर के अंदर कम से कम दस रंस को ल जाएंगे और 135 संस के साथ जिंबाबवे के पास भी अच्छे चांसिस होंगे के वो इस मैस के अंदर अच्छा कम बैक करते हुए हमें दिखाए दी थैंक्स अलोड गाइस फर्स रिंग हैर जहां जिंबावे के प्लेयर अच्छा केलते हुए बड़िया क्रिकट केलते हुए आप 25 लाइक की ज़रूर थे वीडियो के उपर 600 होने में बल्के 1300 होने में बहुत बश्यों कि आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब परने के लिए आज IPL का मैच कौन से टीम जीतेगी तो भाई मेरे जब IPL का टाइम आएगा तो हमें पता चल जाएगा वहाँ आपकी अगेंद आसन के बाट जाता 12 आचारिया एक अवर का खेल इस मैच के अंदर अब तक में कबल हो चुका है जिस सारों स्ट्राइक पर मौजूद हैं जोनोंने कोई भी रंड नहीं बनाया आखरी अबर चलते हुए जिंबावे के इनिंस का जहां पर आब 125 रहे का टीम जिंबावे का स्कोर साथ लेकर वहाब रियास था यार दोना शुक्या थेज हुए अंपार को फ्रॉस का गेन क्या बढ़िया गेन वहाब की ये गेंदा पढ़ने के बाद हलकी से बार की जानने क्लिया और बले को मिस्स करते वाजाएगी ये गेंदा विगट कीपर के आपने का ड़ डिलिवरी लग बातार अच्छी वालिंग करवाते हुए वहाब रियास एक सोपचीस रहेगा टीम जिम्बावे का स्कूर साथ विगट निकसान पे उननीस अशरीय दोबर का खेल मुकमल होचका है जहां अच्छी क्रिगट खेलते हुए जिम्बावे के ये प्लेर जिम्बावे के प्लेर इन्होंने अब तक इस मैंच के अंदर जो है वो एक सोपचीस रंज बना दिये हैं जहां आपने अपर के लिए लेकर बालर तया यार शाट पी जे गेन बहाव की गेन को फुल कर दिया लेकसार की जानिब सिंगल आएगी स्किन के पर और रहा सिंगल के चलते हुए स्कूर ह हो जाएगा 126 on the loss of seven biggest 126 रहते हुए स्कूर रहा साथ लिगर के नुकसान पी इसकीन को फूल कर दिया था लेकसार की जानिब सिंगल आईगी स्कीन के पर और रहा है आप जो है वो इसमाश के अंदर एक अवर का खेल जाए हो गाईज होना मजीद बाकी है देखना होगा एक आच आउट होने का खतरा लेकिन लखी रहेंगे प्लेयर सिंगल आईगी स्कीन के उपर और रहा है सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा 126 टीम जिंबावे का साथ लिगर के नुकसान पी जिंबावे के टीम बड़िया क्रिकट के लिगर के अंदर आपके ख्याल से वो सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा 1287 विगर के नकसाम पी जी बिलकुल मुहमद मुक्तार भाई आपने ठीक बोला के दिल लिग आपटल के टीम जो है वो ऑन पेपर तो अच्छी लग रही है लेकिन अच्छी लग रही है लेकिन अधरबाद ने जो है वो पिछले थैंक्स अलोड गाई जहां अपने अवर के लिगेन लेकर बॉलर जहां वो तयार दाना शुरू क्या तेज हुए अमपार को क्रॉस क्या गेन क्या इस गेन को स्मैश कर दिया लोंग उन की जाने बढ़िया शॉट और गेन जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर बहुत ही ब इसमाल क्रिकेट खेल दी है दोस्तों एक अच्छा स्कोर बना दिया है टीम जिंबावे ने हाँ ख्रीगेन के उपर चक्का लगा है वहाँ ब्रया स्कोर चक्के के चलते हुए टीम जिंबावे का स्कोर हो जाएगा 134 एक सो पैंतिस रंस का टार्गिट दिया गया है 182 मीट पैस्तान के टीम ने टॉस को मिन क्या टॉस को जीतते हुए पहले फ्ल्डिंग करने का फैसला किया जहां जिंबावे के टीम ने अच्छी क्रिकट खेली है अब तक है इसमाज के अंदर जिंबावे के टीम ने अब तक 134 रंस बनाए 7 विकर के नुकसान पर 20 इस तो जिंबावे है का स्कोर कार्ड जो है वो आज के समयाज के अंदर कुछ यू रहा जहां पर ब्रेंडन टेलर ने छेर गेनों के उपर 3 रंस बनाए और हारे सर्फ की गेन पर मॉहमर इजमान के हाथो कैच आउट होगे रही बात चिमुचा बाबा की नोह ने 9 गेनों क आज के उपर 15 और रंस बनाए तीन चाकय ऌंट की जानिये के ओपर औरो दो चाहिं की जानिस मगया गे इक हांजा लाख़ इक चाह का ऑन की जानिंग की जानि से लाखाह गया बिशय कि नौपर पर 32 रंस बनाए और कि जान चंगद्याicon के ऐस मैं मैच के अंदर एक चौका और एक चकाम की जान्स लगाए गया, डॉनल्ड टिरपानों ने 17 गिनों के उपर 15 रंस बनाए, एक चौकाम की जान्स लगाए गया, हारिस्राउफ की गेन पर फखर जमान के हाथों क्याच आउट हुए, तो दोस्तों टिंडा इस चेसारव ने तीन रंस बनाए, बॉलिंग को देख लेते हैं, मुहमाद उस्नयान ने, चार अवर्स में 28 रंस देते हुए, कोई भी विगट अपने नाम नहीं की, हारिस्राउफ ने चार अवर्स के अंदर 31 रंस देते हुए, तीन बिगट को अपने नाम कीया, वहाब रियाज ने, चार अवर्स में 31 रंस देते हुए, कोई भी विगट अपने नाम नहीं की, जबके उस्मान कादिर ने चार अवर्स में 23 रंस देते हुए, तीन बिगट को अपने नाम किया, यहाँ 2 इनिंस का अगाज अब से कुछी दिर के बाद होने वाला है, तमाम दोस्त जो है, वह वीडियो को लाइक करते जाए, चैनल को सब्सक्राइब करती जाए, और अब देखना होगा कि सेकेंड इनिंस के अदर कौन से टीम का पलड़ा भारी रहता है, याद रहे दोस्तों के अगर पाकिस्तान की रिम इस मैच को जीती है, लेकिन अगर जिंबाबवे के टीम इस मैच को जीती है, इस तो फ इतने रंजा बनाती है टीम पाकिस्तान जीती है, इस मैच को यह नहीं, जहां सेकेंड इनिंस का अगाज अब से कुछी लमहाद के बाद होता हुआ हमें दिखाई देगा, जिहां गाई, इस सेकेंड इनिंस का आगाज अब से कुछी दिर के बाद होगा, एक बढ़िया जो होते हुए हमें इन दोनों टीम के दर्मायान दिखाई देगा, जहां पर इनिंस ब्रेक जो हो आएगी और जारी है इस वगत पाकिस्तान और जिंबाबे के टीम हो आज पहले बैटिंग कर रही है, याद रहे पाकिस्तान के टीम ने टॉस को में किया, टॉस को जीतते जिम्बाबे के स्कोर कार्ट होगा इस तो जिम्बाबे हे का स्कोर कार्ट जो है वो आज के स्मैच के अंदर कुछ यू रहा जहां पर ब्रैंडन टेलर ने छेर गेनों के उपर तीन रंज बनाए और हारे सरफ की गेन पर मुहमर इजमान के आथ हो कैच आउट होगे रही बात ची मचा बाबा की नोग नोगनों के उपर पंदर और रंज बनाए तीन चॉकें उनकी जान से लगाए गया सिखंदर रजा ने साथ रंज बनाए दस के उपर एक चॉका जहाँ नहीं के लगाए गया रियांद बुर्द ने जो है वो हो एकई के अदर अठार अर वे चक्काउंग की जानशे लगाया गया अरच आन शूर्फ हारून जमान के हाथों क्याच आउट हुए तो दोस्तों टिंडा इसे सारुव ने तीन रंस बना है बॉलिंग को देख लेते हैं मुहमाद उसनयान में चार अवर्स में 31 रंस देते हुए कोई भी वेगट अपने नाम नहीं की जबके उसमान कादिर ने चार अवर्स में जो है वो 25 रंस देते हुए तीन लेगट को अपने नाम किया यहां सेकेंड इनिंग्स का अगाज अब से कुछी दिर के बाद होने वाला है तमाम दोस्त जो टारगेट 135 रंस का है पाकिस्तान की टीम को हर अवर के अंदर 6.8 रंस या फिर 7 के आसपास रंस को जाए वो बनाना होगा और अब देखना होगा कितने रंस बनाती है टीम पाकिस्तान जीती है इस मैच को यह नहीं जहां सेकेंड इनिंग्स का अगाज अब से कुछी लमहा के बाद होता हुआ हमें दिखाई देगा ने चेर गेनों के उपर तीन रंज बनाए और हारिस राउफ की गेन पर मुहमर इज्मान के हाथो कैच आउट होगे रही बात चिमुचा बाबा की दूह ने नौ गेनों के उपर पंदर और रंज बनाए तीन चौके उनकी जान से लगाएगे सीन बिलिम्स ने तेरा रंज बनाए दस गेनों के उपर और दो चौके उनकी जान से लगाएगे फाही मश्रक की गेन पर वो आउट हुए बिसले मद अभीरे ने चौबिस गेनों के उपर तीन चौके उर एक चका उनकी जान से लगाएगे सिकंदर रजा ने 7 रंज बनाए 10 गेनों के उपर एक चौका जहब उनकी जान से लगाएगे रियान बुर्ल ने जो है वो 21 गेनों के उपर 32 रंज बनाए एक चौका उनकी जान से लगाएगे अल्टन चिगंबुरा ने 19 गेनों के सामना करते हुए इस मैच के अंदर 18 रंज बनाए एक चौका और एक चौकाम की जान्च लगाए गया डॉनल्ड टिरपानू ने 17 गिनों के उपर 15 रंज बनाए एक चौकाम की जान्च लगाए गया हारिस्राउफ की गेन पर फखर जमान के हाथों कैच आउट हुए तो दोस्तो टिंडाई चेसारव ने तीन रंज बनाए बॉलिंग को देख लेते हैं मुहमाद उस्नैन ने चार अबर्स में 28 रंज देते हुए कोई भी विगट अपने नाम नहीं की हारिस्राउफ ने चार अबर्स के अंदर 31 रंज देते हैं वे तीन बिगट को अपने नाम की आफाहिम respuesta नने रंज प्रेश की अपने नाम की अब दिखना होगा के सेकेंड़ निंगस के अंदर कॉम्च टीम का पलड़ा भारी रहता है याद रहे दोस्तों के अगर पाकिस्तान की टीम इस मैच को जीती है तो वो सीरीज को जीत जाएगी लेकिन अगर जिम्बाबबे के टीम इस मैच को जीती है गाईस तो फिर जिम्बाबबे के टीम इस मैच को जीतने के बाद सीरीज को एक एक से बराबर कर देगी टार्गेट 135 रंज का है पाकिस्तान की टीम को हर अवर के इंदर 6.8 रंज या फिर साथ के आसपास रंज को जाए वो बनाना होगा और अब देखना होगा कितने रंज बनाती है टीम पाकिस्तान जीती है इस मैच को यह नहीं जाहां सेकेंड इनिक्स कागाज अब से कुछी लमहाद के बाद होता हुआ हमें दिखाई देगा तो दोस्तों मैच जारी है इस वगत पाकिस्तान और जिंबाबे के टीमों के दिर्मयान जहां पर जिंबाबे के टीम जो हो आज पहले बैटिंग कर रही है याद रहे पाकिस्तान की टीम तॉस को विंगे आ टॉस को जीते हुए पहले फिल्डिंग करने का फैसला किया जहां जिंबाबे के टीम ने अच्छी क्रिकट के लिए है अब तक है इस मैज के अंदर जहां जिंबाबे के टीम ने अब तक 134 रंज बनाए शाथ विकर्ट के नुकसान पर 20 सबर्स के अंदर अगर हम देख लेते हैं जिंबाबे के स्कूर कार्ट को गाई तो जिंबाबे है का स्कूर कार्ट जो है वह आज के स्मैज के अंदर कुछ यू रहा जहां पर ब्रेंडन टेलर ने चेर गेनों के उपर तीन रंज बनाए और हारिस राफ की गेन पर मॉहमार इजमान के आथ ह काच आउट होगे रही बात चीमुचा बाबा की दूने नौग यूनों के उपर पंदर और रंज बनाए तीन चौक यूं की जान से लगाए गया सिकंदर रजा ने साथ रंज बनाए दस के नों के उपर एक चौका जहां बुर्ल ने जो है वो 21 गिनों के उपर 32 रंज बना अलतन चिकंबुरा ने 19 गिनों के सामना करते हुए इस मैच के अधर 18 रंज बनाए एक चौका और 16 की जान से लगाया गया डानल्ड टिरपानों ने सत्रा गिनों के उपर 15 रंज बनाए एक चौका ऑंं की जान से लगाया वारिसरुफ की एंपर फखर जमान के हाथो क्याच सब्सक्राइब करते जाईए और अब देखना होगा कि अंदर कौन से टीम का पलड़ा भारी रहता है याद रहे दोस्तों के अगर पाकिस्तान के इस मैच को जीती है तो वो सीरियस को जीत जाएगी लेकिन अगर जिम्बाबवे के टीम इस मैच को जीती है गाई तो फिर जिम्बाबवे के टीम इस मैच को जीतने के बाद सीरियस को एक एक से बराबर कर देगी टार्गेट एक सो पैंतिस रंज का है पाकिस्तान की टीम को अर अबर के अंदर 6.8 रंज या फिर 7 के आसपास रं जो हो आज पहले बैटिंग कर रही है याद रहे पाकस्तान की टीम ने टॉस को विन किया टॉस को जीते हुए पहले फर्ल्डिंग करने का फैसला किया जहाँ जिंबाब्बे के टीम ने अच्छी क्रिकट खेली है अब तक इस मैज के अंदर जहाँ जिंबाब्बे के टीम ने अब तक 134 रंज बनाए 7 विकर के नुकसान पर 20 सवर्स के अंदर अगर हम देख लेते जिंबाब्बे के स्कोर कार्ड को गाई तो जिंबाब्बे है का स्कोर कार्ड जो है वाज के स्मैज के अंदर कुछ यू रहा जहाँ पर ब्रेंडन टेलर ने छे गेनों के उपर तीन रंज बनाए और हारिस राउफ की गेन पर मुहमर इजमान के हाथो कैच आउट होगे रही बात चिमुचा बाबा की दो होने नो गेनों के उपर पंदर और रंज बनाए तीन चौके उनकी जान से लगाएगे सीन बिलिम्ज ने तेरा रंज बनाए दस गेनों के उपर और दो चौके उनकी जान से लगाएगे फाही मशर्प की गेन पर वो आउट हुए बिसले मद अभीरे ने चौबिस रंज बनाए 22 गिनों के उपर 34 और एक चक्का उनकी जान से लगाए गया सिकंदर रजा ने 7 रंज बनाए 10 गिनों के उपर एक चौका उनकी जान से लगाए गया रियान बुर्ल ने जो है वो 21 गिनों के उपर 32 रंज बनाए एक चौका उनकी जान से लगाए गया अल्टन चिगम बुरा ने 19 गेनों का सामना करते हुए इस मैच के अंदर 18 रंज बनाए एक चौका और एक चौकाम की जान्च लगाए गया डॉनल्ड टिरपानू ने 17 गेनों के उपर 15 रंज बनाए एक चौकाम की जान्च लगाए गया तो दोस्तो टिंडा इस चेसारव ने तीन रंज बनाए बॉलिंग को देख लेते हैं मुहमाद उस्तियान नी चार अवर्ज में 28 रंज देते हुए कोई भी विगट अपने नाम नहीं की हारिस रउफ ने चार अवर्ज के अंदर यहां सेकेंड इनिंस का अगाजब से कुछी दिर के बाद होने वाला है तमाम दोस्त जो हैं वो वीडियो को लाइक करते जाए चैनल को सब्सक्राइब करते जाए और अब देखना होगा कि सेकेंड इनिंस के अंदर कौन से टीम का पलड़ा भारी रहता है याद रहे दोस्तों के अगर पास्तान के तीम इस मैच को जीती है तो वो सीरीज को जीत जाएगी लेकिन अगर जेमबबे के टीम इस मैच को जीती है इस तो फिर सिरीज को एक एक से बराबर कर देगी टारगेट 135 रंज का है पाकिस्तान की टीम को और अबर के अंदर 6.8 रंज या फिर 7 के आसपास रंज को जाए वो बनाना होगा और अब देखना होगा कितने रंज बनाती है टीम पाकिस्तान जीती है इस मैच को यह नहीं जाहां सेकेंड इनिक्स का आगाज अब से कुछ लमहात के बाद होता हुआ हमें दिखाई देगा तो दोस्तों मैच जारी है इस वगत पाकिस्तान और जिम्बाबे के टीम के दम्यान जहां पर हलो एंड वल्कम गाईज जी तो दोस्तों सेकेंड इनिक्स का आगाज अब होने वाला है जहां पर जिम्बाबे के टीम के फिल्डर्स ग्रांड के अंदर उतर चुके हैं पाकिस्तान के प्लेयर्स बीजो हैं वह ग्रांड के अंदर आ चुके हैं गाईज और अब स्ट्राइक पर मुझूद हैं मुझारबानी जो है वालिंग के इस दोस्तों बात कर लेते हैं तो आज फखर जमान उपनेर रहेंगे और फखर जमान के साथ जो है वह बाबर आजम उपनर रहेंगे और आपको बता दूँ के अगले मैच के अंदर मेरे हिसाब से ज्यादा तबदिलियां हो सकती हैं इस मैच के अंदर इतनी ज्यादा तबदिलियां नहीं है और इसी बीच वीडियो के ओपर 1300 लाइक सूथ हुए बहुत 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 शूक्रिया आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्स्राइब करने की लिए लेका इशारा करते हुए य पाकिस्तान का स्कूर जीरो बिना किसी विकट की नुकसाम पे जहां बाहर निकलती भी अगयन थी और इस गेन को लिफ किया बिना किसी चेर चार्ट के जाने दिया विकट की बर के पास थैंक्स अलोड गाईज फोर स्विंग है और बहुत शुक्रिया आप तमान दोस्तों का साथ रहने के लिए जहां पर एक इंट्रस्टिंग मैच एक बड़िया मैच होते हुए देखाई देगा हमें दोनों टीम्स के दिरमियान और जो दोस्त जहां कहीं से भी हमार साथ फखर जमान एक अच्छे प्लेयर है बरहल अब देखना होगा के इस मैच के अंदर इनकी प्रफॉनेंस कैसी रहती है जहां पर अब सेकेंड डिनिंग्स का आगाज जो है वो गाईज होते हुए पाकस्तान के दूनों प्लेयर्स जो है वो बैटिंग करने के लिए आते जानी यूँके अपनी गेन बॉलिंग के सिसले को जारी रखेंगे दौना शुक्या तेज हुए आम पार को ग्रॉस क्या गेन क्या शाट पीचे गेन दास्तान के बाट जाता हुए इस गेन को कट कर दिया है कवर और पॉइंट की जाने बफ फिल्टर की जाने से मिस्पिल् कर दिया था लेकिन गाप में आकाम रही प्लेयर जिसके बाद अब दो रहेगा टीम पाकिसान का स्कूर्ट बिना किसे भीकर टुनिकसां पे अपने अवर की चौती गेन लेकर बॉलर एक तबा फिर से आगेन कैश शाट पिच्चे गेन इस गेन को पुल करना चाहते थे बै बाब राजम जाना वो बैटिंग करने के रही आ चुके हैं और अब बाबर आजम के करियर को अगर हम देख लिए हैं इस तो उनका करियर जो बहुती लाज़वाब रहा है इनन लेताइस मैंचे खेले हुए है टीटूअटी क्रिकेट के अंदर एरट इन्टालीस मैंचे प कावन की है सातान में उनका हाइस स्कोर है और 1630 रंज उन्हें बना रखे हैं जहां शॉट पीछे गेंद ऑस्टन के बार जादेब गेंद इसके इनको डिफ्रेंट कर दिया है कबर और पॉइंट की जाने फिल्टर हैंगे मौजूद करेंगे इसके इनको फिल्डे कार्ड डि पांच गिनों का सामना कर चुके फकर जमान बरहल अब देखना होगा के वो अपने टीम को जित्वाते हैं या फिर उनकी जगा पर दूसरे प्लेयर जो है वो अच्छा केलते होई जित्वाएंगे बरहल कोई भी बंदा जो है वो लाइफ चाट के अंदर हमारे साथ आपको क्रॉस का गेंगे इस गंको स्ट्रेट हिट कर दिया है उन दा शॉट लगेगा फखट जमान के बल्ली से लेकिन फिल्टर है मौजूद करेंगे सिंगल और सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा इस मैच के अंदर अब बला कितना टीम रहेगा टीम मां पाकिस्त प्लेश के नुकसान पे तेम पाकिसान का स्कोर्ट के किनिक सांगे भ्लैसिंग मुझारबाँई यहां जो है वह जो है दोस्तो गेनलाधी कर वाकिवाते हुए भ्लैसिंग मु 생ALDरबान एक आखरी बंडे मैंच के अंदर पांच विकर को अपने नाम किया था और अब देखना होगा कि इस मैंच के अंदर उनकी पर्फरमेंस कैसी रहती है यहां मैंच का बाकाईदा तोर पर आगाज सोते हो मैईद हमार साथ मोजूद हैं सर में अब्दुल जबार बात कर रहा हूं ज चलते हुए स्कोर रहेगा चौन तीन टीम पाकिसान का बिना किसे विकर की नुकसान पे एक शर्य एक अबर का खेल जाब अब तक मुकमल हो चुका है डेफेंसिव शॉट के लगया था बैटस्वैन की जान से फखर जमान की जान से सिंगल लेना चाहते थे इस गेन के उपर लेकिन सिंगल उनको नहीं मिलेगा जिसके वजह से तीन रहते हैं वो टीम पाकिसान का स्कोर बिना किस विकर की नुकसान पे अपने अबर के लिगेन लेकर बालर तयार पढस भड़ार ही ऐगेन बहुत बढ़ी अपील, Lbw की बढ़ी अपील लेकिन अमपायर का इसारा के पैसमन रहेंगे, not out अंदर आती हुई गेन थी जो के जाकर ठक्राई है पैट से अपील हुई है यहाँ पर LBW के लेकिन अमपार का है समानना के ना भई ना नॉट आओट का इशारा जो है वो देते हुए अमपार RR T20 सीरिस कहली जारही ही है T20 सीरिस का पहला मैच जो है वो टीम पाकिसान ने विन किया थो और अब दूसरा मैच के घिलते हुए फकट जमान और फकट जमान का दोस्तों बात कर लेती हैं तो वो वो तीन पर लाएते हुए इस गेन के उपर और सिंगल के चलते हुए चार रहेगा टीम पाकिस्तान का स्कोर बिदा किसे विगर करने किसाम पे तो पहली दफा जो है वो बाबर आजम अब स्ट्राइक का सामना करेंगे और देखना होगा कि बाबर आजम के जानव से जो हो किस किसम की चार रहते हुए टीम पाकिस्तान का स्कोर बिदा किसे विगर के निकसाम पे जहां अपने अबर के लिगेन लेकर बालर तयार पैट्स पर आदेवी गेन दॉट बाबर आजम पहली ही गेन के उपर अपना खाता खोलते हुए मोडा इस गेन को लेक साट के जाने बार मिट विगेट की पॉजिशन पर फिल्डर थे मौजूद किया इस गेन को फिल्ड और अब पांच रहते हुए टीम पाकिस्तान का स्कोर बिना किसे विगर के निकसाम पे एक आशार यह चार अबर का खेल मकबन होचका है जहां इस ग इनको फिल्क कर दिया था लेक साट की जाने बार सिंगल के जलते हुए पांच हो जाएगा टीम पाकिस्तान का स्कोर बिना किसे विगर के निकसाम पे सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा बिस मैच के उंदर छे टीम पाकिस्तान का बिना किसे विगर के निकसाम पे आपकी फेवरेट टीम इन दोनों टीम में से कौन सी इस मतलिक आप तमाम दोस्ते हों बता सकते हैं अपनी राय के हिजार कर सकते हैं जहां पर रब एक अच्छा मैच एक बढ़िया मैच चलते हुए इन दोनों टीम के दर्मियान बाबर आजम ने जो है वोट 2016 से लेकर 2018 तक जो T20 matches के लिए थे उनके अंदर उनके आवरेज 54 की थी एक 1031 रंस बनाये लेकिन उसके बाद उनके आवरेज डावन होगी दोस्तो 50 के आस पास उनके आवरेज आगी और यही एक बजा है कि बाबर आजम जो है वो उनके आवरेज जहां पर 60 की होनी चाहिए थ उनके आवरेज कम हो करनी चाहिए और इसी बेच चौका लगाते हुए बाबर आजम इसके इनको फ्लिक कर देंगे और गेंट जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर खुबसूरत चौका पर आते हुए गें थी और इसके इनको बेजा इसके बाबर आजम के बाहर चौकी के यह बनेगा कि सी प्लेयर के बास के उचाहिए और फिवरेट प्लेयर के बारे में पूछ रहें दोस्त डोस्त आपको बता दूंकि फ्विवरेट प्लेयर जो हम सबके एक ही हैं इस मैंच के अंदर तो बाबराजम है अच्छी क्रिकेट चलते हुए बहतरीन क्रिकेट जहाँ वो टीम पाकस्तान की जान सिप चलते हुए जहां पर अब दस रहेगा टीम पाकस्तान का स्कोर्ट बिना किसे विगट की नुक्सान पर ब्लैसिंग मज़रबाने की गेंद हवा में के लाइस गेंग को लॉंग उनकी जाने पर पाकिस्तान की टीम विगट के लोज करते हुए कर लीजिये बात यहां पर फखड जमान को एक और मौका दिया गया और उन्होंने जो है वो कह लीजिये के यहां पर मौप्य को कर दिया है जाया दोस्तों और जाया करते हुए उन्होंने अब अपनी विकट का लोज करती है बड़ा दज कल लगते हुए टीम पाकिस्तान को आउट हो जाएंगे फखट जमान और उनके आउट होने से पाकिस्तान की स्कोर जो हो रहेगा 10 बिना किसी विकट के न और उनको नहीं खरा जाएगा simply is that दोस्तों के अंदर फखर जमान को जो है बो नहीं खरात की पर्फोर्वान्स ते का अब रब उनको मैंज की अंदर नहीं खराई जाएगा सेकेंड टी ट्वंटी मैंच इंद दूनुह टीम्स नीजरी है जहां पर अब पाकिस्तान की टीम जो है वो हो टॉस को विन करते हुए बल्क उन्होंने गिंदबादी करने का फैसला किया और गिंदबादी करते हुए उनकी जाने बस से जो है वो गाईज कह लिजे के आज 135 रंस का टार गिर दिया है टीम जिंबावे ने पाकिस्तान को जीतनी के जी और पाकिस्तान की टीम ने आते ही विकट के लूज कर दिया है गाईज और यकीनी तोर पर रहो विकट के लूज करने का उनको जो है वो नुकसान रहेगा और अब यकीनी तोर पर वो हमें थोड़ा स्रूगल करते हुए दिखाए देंगे इस मैच के अंदर जहाँ दस पाक्सितान की टीम को पहला दच्का लग चुका है और अब देखना होगा कि पाक्सितान की टीम जो है वो पाक्सितान का एक विकट के लिए फखर जमान आउट होचके हैं और अब ब्लैसिंग मुझारबानी अपनी वालिंग के ससले को जारी रखेंगे तीम रंस देते हुए एक विकट को नहीं अपने नाम किया है ब्लैसिंग की एगें शाट पिच गें डिफेंट कर दिया इसके इंको कवर और पॉइंट की जाने फिल्टर रहेंगे माजूद करेंगे इसके इंको फिल्ड एक और डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा इस मैश के अंदर अब दस टीम जिंबाव के लिगें लेकर बॉलर जो है वो दोस्तों तयार दोड़ना शुक्या थेस हुए अम पार को क्रॉस क्या गेंद क्या इसके इंको स्मोक कर दिया है मिड्वेकट की जाने ब गेंद जाएगी बहुत ही बड़े चक्के के लिए बांपरी लाइन के बाहर कमाल हिटिंग करते हुए यहाँ पर हैदर अली जिन्हें स्मैश कर दिया इसके इंको मिड्वेकट की जानिव और गेंद जो है वो फिल्डर के सरकी उपट से रहते हुए जाएगी बांपरी लाइन के बाहर अब जो है वो चक्के के लिए जिना दोस्तों चका मिलेगा इसक जुरूर थे एक बेहतरीन मैच एक अच्छा मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मयान जहां अपने और के लिगें लेकर रेक तबाप फिर बॉलर रहेंगे था यार विल्कलि आइस दोरना शुरू क्या थेज़ हुए हम पार्कु रोस के अगें क्या पैट्स पर प्रमाजूद सिंगल आएगी इस गेंगें अबर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा 16 टीम पाकस्तान का एक विगट के नुकसाम पर फ्लिक कर दिया था इस गेंगें को लेक्साइट की जाने सिंगल नेंगे यह प्लेयर और सिंगल के चलते हुए सतरा रहेगा टीम पाकस्तान का स्कोर एक विगट के नुकसाम पर दो अशरिया जो है वो अब तक पांच अवर्स का खेंद मकमल हो चका है आप तमाम दोस्त मुझे बता सकते हैं कि कौन सिंगल आएगी सी बीच और सिंगल के साथ वर्तावर स्कोर हो जाएगा बठारा टीम पाकस्तान का एक विगट के नुकसाम पर चक्का लगाया गया हैदर अली के बल्ले से और क्या ही कमाल चक्का लगाया गया स्मैश कर दिया उन्होंने इसके इनको मिड़ विकट की जाने बार हैदर अली की दोस्तों बात कर लेते हैं तो वो अपनी जो है वो खूबियों से कह लिए कि अपनी जो है वो क्रिकेट सेंस सब को मतासर करते हुए जिन्हों चक्का लगाया है मिड विकेट की जानी बार चक्के के चलते हुए स्कोर हो जाएगा इस मैच के अंदर अब टीम पाकस्तान का 17 एक विकेट के नुकसान पे दो आशर या पांच अवर्स का खेल मुकमन हुआ बलके तीन अवर्स का खेल मुकम होना चाहिए तीन सो पैंसर के क्रीब दोस्ते हैं हमार साथ मुझा जोड़ी गेंद पैर्स पर आती विगेंद फ्लिक कर दिया इस गेंग को लेक्स साइड के जाने मिड विकेट की पॉजिशन पर फिल्ट रहींगे माजूद बलके बैकवर्स को लेकी पॉजिशन पर फिल और बड़िया क्रिकट खेली थी बाबर आजम ने अब देखना होगा कि इस मैच के अंदर उनकी क्रिकट कैसी रहती है लाइक वो किस अंदास से परफॉर्म करती है उनिस रहेगा टिंग भाक्स्तान का स्कोर एक विकेट के नुकसां पे तीना शरीय कवर के बाद हैदर ली ये प्लेयर सिंगल को लिएने में और इसी बेच एक सो बलके उनिस रहेगा टिंग पाक्स्तान का स्कोर एक विकेट के नुकसां पे तीना शरीय कवर के बाद थैंक्स अलोड गाईज फर सिंग हीर बाबराजम की ऐजे कैप्टन बात कर लेते हैं तो उनके आवरिज बढ़ चुकी है आठ मैचेस के रहे हैं ऐजे कैप्टन उन्हें और उनके आवरिज बढ़कर 57 की होचके है दोस्तों जहां पर कैप्टन बनने से पहले उनके आवरि 246 की थी पहले दो साल उनके आवरिज 54 की रही लेकिन उसके बाद उनके आवरिज कम के कम होकर 40 की होगी और अब उनके आवरिज फिर से बढ़ रही है और अब उनके आवरिज के लिजे के 50 के ऊपर चल रही है जहां इसके इनको फ्लिक कर दिया लेक्सार की जानेब सिंगल आएगी हैदर लीके बले से और सिंगल के साथ बरतावा स्कोर हो जाएगा अभी स्मेंश के अंदर बीस टीम पाक्सितान का एक पिकट के नुकसाम पे तीन अशरियती नुमर के बाद फुल कर दिया था स्मेश कर दिया था इसके इन को लेक्साट के जानिव और गेंड गैप म पर बाबर आजम जिन्होंने मिडल अफ ताप बैट इसके इन को स्मेश कर दिया था दो फिल्डर के दर्मयान में से रहते हुए ये गेंड जाएगी बांबरी लाइन के बाहर खबस रचागा अंपायर के पास से गुजड़ी विक्टो के पास से गुजड़ी दो फिल्डर इसको चीड़ते हुए ये गेंड जाएगी लांग अनके और लांग अनके फिल्डर के दर्मयान में से होते हुए बांबरी लाइन के बाहर चाहा के लिए बाबर आजम यूब यूटी मिडल अफ ताप बैट स्मैश करते हुए बाबर आजम इसकिन को क्या ही बड़िया क्रिकेट जहाए रिया बाबर आजम की जान से जहां पर अब चॉवीस रहते हुए टीम पाकस्तान का स्कोर इक बिक्ट करिन उकसांपे 3.4 अबर के बाद तीन आशारीय चार अबर का खेल जवाब अब तक मुखबल होचका बाबर आजम डबल फिगर्स में जाते हुए जिन्होंने 11 रंज बना रखें 15 गिनों के उपर और ला जवाब बेहतरीन क्रिकेट खेलते हुए बाबर आजम तो दोस्तो 24 रहेगा टीम पाक्स्तान का स्कोर इक विगर्ट के निकस्तान पे जहाँ बाबर आजम स्ट्राइक पर मौझूद तिरपानो जो है अब अपनी बादिंग केससले को जारी रखेंगे यहाँ तिरपानो ने दौना शुक्या तेज हुए अम पारको रॉस का अगेन क्या विगर्ट विगर्ट आथा अगेन इसकेन को फिर से केल दिया है लॉंग उनकी जाने बर सिंगल आते हुए स्केन के उपर सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा टीम पाकिस्तान का पच्छी से क्टीम पाकिस्तान का एक विगर्ट के नुकसाम पर थैंक यू समच गाईज ऑफर सिंग हीर बहुत बहुत शुक्रिया आप तमान दोस्तों का साथ रहने के लिए जहाँ पर अच्छी क्रिकेट बेहतरीन की रिकट खेलते हुए दोनों प्ल सिंगल लेंगी दोनों प्लेर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा अब 26 एक विगर्ट के नुकसाम पर चार अवर्स का खेल जहाँ अब तक मुकमल होते हुए आपके हैल से कौनचे टीम इस मैच को विन करेगी इस मतलिक आप बता सकते हैं जहाँ पर एक बेहतरीन मैच एक अच्छा मैच होते हुए दिखाई दिगा क्यूंकि जिंबाववे के टीम ने अर्लियान जो है वो विगर्स को अपने नाम कर लिया था और अर्लियान विगर् किनी तोर पर फाइदा जरूर से रहेगा अर्लियान विगर्स के बाद यहां पांच मेंबर की पहली गेन लेकर बॉलर जो हैं वो ठहरेंगे तयार कपिल भाई ये लीजिए आपका इनाम जी तो दोस्तो यहां पर अपर 25 रहेगा स्कोर एक विकट के निकसान पी चारवर सामना जल्दी आउट हो गे थी और अब जो है वो नगाराव अपनी वालिंग के सिसले को जारी रखेंगे कट कर दिया स्गें मैंगे को गोली की मानद ग हार एक और चौका ला जवाब शॉट लगाते हुए यहाँ पर बावराजम जिन्थ ने कट कर दिया इस गेंद को और गेंद जाएगी बांडरी लाइन के बाहर अरे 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 हैदर अली के बले से निकला हुआ बेहतरीन शॉट और चौका मिलेगा माज़रत दोस्तों क्योंकि खेलने का अंदाज बिल्कुल बावराजम जैसा था इनका लेकिन तेज हाथों के साथ इस गेंद को खेला गेंद जाएगी बांडरी लाइन के बाहर चौकी के लिए और चौकी के साथ 37 होगा टीम पाकिस्तान का स्कोर एक विगट के नुक सामपे चार अवर्स के बाद चार अशरी एक अवर के बाद जहां हैदर अली ने 12 रंज बना रखें तेज खेले की कोशिश में बावरा हैदर अली आट गेंद लोगा सामना किया अगदी गें लेकर दनागार आवा के लिए कोई भी प्लेयर इतना बड़िया नहीं खेल पा रहा आजकल तो 30 होएगा टीम पाकिस्तान का स्कोर एक विगट के नुकसान पे और अब मिडल ओर के अंदर कौन से प्लेयर वैसे आ सकते किसी आल अरूंडर की जरूरत है जो के तेज खेलने माली हो आस्टों के बाद जा लिए इंको डिफेंट कर दिया है कवर और पॉंट की जाने इमाद वसीम है वैसे लेकिन आजकल उनको नहीं खेला जा रहा और इमाद वसीम के साथ साथ अगर हम बात कर लेते हैं शादाब खान की तो वो भी आजकल अच्छा खेलना शुरू हो जकी है लेकिन इन दोनों प्लेयर्स को अपनी पावर हीटिंग को जो है वो इंप्रूव करना होगा पावर हीटिंग अगर इनकी अच्छी रहेगी तो फेडरींग की टीम को लिए इतनी ज़्यादा दिकत नहीं रहेगी पाकिस्तान का सौल हो जाएगा जैसे के हैदराबाद की टीम का मिडल ओर का पाकिस्तान का सौल हो जया जब से उन्होंने जेसन होलडर को टीम के अंदर शामिल किया है और अब 30 रहते हो टीम पाकिस्तान का स्कोर एक विकर्ट के निकस्ताम पे चार आशरीय ती नमर के बाद क्रंट रून रेट अच्छे आशरीय अच्छे साथ का चलते हुए रिक्वाइड रून रेट बी जो है वो दोस्तों इतना ही चल रहा है लगबग पाकिस्तान के टीम की बात कर लेते हैं दोस्तों तो पाकिस्तान के टीम ने जो है वो पहला मैच जीता था दूसरा मैच चल रहा है आज जीतेंगे इस मैच को तो सीरिस को जीत जाएंगे याद रहे दोस्तों के पाकिस्तान के टीम ने टीम वो बीन जीती लेकिन आखरी वो दनी मैच के अंदर टीम जो है वो जिंबावी ने पाकिस्तान को जो है वो फिल्टर को तायनात किया गया है लेक्सार्ट की जानेब इसी चीज़ को मद्दे नज़र रखते हुए पांच रन्स आ चुके हैं सबर के अंदर पांच गेनों के उपर पांच रन्स आते हुए 31 का स्कोर एक विकट के नुक सामपे highest average in ODI T20 cricket तो दोस्तों बाबाराजम नंबर वन पर बुराजमान हमें दिखाई दे रहे हैं जिनके average 51.31 की यानिके 51.31 की है 130 का स्ट्राइक रेट है विरात कोली का स्ट्राइक रेट 130 का है लेकिन के average 50 की है तो दोस्तों मिनिमम हजार रन्स होते हुए सबसे बेहतरी इन बैट्समेन जो है बाबर आजम है T20 cricket के जहां पर अब 31 रहेगा टीम पाकिस्तान का स्कोर एक विकट के नुक सामपे पैट्स पर आदेवी गेन को फ्लिक कर दिया है लेक्सार की जाने बार गेन जाएगी फाइल लेकर जाने बांड रिनाइन के बाहर एक और चौका गेन तो ऐसी थी जैसे कहते हैं न के आप बैल मुझे मार तो बिल्कुल वैसे ही गेन थी और इसकिन को निकाल दिया लेक्सार की जाने बार चौका मिलेगा इसकिन के उपर और चौकी के चलते हुए बाबर आजम चले जाएंगे सोड़ा के स्कोर पर अच्छी क्रिकट खेलते हैं बाबर आजम ने एक चौका लगाया एदर ऐने एक चौका लगाया और इसी बीच अब जैसे वह पाकिस्तान की टीम जो है वो चैंदा से आगे बढ़ते हूए इसमास के अंदर थैंक्स आलोड गाइस फर शेंग ही और बाद शो कि आपका साथ रहने के लिए जहां पर बाई पेल के मैच का आगाज भी कुछी लमाद के बाद हो जाएगा अलिगें दो विकट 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 आदे विगें स्मैश कर दिया स्किन को लॉंगन की जाने बा है दर लीगे बल् मैच अब से कुछी लमाद के बाद शुरूख होता हुआ दिखाई दिगा पाकस्तान की टीम को कुछी रंस की जरूर थे पाकस्तान की टीम को जो है वो गाइस कुछी रंस की जो है वो यहां पर जरूरत थे यह मैच विन करने के लिए जहां आश्रून के बाद जाते हुग इस सबर की पहली दो गिनों के उफर दो सिंगल्स आएंगे और दो सिंगल्स के चलते हुए स्कोर हो जाएगा संथिस्टीम पाक्सान का एक विगट के निकसां पर बढ़िया मैच एक इंट्रस्टिंग मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के बीच आपके ख्याल से कौन से टी सब्सक्राइब बहुत ही कम दोस्त कर रहे हैं जल्दी से तमाम दोस्त वीडियो को लाइक भी कर दीजिये और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिये जहां पर अब अब 37 रहेगा टीम पाकस्तान का स्कोर एक विगर कि नुकस्ताम पे बड़ा शौट केलना चाते थे यहां पर हैदर अली लेकिन उनके बल्ले का बाहरी किनारा चूते हुए जाएगी थर्ड बैन की जानी बाहर एक और चौका अच्छा शौट लगाते हुए हैदर अली ले लेकिन थोड़े लखी भी रहे क्योंके यह गेंद फिल्टर के हाथ में भी जा सकती थी लेकिन उनके बल्ले का बाहरी किनार लेने के बाद जाएगी थर्ड बैन की जानी बान प्री लाइन के बाद चौकी के लिए और अब हैदर रिली चले जाएंगा ठारा के स्कोर पर प डाइन को टीम पाकिस्तान का एक विकर की नुक सान पेचाँ से बीचे सिंगेंगा ने के फिलडर के पास के वह सिंग को क्रेंफिल और एक और चाहके के लिए गेंद बढ़े गी ऑर गेंद जाएगी बादरी लाइन के बाहर चोके के लिए सब्सक्राइब चुका है अच्छी क्रिकट खेलते हुए यहां पर पाक्सितान के टीम जिन हुने चे अवर्स के अंदर 45 रंज बना लिये हैं तेज खेलते हुए अपने टीम के स्कोर को जो है वो बड़ी अंदास से आगे लेकर जाने की कोश्रिफ में लगे हुए हैं यह दोनों प्लेयर जहां पर अगले मैच का आगाज भी कुछी लम हाथ के बाद हो जाएगा आपकी फेवरेट इम इन दोनों टीम में से कौन सी जल्दी से बता दीजेगा तमाम दोस्त जहां पर अब बॉलिंग में तद्दिली की जाएगी और स्मिन बॉलर चिसारो को बॉलिंग के लिए लाए जाएगा एंड लट्सी के चिसारो की जानिब से इस किसम की बॉलिंग जो है वह गाइस करवाई जाती है नए प्लेयर हैं जी सारो और यकीनी तोर पर अपनी टीम को जो है वो ये मैच जितवाने की कोशिश करेंगे विकर्स को लेने की कोशिश करेंगे विकर्स दोना दोस्तों जब आएंगी तो फिर ही इनके टीम ये मैच को विन कर पाएगी अधर्वाइस इस्टिम के लिए मैं इतना इतना असान नहीं रहेगा जहां पर अब तिस आरो बॉलिंग करवाने के लिए आए हुए हैं जी हां गाइज इस आरो अपने अवर के पहली गेन लेकर आए गें का इस गें को फुल अन्ट को ड्राइब कर दिया लॉंगन के जाने संगल आते हुए इस गुबर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा गां जी हां गाइज इस शिंगल के चलते हुए इस को मैस के रभ इंपाक्स्तान का 46 एक विकर के नुक्सान पर विकर टूर से विकर्ट बॉलिंग कर वाइज और बश्यारी इन गेंद करवाते जो है वो आगे बढ़ाते हुए एक प्लेयर्ज जहां अगली गेंद कदमों का सारा लेकर स्मैश कर दिया सिंग को लॉंग उन की जानिब गाप में है गेंद और बांडरी लाइन के बाहर जाते हुए गेंद चौके के लिए बाबर आजम के बल्ले से वाह क्या बात है बाबर आजम आपकी जिन्होंने स्मैश कर दिया सिंग को और गेंद जाएगी बांडरी लाइन के बाहर एक और खुबसूरत चौका मिडल अफ ता बैट क्रंच के इस ग गेंद को कोई मौका नहीं बनेगा किसी प्लेयर के पास कि वो इस गेंग को रोक लें और गेंद जहें वो बल्ले के मिडल से रहते हुए जाएगी लांग और लांग आफ के फिल्डर के दरमयान में से बांडरी लाइन के बाहर चौके के लिए एक बेहतरील मैच एक को कट कर दिया है पॉइंट की जानिब फिल्डर रहींगे मजूद करेंगे इस गेंगे को फिल्डेंड अन्दर डॉट डिलिवरी और डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर रहेगा एक आवन एक विगर की नुकसान पी तालिया होनी चाहिए टीम पाकिस्तान के लिए जि हो जाएगा इकावन से बावन बिना किसी विगर की नुकसान पी एक लिकें को फिर से स्माश कर दिया है वहाधर अली के बले से निकला हुआ हुम दा शॉर्ट और सिंगल लाएगी इसके पर सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा सिंगल जहाँ दोस्तों आते हुए तरिपन हो जाएगा स्कोर बिना किसी बिगर के निकस्टाम पे एक बड़िया मैच एक अच्छा मैच चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मयान और पाकिस्तान के टीम जो है यकीनी तोर पर चाहिएगी कि जल्दस जल्दी इस मैच को विन करें लिकिन अब देखना होगा कि ऐसा हो पाएगा या नहीं एतारली और बाबाराजम के दर्मयान एक बड़िया पार्टन्शिब लगते हुए और इसी पार्टन्शिब को जो होगाइस बढ़ानी की कोशिश में लगे हुए ये दोनों टेर रहा है या बड़िया मैच अच्छा मैच चलते हुए बॉलर तयार सिंह जिलिम्स़ी अगेंन धार पिजदी गेंड करना चाहते थे इस गेंड को पराल बचेंगे एहां गईज काट करना चाहते थे इस गेंड को लेकिन लखी रहे के गेंड जो है वो हो जाएगी विगेड कीपर में बे। स्मैचेस के अंदर 32 विकट्स को इन्होंने अपने नाम का रखा इसी बेच स्ट्रेट हिट क्या है इस गेन को हवा में है गेंद और आसमान से बाते करते हुए जाएगी अगें दबांडरी लाइन के बाहर एक और कमाल चक्का हैदर अली यू ब्यूटी जुन्होंने स्मैश कर दिया स्केन को लंगा फोर्ट लंगान के फिल्डर के दिम्यान में से बांडरी लाइन के बाहर एक और खुबसूरत चक्का मिलेगा हैदर अली को और पाकिस्तान के टीम जाते हुए अब 69 के स्कोर पर एक विकट के नुकसां पे 79 is the score of team Pakistan on the loss of one wicket. 50 meter का लंबा चक्का लगाते हुए हैदर अली बड़िया क्रिकट के लिजा रही है हैदर अली की जान से जुनने 95 meter का लंबा चक्का लगा दिया है और अब अगर हम बात कर लेते हैं गाईस यहाँ पर हैदर अली की तो वो इस तवर की तीसरी गेन का सामना करेंगे कैसीन विलियम्स की अगेन दब बाकफ़र पड़ाते हैं को काट कर दिया है क्रांच कर दिया है अफसाइट की जाने बफ फिल्डिंग करेंगे मिस फिल्डिंग एक रन आएगा इस गेन के अपर दूसरे रन के लिए दोनों प्लेवर आपर साएगे और दो रन्स के चलते हुए स्कोर हो जाएगा इस मैश के अंदर अब बला कितना स्कोर जाएगा और हो जाएगा एक सा टीम पाकस्तान का बिना किसी विकट के नुकसान पे थैंक्स अलाट गाइस फॉर्स रिंग हेर जहां पाकस्तान वर्सेज जिंबाबी ये दूसरा 2020 मैच और बतीस गेनों के उपर एक अवन रंस के एक अच्छी पार्टन्शिप लगते हुए इन दोनों प्लेयर्स के बेचे सी बेचे सी बेचे सिके इंको बाक्फूर फड़त सी बेच सिंगल आएगा इन दोनों प्लेयर्स के दर्मियान दूसरे रंस के लिए मुकमल वापिस मुड़ेंगे और दो रंस के साथ बरतावा स्कूर हो जाएगा तरे सर्टीम पाकस्तान का एक विकट के नुकसाम पे तेस क्रिकट खेलते हुए दोनों प्लेयर्स अच्छी क्रिकट तेस क्रिकट खेलते हुए दोनों प्लेयर्स जहां पर रब आउट कौन से प्लेयर हों फकर जमान जो हो दोस्तों आउट होचके हैं स्मयाच के अंदर कि बाबर आजम और हैदर रोली के दर्मियान एक अच्छी पार्टनर्शिप लगते हुए तरिशट रहेगा टीम पाकस्तान का स्कोर एक विकट के नुकसाम पर आती हुए इनको मोड़ दिया है मिट विकट की जानेब स्कोरिव प्लेयर और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा आब पाकस्तान का यहां गया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सबसक्राइब करने के लिए आपका लैक आपका विडियो को लाइक करने के लिए आपको लाईक अज मिल जाएगा इंफोर्मेशन गेर हमार साथ नौजूद है बोलते हुए गुड वीडियो बहुत बहुत शुक्रिया भाई आपका आउट कौन हुआ है तो फगर जमान आउट होच के है जिन्होंने आते ही बड़ा शॉट लगाने की कोशिश की लेकिन आउट होकर वो पबेलियन की तरह हो आपिस गए और अब 12 वर्स का खेल होना मसीद बाकी है जी हाँ दोस्तों 12 वर्स का खेल होना बाकी है लेकिन मेरा समाना है कि अगर ये दोनों प्लेयर बैटिंग करती हैं तो ये मैच 8-9 वर्स के अंदर मुकमल हो जाएगा बारा वर्स तक ये मैच नहीं जाएगा जहां पर अपने अवर के लिगेन लेकर रहाँ सिकंदर अधा बट रहेंगे तयार सिकंदर की पहली गेन दबाफ़ परते हो इसकिन को कट कर दिया पॉइंट के जाने फिल्टर रहेंगे माजूद करेंगे सिकंद को फिर सिंगल आएगी सिंगल के चलते वे स्कूर हो जाएगा अब पैंसर टीम पाकिस्तान का एक विगट के नुकस्तान प्याट हशरी एक अबर के बाद बालर तयार लेक्शन के बाहर जाते वे गेंद और वाइट बाल का इशारा दिया जाएगा अबार की जांसे जी यहां गाई गाइज वाइट बाल का जो है वो इशारा दिया जाएगा अब आगकी जाना से और वाइट बाल के चलते हो इसकूर हो जाएगा छाट इक विगट के नुकसान पे जो करेंगे इस game को field, single आईगी सी बीच और single के चलते हुए score हो जाएगा अब सरसर टीम पाकसान का एक विकर्ट के नुकसान पे Thanks a lot guys, first thing here, यहाँ पर एक interesting match, एक बड़िया match होते हुए इन दोनों टीम्स के दिर में आना और अब एक दबा फिर बॉलर आएगें, क्या विकर्ट विकर्ट आदा अब अगेंद, इस game को सीधे बले के साथ खेल दिया है, वाप इस बॉलर की जाने बाद दर डॉर डिलिवरी और डॉर डॉर डिलिवरी के चलते हुए score हो जाएगा इस match के अंदर अब सर सर टीम पाकिसान का, एक विकर्ट के नुकसान पीब, जहां अगली गेंद को फिर से फुल कर दिया है, मिड विकर्ट की जाने बाद, हवा में है गेंद, कैच आउट हो सकते थे वैट्समेन, लेकिन रहेंगे नाकाम और अब स्कोर रहेगा इस match के अंदर, अट सर टीम प को कट कर दिया है, ठीब थर्ड बैन की जाने बाबर आजम के बले से निकला हुआ, बेहतरीन शोट और गेंद जाएगी चौके के लिए, बान ब्री लाइन के बाहर, लीजिए कर लीजिए बात, इससे कहते हैं बेहतरीन टाइमिंग और उम्द अप्लेस्मेंट जहां इस ग इन को कट कर दिया था, थर्ड बैन की जाने बागेंद, दो फिल्ड उसको शीड़ते हुए जाएगी भान ब्री लाइन के बाद चौके के लिए, बाबर आजम जाते हुए 28 के स्कोर पर हैदर अली मौजूद है, 34 के स्कोर पर 68 गेने और 67 गेने हैं, और बलके 66 गेनों के उ एक बेहतरीन मैच, एक अच्छा मैच चलते हुए इन दोनों टीम के दरम्यान, खास तो और पर टीम पाकस्तान के लिए, क्योंके पाकस्तान के टीम जब अच्छा खेर रही है, और अपनी टीम के स्कोर को जब आगे लिए कर बढ़ रहे हैं दोनों प्लेयर, चौका लगाया गया था बाबर आजम की जान से और चौकी के बाद, उन्होंने अपनी टीम के स्कोर को जब वजीद आगे बढ़ाया और अब 72 रहते वो टीम, पाकस्तान का स्कोर एक पिकट के लिए नुक साम पे नौ बर्स के बाद है, जुए थे, जी सारो की इस गेन को और कैच आउट होते होते बाल बाल बचेंगे यह प्रेयर, आदर अली जिन होने कट करना चाहा इस गेन को लिकेन रहेंगे नाकाम और एक और डाट डेलिवरी, अगली गेन लेकर बॉलर फिर से आए इनका शॉर्ट पीचे गेन कट कर दिया इस गेन को फिर से पॉइंट के जानेब फिल्डर रहींगे माजूद करेंगे इस गेन को फिल्ड एक और डिलिब्री और डिलिब्री के चलते हूँ स्कूर हो जाएगा बहुत तर्टीम पाकिसान का एक विकट के नुकसान पर अली गेन लेकर बॉलर फिर से आया और इस दफ़ा इस गेन को गाप में खेल दिया है थर्ड मैन की जाने बाद चौका मिल जाएगा है दर लिको दो दफ़ा उन्होंने ट्राए कि आके चौका लगाएं लेकिन इस दफ़ा एवेंचली जो है व वो इस मैच को विंद कर पाएंगे या नहीं पर आती हुए एक लिक इनको खेल दिया है लॉंगान की जानेब सिंगल आते हुए इस के इनके अबर आव रहे है सिंगल के चलते हुए स्पोर हो जाएगा सब्सक्राइब सिंगल के साथ बरता Cantonese हो पे हैदर अली कि जो हैं वो दोस्तों अच्छी क्रिकट खेलते हुए अपने इतीम के लिए और उनके साथ बावरा आजम भी जो है वह अच्छी क्रिकट खेलते हुए और दोनों प्लेयर के दर्मयान पार्टनेशिप एक अच्छी पार्टनेशिप लगते हुए जहां पर रब सिच्वेशन को चीह है गाइस मैच की के रेली हाँ जी दोस्तों सिच्वेशन जो है वो मैच की कुछ हुँ है के अब पाकस्तान की जीतने के चांसे थोड़े ज्यादा लगे हैं पाकस्तान की जीतना चाहिए और टास को जीते हुए पहले बैटिंग करनी चाहिए और टीम के अंदर दोस्ते तीन तबदिलिया करनी चाहिए ताके ताके जो है वह उनको थोड़ा बहुत एक्सपेरिमेंट कर सके अबदुला शफीक को जो के नैशनल टीटवन टीकप के बेहतरीन प्लेयर रहे थे उनको खिलाना चाहिए साथ-साथ अभी दली को ट्राइए करना चाहिए और बॉलिंग में तो तबदिलिया करनी चाहिए वहाँ आज को रस दिया जाएगा अगले मैच के लिए जहां अगली गेन देशाट पिचे गेन इस गेन को ड्राइब कर दिया है लोंग ओफ की जान। सिंगल आते हुए सिंगल के चलते हुए स्कूर हो जाएगा अब इस मैच के अंदर असी टीम पाकिस्दान का एक पिकट के निकसाम पे बाबर आजम ने स्मैश के आइस गिंको कवर और पॉइंट के जाने बाइक्ट्रा कवर के फिल्डर करेंगे मिस फिल्डिंग और गेन जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर एक और चौके के लिए बाबर यू ब्यूटी जिन्होंने एक और चौका देमारा ह 10-30 पर जाते हुए बाबर आजम जिन्होंने इस गिंग को ड्राइब कर दिया था एक्स्ट्रा कवर के रीजन में कोई मौका ने बना किसी प्लेयर के बास्केव इस गिंग को रोक है और गेन जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर चौके के लिए जो रासी रहेगा टिंग बाकस्तान का स्कोर एक विगट के नुकसान पर और इसे बीच इस गिंग को कर दिया है स्मैश मिड़ विगट की जानिब और गेन जाएगी बाउंडरी लाइन के बाहर एक और बहुत बड़ा चक्का बाबराजम इस ओन फायर जिन्होंने बड़ा चक्का दे मारा है इसके इनके उपर मिड़ विगट के दिशा में और कोई मौका नहीं रहेगा किसी प्लेयर के पास के वो इसके इनको फिल्ड करें फिल्डर बने ता माशाई और 90 मेडर का है कि हूं मंगस चक्का लगाते हुए बाबराजम और अब सिच्वेशन को चियू होते हुए कि 84 रहेगा 84 से 90 हो जाएगा टीम पाकिस्तान का स्कोर एक वेकर के निक्सान पे बड़िया बैटिंग करते हुए बाबराजम जिन्होंन जीतेगा जिमबाबी हारेगा जी जी बिल्कुल लग तो ऐसा ही रहा है अब नब टीम पाकितान का एक विकर्ट के नुकसान पी दस अशर या पांच अवर्स के बाद बाबर आजम ने बीस गिनों के उपर 49 रंज बना रखें तेज बैटिंग करते हुए बाबर आजम लगबग दोसों के स्ट्राइक रिट के साथ यहां सिक अंदर के लिगें दपार्स वारा आते हुए फास्टर मन ये अगें दफ लिक कर देंगें को मिट विकर्ट के जाने ब मुदस्तिर पार्ड़ भाई हमार साथ मौझूद हैं फरीद एहमद ने जवाइन करका बद्द शुक्रिया भाई आपका साथ आने के लिए और जितने दोस्त जांगा इंसे मौझूद हैं वलकम एव्यों टो इस लाइश्ट्रीम जहां पर रब आप जो है वो इस मैच को ज अधिलिगें को स्मैश कर दिया है कवर और पौान की जाने अब सिंगल लेंगे बाबर आजम और सिंगल के साथ वो चले जाएंगे अब एक तालिस के स्कोर पर हैदर अली चावालिस पर मौलूद है और लगाता आ जो हैब अपनी दूसरी 50 को मुकमल कर सकते हैं अग्ला किस अबसलूल्डी ब्रिलियंट हिट बाई हैदर अली हवा में खेला है इस गेन को एक्स्ट्रा कवर की जानिब और गेन जाएगी आसमान से बाते करते हुए बांडरी नाइन के बाहर एक और बेहतरीम चक्का और हैदर अली अपनी 50 को मुकमल करते हुए तालिया रुकनी नही पाक्स्टान के पहले बाटिंग कर लेती तो में वहाइच दोस्तों के आसपास रंच को बना देती है इसे बेचेज गेंको ड्राइब कर दिया है एक्ष्ट्रा कावर की जानी बुम्धा शॉट लगेगा बावर आजम के वल्लिसे एक और सिंगल आती हुए और सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा इसमयाच के अंदर टीम पाकिस्तान का 101 विकट के नुकसान पर तालीया होनी चाहिए टीम पाकस्तान के लिए जोने अपने 100 रंस को मकमल कर दिया है और अभी इसी के साथ वीडियो के उपर साड़े 500 लाइक साड़े तेरा सो लाइक सोने वाले हैं दो लाइक्स की ज़रूर थे इस वीडियो के नीचे आपको लाइक एंड सब्सक्राइब कावड मिल जाएगा और इसी बेच आवर थ्रो की सोड़त में सिंगल मिलेगी टीम पाकस्तान को सिंगल के चलते हुए स्कोर हो जाएगा 101 पाकस्तान का एक पिकट के निकसान पे सिंगल आएगी बाबर आजम के बले से और सिंगल के साथ 47 पर चले जाएगी और लगातार दूसरी 50 बना सकते हैं और अगर ये लगातार दूसरी 50 बना देते हैं दोस्तों तो इनको मैन अफ दी सीरीज का ऑवाड भी जो है वो दिया जा सकता है जी है इंको मैन अफ दी सीरीज का आवड भी दिया जा सकता है जहां पर अब जो है वो सुच चुछ हीु है गास के सोकर रहते हो ये चीम पाकस्तान का 101 ब 102 होते हो ये स्कोर एक बिकट के निकसान पे और आप इस मैच के अंदर 50 गेने और 50 बलके 48 गेने और 48 गेनों के उपर जो है वो 32 रंस के दुरूर थे टीम पाक्सान को यह मैच वोइन करने के लिए चाहिद उसेंद भाई ठीक हो गया मुहमद अतासीद भाई ने हमें जोइन करका बदबश्यों करें आपका भी और जितने दोस्त जहांगा इंसे माजू थी आपको बता दूँ कि यह सीरिस का दूसरा 2020 मैच है तीस्ट्रा मैच जो है वो अब खिला जाएगा बला कब तीस्ट्रा मैच भी जो हो दोस्तों खिला जाएगा और वो खिला जाएगा 10 तारीको जिस दिन IPL का फाइनल है उस दिन वो मैच खिला जाएगा और दो बजे के आस पास में आपको दुबारा से जॉइन कर लूँग जो बिल्कल गाईज चले गई हैं अब 47 के स्कोर पर रइस गिन को फिल कर दिया था लेक्साट की जानेब गैप में रही ये गेंड और दो फिल्डर्स को चीरते हो जाएगी बांवरी लाइन के बाहर चौकी के लिए बढ़िया चौका लगाते हुए बाबराजम जो अब अप स्कुराइब कर दो फिल्क लेक्साट के जानेब सिकंदर अबट मुझूद एक ट्रपा लगने के बाद गेंडाईगी सिकंदर के बाद सिंगल आते हुए इसकिन के बर सिंगल लेने की कोशिच लेकिन रहेंगे नाकाम मुशाइज विदास वलकम दिस लाइफ्ट्री में प इसकिन को गाइड कर दिया थर्ड मैं की जानेब लगातार दूसरी 50 बनाते हुए बाबर आजम तालियान के लिए रुकनी नहीं चाहिए और बाबर आजम की निंग्स आपको जर्रा बराबर भी अच्छी लगी तो जल्ली से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए इस वीडियो के निचे आपको लाइक एंड सब्सक्राइब का बडल मिल जाएगा जहां पर रब बेहतरीन चौका लगाते हुए बाबर आजम क्या बात है जल्दी से जल्दी से जल्दी जो है इस मैच को फिनिश दोने देना चाही था अगला मैच भी शुरू होने माला है लेकिन कैच को जह हो दोस्तों बगड़ते हुए यहां पर चिगंबुरा जो के फाइन लग की पोजिशन पर मौजू थे हैं और चिगंबुरा ने केन को कै जाच किया और रहा है जाच करना इस गेन को जाओ इतना चान नहीं मतलब इतना आसान नहीं होता हां जी हां जी हां जी मुगल भाई आयम फ्रम पाकिस्तान पंजाब एंफ एक सो दस होते हुए टीम पाकिसान का स्कोर दो विकर किनुकसां पे 25 रूंस के अभी जरूरत है च पचास मिनट बैटिंग की अठाइस के नुगा सामना किया आठ चौके और एक चक्का जो है वो उनकी जानिव से लगाया गया जहां पर हैदर अली अभी भी मौजूद हैं बावन के स्कोर पर और अब जो है बगाईज कह लीडिये के अगले प्लेयर बैटिंग करने के इस runs की रोड़ थे अगर यह चखका हो जाता तो मेरे हिसाब से यह मैच नौ मिनर के अंदर कंफरम मुकामल हो जाता लेकी आप ऐसा लग रहा है कि मैच नौ मिनर के अंदर मुकामल नहीं होगा अब यहांप अब देखते हैं क्या बनता हैं जहां पर रव जहांपर अब 110 रहते हैं इसकोर टीम पाक्स्तान का दो विकर्ट के निकसाम पे क्या कमाल बैटिंग की गई बाबर आजम की जान से दिल खुश कर दिया तमाम शायकीने क्रिकेट फैंस का बाबर आजम ने और इस फ्लेयर को रोकना ना मुम्किन लग रहा हैं और उन्होंने बंडे सीरिस के अंदर भी सबसे ज्यादा रंज बनाये थी और ही ट्वंटी सीरिस के अंदर भी जो है वो बहतरीन बैटिंग करते हुआ अब खुश दिल शाह को बैटिंग करने के लिए लाया गया है तीन मैचस के अंदर तेरा रंज बना रहे हैं खुश दिल शाह ने जो के अब बैटिंग करने के लिए आए हुए है देखना होगा किस किसम की बैटिंग की जाती इन की जान से चावाली सीने 25 स्की जोड़ा तक दी गेंड इसकिन को लिव क्या जाने दिया विकट की पर के पास और एक और डॉट डिलिवरी डॉट डिलिवरी के चलते हुए स्कोर हो जाएगा आरे भाई वाइड डिलिवरी दी गई एक सो ग्यारा दो विकट के नुकसान पे क्या हाले टेकनिकल टेकनोलोजी और गेम इसजाई में अपसलूटी फाइन वट अबावट यू ब्रो पाक्स्तान के रीम के ये प्लेयर जो है वो दोस्तों बढ़िया परफॉर्म करते हैं वे और ICCT 20 रैंकिंग के अंदर नमबर बन पर चले गए हैं बाबर आजम जिन्होंने आज फिर से कम्माल के बैटिंग की पिछले मैच के अंदर ब्यासी रंज बनाए और इस मैच के अंदर एकावन रंज बनाए जहां पर अब अपने अवर के लिगेन लेकर बॉलर तयार आर 7 मनेर का व 나서 मजीद बाकी है, जी तो दोस्तों अगले आने माले मैचेज के शेडूल की बात कर लेते तो अगले आने मैचेज का जो शेडूल होगा वो कुछ यूं होगा कर午 आने वाले मैचेज के अंदर IPL के मैचे जो है वो इसके बाद होगा आज ही कल को जह है विमेंज आईपेल का मैच होगा पर सोका आईपेल का फाइनल और पाकिस्तान और जिंबावे के दर्बावे के 30-20 मैच एंड इसी तरह अगर हम बात कर लेते हैं गाईज इसके बाद होने वाले मैचीज की तो 14, 15 और 17 तारिख को PSL के मैचीज होगे और उसके बाद आपको एक और चीज़ बता दूँ कि जो मैचीज है न लाइक आप कह सकते हैं कि 27 तरिख से मैचीज का आगास होगा लंकन प्रीमिर लीग का आगास होगा और लंकन प्रीमिर लीग के बाद जो है वो 27 तरिख के अंदर दिन ही जिसके अगर हम बात कर लेते तो वो होगा इंग्लेंड न्यूजिलेंड वर्सिज जो है वो वेस्ट अंडीज मैच खिला जाएगा और इसी दिन इंग्लेंड आस्ट्रेलिया वर्सिज इंडिया मैच भी खिला जाएगा तो अच्छी क्रिक्ट जो होते हुए 27 तारीक बले द परनिक्सान पे जहां इस मैच को अब तक फिनिश होने माला होना चाहिए था लेकिन इस मैच को जो है वो बाबराजम की विगेट गिरने के बाद अब स्लो कर दिया गया है पाकिस्तानी बैट्समैनों की जान से खुश दिल्शाग इनको लीप कर रहे हैं और खुश ज्यादा रंस की जड़ूरत भी दहीं है तेईस रंस की जड़ूरत थे और लेट सी के वो तेईस रंस को बना पाएंगे नहीं बॉल रहेंगे तायार दोणा शुरू किया तेज होए अम पार को ग्रॉस का गेन क्या वो बिकर टूब इक अटाथ खेला है इस गेन को लोंग जल्दी जल्दी से मैच को फिनिश कर दो पैर्स पर आते हुए गेन को फाइन टिकल कर दिया है और गेन जाएगे बांब्री लाइन के बाहर चौके के लिए चौका मे लेगा इस गेन के ऊपर और चौके के चलते हुए स्कोर हो जाएगा अब 116 दो बिकर के दूकसान पे आई जीत हो दौस्तोَ 116 होते हुए स्कोर 2 वेकर कि नुकसांपे जीत के लिए 11 cancelled की है सिंगल आते वे टीम पाकस्तान के लिए और सिंगल के चलते हुए एक सो सतरा रहेगा स्कोर दो विगर की नुकस्तान पर जीत के लिए अब अठारा रंस की जरूरत है भाई मेरे जल्दी खतम कर दो तो आनू खदादा वास्ता है अधर अली स्ट्राइक पर मौझूद रहे 38 किने और 38 किनों के बर 18 रंस की जरूर थी स्किन को फिर से गायट कर दिया है थार बैंद की जानेब हैदर अली के बले सिंकला हुआ बहतरीन शॉर्ट सिंगल आएगी स्कोर हो जाएगा अब इस मैक्च के अंदर 118 टीम पाकस्तान का दो विगर के नुकस्ताम पे जीत के ल वाला है पुश दिल्शाब पांच पर मौझूद है है अधर अली चबन पर मौझूद है एंड रही बात नगारावा की तो उन्हें तेईस रंज देते हुए कोई भी विगट को अपने नाम नहीं किया एक दफा फेर बॉलर आएगें क्या विगट विगट आथा अब अगेंश कर दिया स्किन को लॉंगन की जानी बार रान आउट होने का खतरा था लेकें न सिंगल आएगी स्किन के पर अब रहा सिंगल के साथ बरता बस्कोर हो जाएगा एक तो निस दो विगट के नुक्सान क्या ही कमाल क्रिकट के लिए आज बाबर आजम के जानी से दिल खुश कर दिया तमाम शाय किने क्रिकेट फैंस का और आज जो चीज उन्हें ने इंप्रेसिव की दोस्तों वो ये थी कि उनका स्ट्राइक रेट देखने माला था उन्होंने 190 के आसपास 80 के आसपास स्ट्रा जब आप क्रिकट के लिए उनकी जानी से जहां पर आखरी जो है वो कुछ ही अवर्स का खेल होना बागी है और आखरी 16 रंस की ज़रूर थे टीम पाकिस्तान को ये मैच विन करने के लिए 1375 दोस्त जो है वोडियो को लाइक करते हुए 1400 लाइक समने मुकमल करने हैं वोडियो के ओपर तो जल्दी से तमाम दोस्त इस वोडियो के नीचे जाए वोडियो को लाइक और चानल को सब्स्क्राइब कर दीजिएगा जहां पर अपने अवर के लिए गेन लेकर बॉलर ज सकति है कि कोशिश की और नहीं चीज़ का जो है वो cycling 120 पाकस्तान का दो विगर के दिनिख सांप पे चॉला शरीय दोवर के बाद और अब 15 रंस की जरूड़ थे टीम पाकस्तान को यह मैच विन करने के लिए जल्द जल्द इस मैच को फिनिश कर देना चाहिए टीम पाकस्तान को बरहलब देखना होगा क्या आसा वो पाएगा या फिर नहीं पाकस्तान शूड फिनिश दिस मैच ऐस सून अस पॉसिबल विगट ना गिरती तो मेबी ही ये मैच जो है वो अभी तक खतम हो गया होता लेकिन अब जो है वो गाइस विगट गिर गई और विगट गिरने से जो है वो यकीनी तोर पर थोड़ा रंडेट जो हो गया है और रंडेट स्लो होने के कारण जो है वो टीम पाकस्तान को अभी वी 15 रंस की ज़रूद थे जहां अली गेन लेकर बॉलर तयार हैदर अली करेंगे इस गेन को स्मैश मिट बिगट की जाने बॉर गेन जाएगी बांटरी लाइन के बाहर खुबसूरत चक्का वाह क्या बात है हैदर अली आपकी ये प्रेट जब गेन को हिट करते हैं तो इतने खुबसूरत अन्दाज से करते हैं के दिल करता है के उस गेन का रीप्ले बंदा सो बार देखे और बार बार देखे क्या ही खुबसूरत शॉट लगा गया चौका मिलेगा इधिंक की स्किन के उपर जी हाँ दोस्तो चौका मिलेगा बिल्कुल बिल्कुल बांडरी लाइन के सामने जाकर गिरिएगे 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 इंद 124 वेगा स्कोर दो वेगर के निकसां पे हैदर अली स्ट्राइक पर मौझूद और अरब मैच को विन करने के लिए टीम पाकिस्तान को सिरफ और सिरफ ग्यारा रंस की जो है दोस्तों मसीज जरूरत है चौका लगा गया हैदर अली की जान से ताबर तोड किसम की बले बादी करते हुए हैदर अली जिन्होंने स्मैश किया था इसकीन को और चौका मिलेगा इसकीन के उपर और चौकी के चलते हुए स्कोर हो जाएगा 124 विगर के निकसां पे शाट पीजे गेन फुल कर दिया इस गेन को लगसार की जानिब गैप में है गेन दोर बांड प्री लाइन के बाहर जाते हुए है गेन देख और चौका हैदर अली यू ब्यूटी हैदर अली जो है वो दोस्तो हैदर का नाम लेकर जहां पर कम्माल क्रिक्ट खेलते हुए लगातार दूसरा चौका ग्रण रहा है और अब जीत के लिए 7 रन्स की जरूरत है पाकस्तान को यह मैं है अच्छा 33 गेनों के उपर बल्के 32 गेनों के उपर 7 रंज की जरूर था पाकस्तान की टीम 15 अवर्स पहले इस मैच को विन कर सकती है बरहलब देखना होगा के 2 गेनों के उपर 7 रंज बन पाएंगे ये नहीं हैदर रदी जो है वो अच्छे बैटिंग करते हुए अपने टीम के लिए जहाँ पर रंधने चौका दे मारा 19 लाइक स्कीम जीजरूरत है विडियो के उपर 1400 होने में तो जल्दी से तमाम दोस विडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसे बीच एक और वाइड डिलिवरी का इशारा होगा अमपार के जान से लेक्शन को मिस करते होए जाएगी अगेंद और वाइड बॉल का इशारा दियागा अमपार के जान से जहाँ पर रब 137 रहेगा टीम पाकसान का स्कूर दो विकर्ट की विंक साम पर 14 शर यह चार अवर के बाद लवली पीस ओब बैटिंग बाई हैडर अली और मैन उफ्टी मैच का हकदार बनेंगे हैडर अली जो ने आज अठामन रंस के लाजवाब इनिंस खेल रखी है और इन का तीस्वा मैच है और तीस्वा मैच के अंदर ही अपने टैलेंट से बरपूर जो है वो मुतासिर करते वो तमाम शाय के ने क्रिकट को जहां आगडी गेंद मुझारबानी की एगेंद पैट्स पर आते हुए गेंद को फ्लिक कर दिया तो जल्दी से तमाम दोस्वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए कम्माल मैच चलते हुए पाकस्तान की टीम ने इंप्रेसिव क्रिकट खेल दी है इस मैच के अंदर और अब इस मैच को फिनिश करने वाली है टीम पाकस्तान पेसल का आगाज जो है वो 14 तारीक होगा मुल्तान सुल्तान कुराची किंग्स लाहूर कलंदर और पिशाबर जल्मी के दर्मियान 14 तारीक को दो मैच चैनल जाएंगे ओव वाव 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 बड़ा शोर्ट केला गया है हैदर अली की जानिब से और दो ही रंज आएंगे बलके तीन रंज लेते हुए हैदर अली एंड नावदा स्कोर्ट जर लेवल मैं समझा चका हो जाएगा लेकिन येगन हवा में रही और काफी देर हवा में रहने के बाद लाउंगान की जानिब अर अरब तीन रंज आते हुए हैदर अली के बले से गेम के उपर तारा डिलवा दिया था और चौदा सो दोस्नियों है वीडियो को लाइक करते हुए बदबश्चों के आपका वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू समल गाइस थैंक्स अलोड गाइस फर्शिंग हेर जहां पर रब एक सो तैंटीस रोहिगा टीम पाक्स्तान का स्कोर दो विगट के नुकस्तान पे पंदरा वर्ट्स के बाद और अब जो है वो दो रंस की जरूर थे टीम पाक्स्तान को ये मैच विन करने के लिए जहां है दर ली ने चै इस यग बेकर की जाने और पाकिस्तान के टीम इस माच विन करते हुए वाँ क्या बात है यो distribर को फिनिश कर दिया विन कर लिया है ला-जवाब झैकर Arena पारी बड़ाए ba a russum q कीम ने इस मैच को फिनिश कर दिया है पासितान के टिम ने इस ने इस मैच को विन नर जाब प фильм कर दिया है गयज ए और अची की से लिए रिख नियुकर Feels घॉए आपस्ता की रिखिर जान ही विखे और ईठाथ स्टां की टीम Valley से दो दो सिफर के बरतरी को अपने नाम के अचोकी है हेलो एंड वोल्कम गाईज आई पेल 2020 और आई पेल 2020 का आज होगा बड़ा मुकाबदा रुमांचक मुकाबदा जहाँ पर दिली, कैपिटल और सनराइज इस हैदराबाद के टीम जहाँ आपस में मद्दे मुकाबिल होगी और एक बेहतरीन मैच, एक लाजवाब मैच होता हुआ हमें इन दोनों टीम्स के दर्मियान दिखाई देगा आज के इस मैच के अंदर जहाँ पर एक बेहतरीन मैच, एक इंपर्टन मैच होगा दोनों टीम्स के लिए जो भी टीम इस मैच को जीते हुए चली जागी फाइनल के अंदर लेकिन जो टीम कह लीजे के जो भी टीम इस मैच को लोज करेगी गाइस वो टूर्णमेंट से बा बागी है और अब आपके हैल से टॉस को जीत कर क्या फैसला देना चाहिए टीम्स को इस मुतलिक आप बता सकते हैं अपनी राय का इजहार कर सकते हैं जहां पर अब जो है वो गाईस इस मैच का टॉस होने में कुछ ही समय जो है वो मजीद बागी है है एदराबाद की बात क पिछले कुछ मैचेस को जो है वो विन कर रखा टीम है अधराबाद ने लेकिन आज देखना होगा कि हैधराबाद की टीम इस मैच को विन करती है या फिर नहीं करती क्योंकि अगर वो मैच को विन करेगी तो चले जाएगी फाइनल के अंदर जहां पर अब टॉस होने वाल है टॉस के बाद आपको दोनों टीम्स की प्लेंग लेवन के बारे में बताऊंगा और प्लेंग लेवन बताने के बाद आपको जो है वो दोनों टीम्स के बारे में बताऊंगा कि दोनों टीम्स की प्लेंग लेवन तो क्या रहेगी और साथ साथ ये भी के दोनों टीम्स के माला हैं दोनों टीम्स के बीच और दिल्ली कैपिटल और सन्राइजिस हैदरबाद की टीम्स आपस में हमें लड़ती हुई दिखाई देंगी आज किस मैस के अंदर जहां पर अब मैस का टॉस होने में दो मिनट का बक्त जो है वो मजीद बाकी है तमाम दोस्त जो भी जहां कह हरा था टीम RCB को और हराने के बाद उन्होंने RCB की टीम को टूनरमेंट से बाहर कर दिया था रही बात टीम दिल्ली कैपिटल की तो उन्होंने पिछला मैच हरा था टीम Mumbai Indians के हाथों पर अब देखना होगा कि स्मयाच को वो विन कर पाएंगी नहीं तोस्तों में कुछ ही ब बाद यह मैच और एक इंट्रस्टिंग मैच एक बड़िया मैच होते वह दिखाई देगा अगर लाइस्ट्रिम के अंदर कोई किसी किसम का प्रॉब्लम है तो आप मुझे बता सकते हैं ताकि हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दें मैश रूह होने से पहले लाइजन्ड गेमर्स एंड जितने दोस्ट जहां पर हमार साथ मुझूद हैं आप बताईएगा के लाइस्ट्रिम के अंदर अगर कोई बीश्यू चल रहा है तो आप मुझे बता सकते हैं जहां पर एक इंट्रस्टिंग मैच एक बड़िया मैच होते वह दिखाई दिखाई के अंदर जोबी टीम हारी वो टूनामिट से बाहिर हो जाएगी जहां पर अब जहां पर अब जो है वो कह ली जेके एक बड़िया मैच एक अच्छा मैच जो है वो दोस्तों चलते हुए इन दोनों टीम्स के दर्मयान and let's see which team is going to win this match जी तो दोस्तों यहां पर situation कुछ हूँ है कि situation कुछ हूँ है कि अब अधमानिक का टोस होने वावलत है वाला है मैच रफरीग्राउंट के अंदर महजूद हैं और अब जो हम रहाव हैं मैक डॉस्त by गड़ा है अ आप देखना होगा कॉना क्या सक्टी मीं जाथ के बंक एक करती है और उनकी जी तो दोस्तों यहां पर एक अच्छा मैच एक बड़िया मैच जो होते हुए दिखाई देगा हमें आज अज अलेट सी के कॉन सीटी माज के स्मैच को विन करती है टॉस होने वाला है मैं आज सेरा फ्री ग्राउंड के अंदर मौजू थी है और अब देखना होगा कि क्या सीटीशन रहती है और दोस्तों टॉस हो चुका है इस मैच का और टॉस को जो है वो विन कर लिया है टीम दिल्ली कैपिटल ने अब देखना होगा क्योंकि जान से क्या फैसला जो है वो दिया जाता है टॉस जो है वो दोस्तों इस मैच का होच का है और दिल्ली कैपिटल के टीम ने टॉस को विन कर लिया है और टॉस को जो है वो दोस्तों जीत लिया है दिल्ली कैपिटल की टीम ने उनकी जान इसे क्या फैसला लिया गया है उनकी जान से जो फैसला लिया गया है वो कुछ यह है कि उन्होंने टॉस को जीते हुए पहले बैटिंग करने का फैसला कर लिया है दिल्ली कैपिटल की टीम ने जो है वो दोस्तों टॉस को विन कर लिया टॉस को जीते हुए उनकी जान से पहले बैटिंग करने का फैसला कर लिया है तो दोस्तो आप एक अच्छा मैच यव वह होते हूए हमें दिखाए दिएगा लेक्सी मैच को विन दिखाए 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 दिगा तो दोस्तो संवराइज जिए रबाद के टीम हमें चेस करती है वो दिखाए दीगी पिछले मैच इसके अंदर भी उन्हें अच्छा चेस किया था और इस मैच के अंदर भी जो हो चेस करती हो दिखाए दीगे टीम है संवराइज जिए रबाद और अब देखना होगा कि हमकी पर्फॉर्मिंस जो है वो इस मैच के अंदर कैसी रहती है और वो इस मैच को जीते हैं या फिर नहीं थैंक्स अलोड गाईज फॉर्स रिंग हेर जहां पर अब मैच का टॉस होजगा है और अब से कुछी दिर के बाद मैं आपके साथ शेर कर दूँगा बला क्या मैं आपके साथ शेर कर दूँगा दोस्तों यहां पर बला क्या वो होगी दोनों टीम्स के प्लेंग लेवन जो मैं आपके साथ शेर करूँगा कुछी देर के बाद तो तमाम दोस्तों का हमारे साथ ही रहना है कि दोनों टीम्स के अंदर कौन-कौन से प्लेयर शामिल हैं यह जानने के लिए शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का हमारे साथ बने रहने के लिए जहां पर रब टॉस जो भी स्माच का होज़का है और टीम दिली का फटलने टॉस को विन करते हुए पहले बॉलिंग जो है वो दोस्तों करने का फैसला कर लिया है एक अच्छा मैच एक बड़िया मैच होते हुए हमें दिखाई दिगा एंड लेट्सी वा हुए वीच भी दिखने वाली बात और यहां इस मैच को विन करती है दोस्तो हैद्राबाद और हैदराबाद के साथ दिली कैपितल के वो कैहलीजी के कपतान दिल्ली कैपितल के कपतान जो है वो गाईज जा कैहलीजीए कि इहां पर जो है वो अपनी टीम को लीड करते हुए और ट्रॉफी के साथ अपनी तस्वीरें खेंचवाते हुए ये प्लेयर्ज और अब जो है वो कुछ ही दिर के बाद मैच का आगाज होगा और गाद मैं आपके साथ जो है वो दोनों टीम के प्लिग 11 को अब के न talking 11 जानने के लिए तुमाम दोस्ण हमारे साथ ही रवने रहेगा यहाँ पर अब नो टीम के प्लिग 11 के बारे में आपको बता देता हूं गाह GB दोनों टीम्स के अंदर कौन कौन से प्लेयर शामिल है दिल्ली कैपिटल और हैदराबाद के अंदर कौन कौन से प्लेयर शामिल है अरे भाई कहां पे गई हाँ जी तो हैदराबाद की सबसे पहले अगर हम बात कर लेते हैं गाइस तो हैदराबाद की टीम के अंदर आज जो है वो ये ये प्लेयर रहने वाले हैं गाइस और दिल्ली कैपिटल के अंदर ये प्लेयर रहेंगे तो जानने के लिए तमाम दोस्त हमाज साथ ही बने रही हैगा जह शरी वाट्स गौतम जो है वो टीम का हिस्सा रहने वाली है और आपको एक च्छीज बता दूँ कि I think वो इंजड हो चके है प्लेयर जिनका नाम है ना लाए एक जिनका नाम है गाईज यहाँ पर वुरिद्यमान साहा वो इंजड हो चके है और इंजड होने के वज़ा से वो क तीम के अनदर मुनिश पांड हो और कश पांद के बाद के एन गाइन के बुल्यमस्ण के बाद पर्यांगर गोटर है यहाँ परटीम के इंडर जो फ्लियर ईंड हो रहेंगे वो होगे वला काहन están वो होंगे नन अधर देन जेसं होलडर and Jason Holder के बाद अब्ल समद and अब्ल समद के बाद जो है वो तीम के अदर राशित खानcontamin राशित खान के बाद राशित के बाद शावाज न दीम ये थे ँदिडमेंड से भीन दोस्तों तो डिली कैपितल के टीम जो है वो उन्हुने शिकर दर्वन की जानेर सेकृतानी की अजिन्के रहाने जो है वो नंबर दोपर भलके कपतानी ने एस ऊके न लिटम्रान लेकंग ने के साथ होंगे शरीय सेयर नंबर तीन पर रहेंगे रिशपन नंबर चार पर शेमरुन हिटमायर को इंके अंदर शामिल के आ गया है और शेमरुन हिटमायर के बाद मार्केस एस्टोनिस परवीन दोबेको टीम के अंदर शामिल के आ गया है मैंच का आगाज होने में कुछी समय और कुछी वक्त वागी है जहां पर अभब देखना होगा कि कौन सेटी में इस मैच को विन करती है करते हैं जी तो दोस्तो यहाँ पर अगर हम बात कर लिते प्लेंग लेवन की तो प्लेंग लेवन का इलान कर दिया गया है और एक बढ़िया बेहतरीन किसम का मैच जो होते हुए हमें दिखाए देगा कि अनल झालो होते है जोम का इलान पिनलान के सहुए होते हुए हाई किसम वेष्मी कि हम ईबड़िया पिर बात कर देदाए। हुआ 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 है तमान दोस्त जो भी हमारे साथ मों जोने डिली के टीम ने टॉस को विंग कर लिया और उन्हें टॉस को जीते हुए पहले बैटिंग करने का फैसला कर लिया है और मैं मिलता हूं दोस्तों आपको दस मिनर के बाद एक नई नई लाइव स्ट्रीम के साथ अब तक के लिए तमान दोस्त जो है वह हमारे साथ ही बने रहीएगा मैं जो है वह आपको कुछी देर के बाद दुबारा से जॉइन करता हूं नई लाइव स्ट्रीम के साथ अब तक के लिए तमान दोस्त हमारे साथ बने रहीगा टेक केर और बाई बाई बाई!